Welcome to PW OnlyIAS और स्वागत है आपका एक सेशन में जहां हम कवर करेंगे places in news. Places in news कुछ इस तरह कि आपको चार से पांच पन्नों के अंदर ही सारी की सारी लोकेशंस जो भी न्यूज़ में है, जो भी इंपॉर्टेंट आस्पेक्ट है वो सब पता हो। और अगर आप हो सका तो आप एक रफ इमेज ड्रॉ करके खुद से भी किस तरह चीज़ों को याद कर सकते हैं, उनको समझ सकते हैं, ये सब समझेंगे इस, इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं डिस्कशन आज के सेशन की। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है आप अपना एटलस या एक रफ कॉपी लेके साथ में बैठे ताकि आप या तो ऐसी कोई रफ सी इमेज ड्रॉ कर सकें या अपने एटलस पे मार्क कर सकें। इस एक डेढ़ घंटे के सेशन में हम हर एक चीज़ कवर करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं डिस्कशन। सबसे पहले एक मैप देखते हैं जो आप यहाँ देख रहे हैं रफ सा, ये आपको पता है श्रीलंका है, इंडिया, पाकिस्तान को आप समझेंगे तो आपको पता ही होगा लोकेशन क्या है, लेकिन आप ओवरऑल इस एरिया को देखो तो कुछ इस तरह दिखता है। अब मेरा आपसे यहाँ कुछ बेसिक सा सवाल है, ये जो हिस्सा है इसे किस नाम से जानते हैं? जो लाइन है ये कौन सी लाइन है जो इंडिया चाइना बाउंड्री को डिसाइड करती है? यहाँ पर एक और लाइन है जहाँ अभी वर्तमान में एल ओ एल ए सी है, ये है L A C, line of actual control, जो भारत पाक भारत और चीन की सीमा पर है। ये हिस्सा जो है ये क्या है? ये है L O C, line of actual line of control. Line of control और लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में क्या अंतर है? लाइन ऑफ कंट्रोल में बिल्कुल तारें बिछी हुई हैं, बॉर्डर डिमार्केटेड है। L A C open border type का, इसलिए लगातार कॉन्फ्लिक्ट भारत और चीन के बीच में बना ही रहता है। लेकिन ये जो सीमा रेखा है, जिसे भारत पाकिस्तान की जो बाउंड्री है, इस बाउंड्री का हमें पता है कौन सी लाइन कहते हैं? रेड क्लिफ लाइन। ये रेड क्लिफ लाइन है। यहाँ आपका जो अरुणाचल प्रदेश का हिस्सा है, ये वाला हिस्सा जिस सीमा के साथ डिवाइड होता है भारत चाइना की, उसका नाम क्या है? मैकमोहन लाइन। लेकिन ये ऊपरी हिस्सा जो वेस्टर्न सेक्टर का पूरा का पूरा हिमाचल प्रदेश से ऊपर का ये जो हिस्सा है, इस लाइन को क्या कहते हैं? ये लाइन है जॉनसन लाइन, ठीक है। तो Johnson line, McMahon line, Radcliffe line, तीनों आपको पता ही पता चल गई है अब। तो जब भी आप बाउंड्रीज की बात करें तो कुछ नाम आपको हमेशा याद रखने हैं। पहला क्या? जॉनसन, इंडिया चाइना बॉर्डर। दूसरा मैकमोहन, एल ए सी। लेकिन अगर आपसे कोई पूछे मैकार्थी लाइन कहाँ पर है, तो मैकार्थी लाइन भी भारत और चीन के इसी हिस्से की बाउंड्री थी, एक और जो अंग्रेजों ने बनाई थी उसको मैकार्थी लाइन कहते थे। भारत उसको नहीं मानता, भारत जॉनसन लाइन को मानता है। पर ये इससे जुड़ा हुआ मामला है, तो ये आपको पता लग गया अच्छा कहाँ कहाँ पे कौन सी लाइन है बाउंड्री। पाकिस्तान अफगानिस्तान के बीच की जो बाउंड्री है, ये पहले कौन, पहले भारत का ही पार्ट था पूरा का पूरा, तो ये भारत की बाउंड्री हुआ करती थी एक समय में, इसे कहते हैं ड्यूरंड लाइन। तो ये सारी तो आपको चलो पता चल गई कौन कौन सी लाइन्स हैं, क्या क्या इनकी रेलेवेंस है। पर इस मैप में एक चीज़ और है, भारत पाकिस्तान के विवाद की बात हम करें तो हमें पता है भारत पाकिस्तान का विवाद अभी एक तो हमें पता है एलओसी पर विवाद चलता है, दूसरा एक जगह है जूनागढ़। कहाँ पर है जूनागढ़?
तो यहाँ पर है जूनागढ़, इस जगह पर जूनागढ़ है। अचानक से इन्होंने पाकिस्तान ने इसके ऊपर क्लेम लगा दिया। कहानी यह है कि यहाँ के जो नवाब हुआ करते थे मोहब्बत खान, जो बिल्कुल मोहब्बत उनके अंदर नहीं है, मोहब्बत खान, मोहब्बत तो भारत से है नहीं, गुजरात छोड़ के चले गए पाकिस्तान, चाह रहे थे यहाँ एक इंडिपेंडेंट कंट्री अपनी खड़ी कर देना, वो तो हो ना सका, ठीक है। फिर यहाँ जो रीजन है ये, यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, क्या है वो, क्या जगह है यहाँ पर, पानी का नाला है, कुछ ऐसा है जिसका नाम क्या है, भारत पाकिस्तान के बीच में बहुत बड़ा विवाद है ये, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन को लेकर, समुद्री हिस्से को कब्जे करने को लेकर, क्या नाम है इसका, इसका नाम है बताइए मुझे, जिसके आसपास एक जगह और है जिसका नाम हरामी नाला है, जो काफ़ी न्यूज़ में आया था, जहाँ से कैप्चर किया गया था एक वो नाव जिसके ऊपर जिसके ऊपर आगे फिर कसाब ने मुंबई अटैक किया था, वो मामला है सर क्रीक का। तो यहीं पर है हरामी नाला, सर क्रीक। तो ये जो हिस्सा है यहाँ, यहाँ को लेके कुछ नाम है याद रखिए, कोरी क्रीक, सर क्रीक, हरामी नाला, ये सब एस्पेक्ट हैं जो गुजरात के बॉर्डर के आसपास पाकिस्तान के साथ विवादित जगह जो है वो ये सारी हो गई। जॉनसन, मैकार्थी, मैकमोहन, एलओसी, एलएसी, ये आपको पता है। अब मेरा आपसे सवाल है, यहाँ पर एक जगह है इधर ऊपर, ठीक है, ये है शक्सगम वैली। शक्सगम वैली वो वैली है जो पहले पाकिस्तान के कब्जे में थी। उन्नीस सौ बासठ के युद्ध के बाद पाकिस्तान ने वो चीन को सौंप दी, तो अभी इसके ऊपर चीन का कब्जा है, लेकिन कभी ये पाकिस्तान, भारत का पार्ट है वैसे ही, लेकिन इसके ऊपर पहले पाकिस्तान का कब्जा हुआ, फिर ये उन्होंने चीन को सौंप दी, तो अभी चीन के पास है। और यहाँ इसके पास ये जो हिस्सा है, यहाँ पर शक्सगम वैली के जस्ट पास जो इलाका है वहाँ पर है कौन सा इलाका, वहाँ है ऑपरेशन मेघदूत के द्वारा इंडिया ने जो कैप्चर किया वो जगह। क्या कैप्चर की थी इंडिया ने ऑपरेशन मेघदूत के थ्रू? सियाचिन का ग्लेशियर, सियाचिन। तो सियाचिन, अक्साई चिन, शक्सगम वैली, एलओसी, ठीक है, Durand line, McMahon line, Radcliffe line, Harami Nala, Sir Creek, Kori Creek, ये सब आप समझ गए भाई। ये एक बाउंड्री की जो डेफिनेशन है भारत पाकिस्तान के बीच में, जूनागढ़ कहाँ स्थित है, सर क्रीक कहाँ पर है, ये एक मैप के थ्रू आपने समझ लिया। तो आप इसका रफ मैप ड्रॉ कर सकते हो, इसको इस तरह भी रिवाइज कर सकते हो। अब जब हमने ये डिस्कस किया ना कि भाई पाकिस्तान के साथ चलो ये सारे विवाद हैं, ये इंपॉर्टेंट लोकेशंस हैं, इंडिया के करीब एक और देश है जो भारत के लिए बहुत रेलेवेंट है और काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में लोकेशंस के हिसाब से, वो है श्रीलंका। तो श्रीलंका यहाँ पर अवस्थित है। अब श्रीलंका के साथ अगर हम डिवाइड करें, मान लो इस श्रीलंका के मैप को हम इस तरह देखें क्योंकि बहुत छोटा सा है, तो ये जो नॉर्दर्न श्रीलंका है ना ऊपर वाला, ये हिस्सा जाफना पेनिनसुला कहलाता है। यहीं पर पहले आपकी एलटीटी वगैरह बहुत सक्रिय हुआ करती थी। और यही दो इंपॉर्टेंट जगह है, एक है पॉइंट पेड्रो और एक है कनकेस्थुराई, ठीक है।
पॉइंट पेद्रो और कनी कनकेस्थुराई, कनकेस्थुराई। तो ये जगह किससे जुड़ी हुई है? तो श्रीलंका से जुड़ी हुई है। पहली बात यहाँ पर एक चीज़ समझिए कि आप एक और नाम बहुत सुनते होंगे, वो है कोलंबो या हम्बनटोटा के पोर्ट्स। तो पहली बात कोलंबो का है, श्रीलंका के मैप पे इस जगह देखो ना ऊपर यहाँ, तो ये है कोलंबो और यहीं पर है कोलंबो पोर्ट, ठीक। यहाँ इधर इस तरफ है हम्बनटोटा। हम्बनटोटा वो पोर्ट है जो चाइना ने बिल्ड किया और अभी निन्यानवे साल की लीज के ऊपर कब्जा कर रखा है उसको इसके ऊपर, ठीक है। यहाँ पर एक और गौले का खूबसूरत बीच है श्रीलंका के आसपास। यहाँ पर है त्रिनकोमले, त्रिनकोमले जिसके ऊपर इंडिया कोशिश भी कर रहा है डेवलपमेंट के ऊपर। ऑलरेडी एक इनका एक मेजर पोर्ट है यहाँ पर। तो ये चीज़ें तो हैं, लेकिन जो लगातार न्यूज़ में चीज़ है उसका नाम एक और है, वो है कच्चतीवू आइलैंड। तो कच्चतीवू आइलैंड क्या, तो यहाँ बिल्कुल इधर कहीं कोने में यहाँ पर है कच्चतीवू आइलैंड। ये बाद में एक आइलैंड पनपा था जो भारत ने श्रीलंका को सौंप दिया था। इसको लेकर काफ़ी विवाद लगातार बना ही रहता है। तो चलो ये चीज़ें तो हमने समझ ली कि श्रीलंका को लेकर यहाँ यहाँ पे चीज़ें हैं जो न्यूज़ में इसको लेके आती हैं। लेकिन रिसेंटली श्रीलंका में ना कुछ ऐसा हुआ जहाँ पर भारत और रशिया मिलके एक एयरपोर्ट के हिस्से पर काम करने वाले हैं। वो कहाँ पर लोकेटेड है? तो वो है मटाले एयरपोर्ट। वो कहाँ है? तो यहाँ बिल्कुल सेंटर में एक जगह है जिसका नाम है मटाले। मटाले एयरपोर्ट पर अब भारत काम करने वाला है चाइना के साथ मिलके। तो भारत चाइना मिलके कहाँ काम कर रहे हैं? श्रीलंका में। देखो श्रीलंका की ये पूरी कहानी है। श्रीलंका के मैप को अगर आप देखो तो ऊपर है जाफना, ठीक है। इसके नीचे का इलाके में आपको अनुराधा अनुराधापुर यहाँ पर देखने को मिलेगा। नीचे यहाँ मटाला का इंपॉर्टेंट एयरपोर्ट इंडिया बिल्ड कर रहा है, नीचे कैंडी है। फिर आपके बिल्कुल लेफ्ट में कोलंबो का रीजन आता है, यहाँ आपका फिर हम्बनटोटा आ गया, इधर गौले आ गया, ये गौल भी इसे कहते हैं। और आपकी अपोजिट साइड में यहाँ पर कलमुनाई और बाटीकोला का इलाका है। हमारे लिए वो रेलेवेंट नहीं है। जो काम की चीज़ें वो ये है कि मटाले एयरपोर्ट जो भारत और रशिया मिलकर अब काम करने लग गए हैं। कोलंबो अगेन टर्मिनल श्रीलंका में, जिसके ऊपर अभी दुनिया का शायद पंद्रहवां या सोलहवां सबसे बिजिएस्ट पोर्ट में से एक है। पच्चीसवां और पंद्रहवां हुआ करता था बीच में, दुनिया का सबसे ज़्यादा। तो इससे लड़ने के लिए यहाँ पे हमारी डिपेंडेंस कोलंबो के ऊपर बहुत ज़्यादा, इंडिया यहाँ एक विजिंगम पोर्ट बना रहा है, ठीक है। तो यहाँ जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो जो लोकेशंस हैं वो श्रीलंका से जुड़ी हुई जो भी इंपॉर्टेंट है वो हमने देख ली। ऊपर यहाँ पर एलिफेंट पास भी हुआ करता था जाफना में, एलिफेंट पास, फिर आपका चलाए, मुलैतीवू, ये सब कुछ इंपॉर्टेंट जगह है। लेकिन इनसे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट अभी एक चीज़ और बच रही है जो कि भारत ने यहाँ पर एक फेरी सर्विस स्टार्ट की थी। जैसे मैंने एक नाम बताया आपको, आपने पूछा होगा तो खैर मुझे बोल नहीं सकते, ये जो मैंने बोला कनकेस्थुराई, ये क्यों इंपॉर्टेंट है? तो भारत ने तमिलनाडु से श्रीलंका में एक फेरी सर्विस चलाई है, ferry service between India and Sri Lanka. तो फेरी सर्विस कहाँ से कहाँ जाती है? तो तमिलनाडु में एक जगह है उसका नाम है नागापट्टनम, नागापट्टिनम से कनकेस्थुराई इस जगह पे आने वाली ये फेरी सर्विस है, यानी ये मैंने बताया कनकेस्थुराई यहाँ पर, तो यहाँ से यहाँ आपकी एक ये जगह है जो आपकी हो गई फिर नागापट्टनम। तो ये श्रीलंका की इंपॉर्टेंट लोकेशन जो लगातार न्यूज़ में है, जो हमें पता होनी चाहिए। तो नॉर्दर्न श्रीलंका हमेशा जो एलटीटी वगैरह उनके लिए कंट्रोल में था, जो सदर्न श्रीलंका था वो पूरा का पूरा, जिसे आप कह सकते हैं जो सिन्हली पॉपुलेशन है वहाँ की, वो इसके ऊपर ज़्यादा डिपेंडेंट है। अब देखिए ये आपने कर लिया ना, तो आप एक बार दोबारा इस मैप पे आइए। अब श्रीलंका को लेकर के आपको क्लैरिटी है कि कहाँ पर कोलंबो है, कहाँ हम्बनटोटा है, कहाँ मटाला है, कहाँ नॉर्दर्न टेरिटरी है इनकी जहाँ पर आपका जाफना था, कनकेस्थुराई कहाँ पर है, विजिंगम कहाँ पर है। तो इस तरह आपको ना मैप पे उसको लोकेट करना। आई होप जैसे श्रीलंका हमारा कवर हो गया। अब श्रीलंका के अलावा इस रीजन में एक और छोटा सा आइलैंड है। Can you explain to me which which region is also there, जो एक और छोटा सा आइलैंड है जो लगातार न्यूज़ में भी था, खासतौर पे टूरिज्म को लेकर काफ़ी विवाद था यहाँ पर, जिसका नाम क्या है, जहाँ पर एक ग्रेट कनेक्टिविटी कॉरिडोर भी भारत ने बनाया, उसका नाम बिल्कुल आप सही पहचान रहे हैं, मालदीव से एक बहुत छोटा सा आइलैंड जो यहाँ कहीं लोकेटेड है, इधर इस लोकेशन पे। तो अगर मैं ड्रॉ करूँ उसको, तो अगर मैं भारत का मैप बनाता हूँ कुछ ऐसा, तो यहाँ आपका श्रीलंका आ जाएगा और इधर कहीं वो लोकेशन है, it will get Maldives. Now in Maldives there various projects जो पुश किए जा रहे हैं इंडिया के द्वारा भी, और इनके जो भी प्रेसिडेंट हैं काफ़ी न्यूज़ में थे, तो उनका नाम याद रखिए, मोहम्मद मैजू। मोहम्मद मुइज़ू ये काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में थे क्योंकि एंटी इंडिया एक्टिविटी बहुत हो रही है यहाँ पर। तो यहाँ कुछ इंपॉर्टेंट, जैसे मैंने अलग अलग यहाँ पर रीफ्स हैं, तो इनको जोड़ने के लिए एक तो चाइना मालदीव फ्रेंडशिप ब्रिज बना है, फिर ग्रेट मैले प्रोडक्ट जो प्रोजेक्ट था वो इंडिया ने बिल्ड किया था। अभी रिसेंटली इंडिया यहाँ पे क्या कर रहा है, तो यहाँ पर एक गुल्फी फालू पोर्ट प्रोजेक्ट इंडिया ने शुरू किया है। अब क्योंकि इतने छोटे आइलैंड से इनमें क्या ही मैं ड्रॉ करूँ और आपको याद भी नहीं रहेगा उस तरह से, तो बस आप मैप पे लिख लो जहाँ भी आप इसको लिख रहे हो कि गुल्फी फाल्हू पोर्ट प्रोजेक्ट कहाँ पर है, तो it's in Maldives. Second Hulhumale cricket stadium भी इंडिया बना रहा है यहाँ पर। तो ये दोनों कहाँ पर है? These are in Male. Hulhu Male, तो माले से पता लग जाएगा भाई हुलहू माले क्रिकेट स्टेडियम है तो कहाँ पर है, तो माले में, माले कहाँ पर है, मालदीव्स में। और हुनी जो हानी माधु है, इसके अलावा इंडिया हानी माधु एयरपोर्ट भी बिल्ड कर रहा है।
तो ये सब आपके लोकेटेड है कहाँ पर? मालदीव्स में। और मालदीव्स की कहानी है कि यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट काम ये भी हो रहा है कि यहाँ पर लगातार चाइना अपना पैर पसार रहा है और चाइना यहाँ पर बिल्ड कर रहा है सीना माले ब्रिज। क्या नाम है उसका? चाइना का बिल्ड कर रहा है यहाँ पर, चाइना का सीना माले ब्रिज। तो ये सब यहाँ लगातार बिल्ड हो रहा है और ये बिल्ड अगर होगा तो इंडिया के खिलाफ एक स्ट्रेटेजिक पॉइंट उनको मिलता है, इसलिए इंडिया इसको लेकर थोड़ा सावधान है कि यहाँ पर इसको हमें भी पुश नहीं करना है, ठीक है। ये बात हो गई। चलो मालदीव्स में आपने देख लिया कहाँ पर क्या आस्पेक्ट है और इंडिया लगातार यहाँ क्या कोशिश कर रहा है कि हम लक्षद्वीप को एज अ, जिसे कह सकते हैं टूरिस्ट पोटेंशियल या as an not as an alternative, हम ये भी दिखा रहे हैं कि मालदीव्स को भाई सावधान रहो, सतर्क रहो, हम आपके ऊपर उतने निर्भर भी नहीं है। अगर आप ज़्यादा छेड़खानी करोगे, चाइना के बहुत करीब जाओगे तो हमें भी दिक्कत की बात नहीं है, अपने पास वैसे भी बहुत सारे उपाय हैं, हम ये और चीज़ें भी पुश कर सकते हैं। और भारत दिखा रहा है कि मालदीव्स ऑलरेडी उतना ही सुंदर बन सकता है इतना मालदीव्स है, अभी तक हमने उसके प्रोस्पेक्ट को पुश नहीं किया, यही कहानी है बस, ठीक है। तो ये हो गई मालदीव्स की कहानी। मालदीव्स रेलेवेंट भी इसलिए कि भाई ऐसी जगह लोकेटेड है कि जहाँ से आप इंडिया के ऊपर नजर रख सकते हो। तो यहाँ अल्फू हो गया, मीमू हो गया, बहुत सारे अटोल्स हैं, we don't really remember all those names, और जो पॉसिबल भी नहीं है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कि आप सारे के सारे आइलैंड इनके याद। यहाँ कुछ नाम ऐसे हैं जो आपको पता होना चाहिए, जैसे मालदीव से आप नीचे आओगे, यहाँ मालदीव्स है, यहाँ आते हो तो आपको मिलता है डाइगो ग्रेशिया, डीगो ग्रेशिया, जो कि एक बेस है अमेरिका का, ठीक है। यहीं पर आपका आता है चागोस आर्किपेलागो, यही चागोस है। इसके आगे जाओ तो यहाँ आपको मिलेगा सेशल्स, सेशल्स दो ऑफिशियली पार्ट ऑफ अफ्रीका। फिर यहाँ आपको नीचे मिलेगा कहीं जाकर मॉरिशस, और जहाँ पर यहाँ आपका नीचे होगा रियूनियन आइलैंड। तो ये इंपॉर्टेंट नाम है कुछ, जो लोकेशन आपको इधर आप मिल जाएगा कोकोज आइलैंड। तो इस तरह से आप चीज़ों को ना थोड़ा मैप से भी ड्रॉ करो तो बेहतर स्थिति में हो जाएगी, आप खुद से भी चीज़ों को सॉल्व कर पाओगे। तो यहाँ जो आसपास कई सारे आइलैंड्स हैं, मॉरिशस, सेशल्स, मालदीव्स, वो इस इलाके के लिए बहुत रेलेवेंट है यहाँ की ग्रेटर नेवल सेफ्टी के लिए। तो ये हमने देख लिया भाई, चलो मालदीव्स का जो हमारा इंपॉर्टेंट एरिया था हमने उसको देख लिया कि अच्छा क्या क्या चीज़ें थी, क्या क्या रेलेवेंट यहाँ पे आस्पेक्ट था, वो हमने देख लिया। पर is it enough? No, it's not enough. अभी हमें और भी बहुत कुछ देखना है कि यहाँ इंडिया के आसपास अगर मैं आपसे पूछूं कच्चतीवू कहाँ है, कुल्फिलालो कहाँ है, सीनामाले कहाँ पर है, मोहम्मद रिजू कहाँ से एसोसिएटेड है, ये आपको पता है। लेकिन एक चीज़ और जो न्यूज़ में आई थी रिसेंटली वो थी ब्रिटिश इंडियन ओशन टेरिटरी, ठीक है, British Indian Ocean territory B I O T, ये कहाँ है भाई? तो यहाँ इंडियन कुछ फिशरमैन को अरेस्ट कर लिया गया था। तो आप कहोगे यहाँ कहाँ पर? तो जो चागोस आर्किपेलागो है इसके आसपास आपके कई सारे इलाके हैं जिसके ऊपर अभी भी यूके की बेस है, यूके का कंट्रोल है, तो उनकी ओवरसीज टेरिटरी तो उसको बी आई ओ टी एस कहते हैं। यहाँ पर असल में Solomon island, Peros, Penrose atoll, Nelson island, ये सब जैसे हैं, उनकी तरह यहाँ पर इनका बहुत बड़ा प्रेजेंस है। मतलब डीगो ग्रासिया अटॉल जो है यहाँ पर अमेरिका बैठा हुआ है। इसके आसपास कुछ इलाके हैं जहाँ आपका B I T B I O T यानी ब्रिटिश ओवरसीज टेरिटरी है। तो ये हमने समझा कि चलो भाई ये सारी कहानी यहाँ पर आती है। अगर मैं आपको घुमा के ले चलूँ कि मैप पे यहाँ, तो यहाँ आप देखें तो ये आपका लक्ष्य, ये आपका इधर आपका मालदीव्स आ गया, नीचे आपका चेगोस आर्किपेलागो है, फिर वहाँ डीगो ग्राशिया है। इस तरह से आपको ये पूरे रीजन की लोकेशंस की कहानी पता लग रही है। अब हम इंडिया की तरफ आए, चलो श्रीलंका हमने कर लिया, मालदीव्स कर लिया, इंडिया पाकिस्तान के मेन लोकेशंस कर लिए। यहाँ आता है बांग्लादेश, बांग्लादेश के बाद आता है म्यांमार। अब ये जो लोकेशन है यह है एक स्ट्रेट, इसे हम किस नाम से जानते हैं, कौन सा स्ट्रेट है ये? बहुत इंपॉर्टेंट मलक्का स्ट्रेट। यहाँ से जो सिक्सटी परसेंट के आसपास जो ट्रेड और एनर्जी मूवमेंट है वो चाइना की होती है, इसलिए चाइना के लिए बहुत रेलेवेंट है। तो हमें पता होना चाहिए स्ट्रेट ऑफ मलक्का कहाँ पर है। ये जो थाईलैंड आप देख रहे हो, थाईलैंड की यहाँ पतली सी जो ज़मीन की पट्टी है, यहाँ पर पहले एक कनाल बनाना चाहते थे जो सफल नहीं हो पाया, तो वहाँ एक लैंड ब्रिज बना रहे हैं, इसका नाम होगा क्रा लैंड ब्रिज। ठीक है, पहले यहाँ क्रा कनाल बनाने की बात हो रही थी, अब क्रा लैंड ब्रिज की कोशिश है जिससे कि वो गल्फ ऑफ थाईलैंड को बे ऑफ बंगाल से सीधा सीधा कनेक्ट कर पाए। ये हमने देखा। अब इसी मैप पे कुछ चीज़ें और हैं साउथ ईस्ट एशिया वाली, वो हम एक और रफ मैप के थ्रू देखने की कोशिश। पहले आप एक बार इस मैप को देख लो कि असल में दिखता कैसा है। ठीक है, आपने एक बार देख लिया, दो सेकंड दे रहा हूँ, इसको देख लो। अब मैं एक रफ मैप की तरफ ले जाऊंगा। अब ये मैप जो आप देख रहे हो थोड़ा बेसिक सा है, पर मेरी कोशिश ये है कि आप हैंड ऑन मैप अगर देखो ना तो आपके लिए समझना आसान हो जाएगा। तो यहाँ कई चीज़ें न्यूज़ में थी। तो देखो सबसे पहले ना इंडिया के पास कौन सा इलाका था, तो म्यांमार का हिस्सा यहाँ से आपका स्टार्ट होता है, जो पहले आपको इस इलाके में लेके आता है। यहाँ जो चीज़ें इंपॉर्टेंट है उनमें पहले आपको बताना चाहिए कि कंबोडिया कहाँ पर है, लाओस कहाँ पर है, वियतनाम कहाँ पर है। तो मुझे बताओ पहले ये कौन सा इलाका है जो लास्ट वाला है। तो ये जो आपको जब भी दिखता है लास्ट में, तो ये है वियतनाम। ठीक है, ठीक, वियतनाम की जस्ट साइड में आता है कंबोडिया। ठीक है, ये है कंबोडिया। अब मैं आपको हैंड ऑन इमेजेस क्यों बता रहा हूँ, देखो यहाँ गौर करो, ये पूरा का पूरा ओशन है। ठीक है, कौन सा ओशन है मुझे बताइए, कौन सा ओशन है? तो यहाँ देखिए कंबोडिया, यहाँ कंबोडिया के बॉर्डर पे चाइना की दूसरी ओवरसीज बेस है, Ream naval base of China. China ने यहाँ बना रखी है। चाइना बहुत ज़्यादा इनके ऊपर कंट्रोल एक तरह से करके बैठा है। और ये जो इलाका यहाँ है ये है गल्फ ऑफ टोंकिन, जहां विवाद चल रहा है अभी वियतनाम और चाइना के बीच में, गल्फ ऑफ टोंकिन। ये सब हम प्लेसेस इन न्यूज़ में पहले कर चुके हैं, इसमें डिटेल में नहीं जा रहा। Gulf of Tonkin, Ream naval base. अब यहाँ एकलौता इलाका ऐसा है जो बिल्कुल एक ऐसी टेरिटरी है जो लैंड लॉक्ड है, तो वो देश यहाँ पर एक ही है, उसका नाम है लाओस। जो ये कंबोडिया के ऊपर आपको दिख रहा है, ये जो जिसका एरिया इस समुद्र से नहीं लग रहा, दिस इज लाओस, लाओस, ठीक है। लाओस, कंबोडिया, वियतनाम, ये तो हमें पता ही है कौन सा इलाका है, थाईलैंड, ठीक है। अब ये कौन सा इलाका होगा, म्यांमार। तो Myanmar, Thailand, Cambodia, Laos, Vietnam. तो अगर आप इसको देखो तो इसको कह सकते हैं हम C L M V T countries. इसमें जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं क्या क्या हैं, एक तो रियाम बेस कहाँ पर है, कंबोडिया में है। कौन लैंड लॉक्ड है, तो लाओस। गल्फ ऑफ टोंकिन का विवाद कहाँ पर है, तो वियतनाम और चाइना के बीच में है, ठीक है। कहाँ पर है, अगर आपसे पूछूं कौन सी कंट्री यहाँ पर लैंडलॉक्ड है तो ये आपको पता होगा। देखो सबसे पहले आते हैं कंबोडिया के ऊपर, जो लैंड जो लैंडलॉक्ड नहीं है। कंबोडिया में कहानी ये चल रही है कि कंबोडिया में जो आई एन एस है वहाँ पर उनका, उनका एक पोर्ट है सिहानकोविले, वहाँ पहुँचा था। लेकिन लाओस एक अलग तरीके की न्यूज़ में था। लाओस में कई सारे इंडिया क्यू आई पी करता है, कंबोडिया में भी करता है Q I P, quick impact projects लगातार करता है इंडिया कंबोडिया लाओस के रीजन में, ताकि यहाँ पर डेवलपमेंट हो पाए, ठीक। यहीं पर एक बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ और है, ये है पूरा का पूरा कौन सा हिस्सा, इसको ज़रा गौर करें तो ये हिस्सा है साउथ चाइना सी का, साउथ चाइना सी। तो ये पूरा साउथ चाइना सी है जहां पर विवाद है। कौन सा विवाद, वो है चाइना का नाइन डैश लाइन का विवाद। चाइना इस पूरे हिस्से पे क्लेम करता है। ये ये हिस्सा कौन सा है, ये इंडोनेशिया है। तो यहाँ पर इंडिया एक पोर्ट बनाने की बात कर रहा है, उसका नाम है सबांग, ठीक है। इधर एक और जगह है एके, तो एके से अंडमान कनेक्टिविटी बढ़ाने की बात इंडिया कर रहा है। तो ये दो चीज़ें हो गई इंडोनेशिया से जो इंडिया कोशिश कर रहा है। यहाँ पर रिया, रियाम नेवल बेस है कंबोडिया में, लाओस ऑलरेडी पूरा डिपेंडेंट है, थाईलैंड का आपका यहाँ पर क्रा कनाल वाली बात आ गई, क्रा लैंड ब्रिज की बात आ गई। इंडिया ने एक ट्राइलेटरल हाईवे बनाया है, एक हाईवे जो इंडिया से जाता है म्यांमार, उसके बाद वहाँ से पहुँचता है थाई थाईलैंड, I am T, एक इंडिया म्यांमार थाईलैंड हाईवे बन चुका है ऑलरेडी। तो ये कुछ चीज़ें इंपॉर्टेंट जो यहाँ की आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। अगर हम अब जो आइलैंड कंट्रीज उनको देखें तो यहाँ से थोड़ा क्लैरिटी नहीं मिलेगी, तो मैं इसका आपको मैप पे लेके जाऊँगा। लेकिन इंडोनेशिया, सिंगापुर, मलेशिया, ब्रूनी, ऊपर फिलीपींस आ जाता है। तो ये बेसिक आपका डिवीजन है यहाँ पर। इस मैप पे दोबारा आ जाओ, ये देखो ये मलेशिया है, इंडोनेशिया, यहाँ आपके दो पॉइंट मैंने बताया कौन कौन से, सबांग और एके का, ठीक है। इधर फिलीपींस है जिसको हमने क्या बेचा है फिलीपींस को, वी हैव सोल्ड ब्रह्मोस। ऊपर फिलीपींस ही है, ये आपका गल्फ ऑफ गल्फ ऑफ टोंकिन का विवाद यहाँ पर चल रहा है इनके साथ। अब यहीं पर ना ये जो एस्पेक्ट आपको समझ आ रहा है, अब ये कौन सी जगह है, ये फिलीपीन सी के ऊपर ये क्या हिस्सा है? देखो यहाँ जापान है, यहाँ साउथ कोरिया है, वियतनाम कहाँ पर है? यहाँ वियतनाम है। तो एक एक करके आप लोकेशंस देखिए, धीरे धीरे करके साउथ ईस्ट एशिया में घुसे हैं। तो जो इंपॉर्टेंट लोकेशंस है वो यहाँ की देख रहे हैं कि भाई लाओ, लाओस, कंबोडिया, वियतनाम किस लिए न्यूज़ में लगातार। अब साउथ चाइना सी में ना बहुत सारा विवाद है, तो तस्वीर के थ्रू समझते हैं। एक मैंने आपको बोला था कि एक छोटा सा आइलैंड है जो ऊपर कौन सा है वो, तो वो आइलैंड ताइवान है, ठीक है, जिसके ऊपर चाइना कब्जा करना चाहता है। ताइवान को एक और नाम से हम जानते हैं क्या? रिपब्लिक ऑफ चाइना, ये अपना क्लेम करता है। चाइना अपने आप को पीआरसी कहता है, पीपल रिपब्लिक ऑफ चाइना। यहाँ जो इस पे लगातार अभी हमले हमले बढ़ रहे हैं, इसलिए एक आइलैंड और न्यूज़ में आया है, वो है योनागुनी आइलैंड्स। योनागुनी आइलैंड असल में एक जापानीज आइलैंड है और यहाँ लगातार टूरिज्म बहुत ज़्यादा होता था, तो लगातार यहाँ पे जो अटैक या मिलिटराइजेशन इस रीजन में बढ़ रहा है, ये आइलैंड न्यूज़ में आ गया क्योंकि जापान का कहना है कि वो यहाँ पर अपनी सेनाएं भेजेगा और स्ट्रांगली इसको मॉनिटर करेगा, क्योंकि इसको लग रहा है कि कहीं इसके ऊपर चाइना हमला ना कर दे। योनागुनी आइलैंड न्यूज़ में इस चक्कर में है। फिर सेनकाकू डाइको आइलैंड वो है जिनके बीच में विवाद किसके किसके बीच है, चाइना और जापान का विवाद है। ये कहाँ पर है? ईस्ट चाइना सी में। नीचे जो हमारी साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज है वहाँ पर है साउथ चाइना सी, ऊपर है ईस्ट चाइना सी। तो यहाँ सेनकाकू डाइको आइलैंड का विवाद है। सेनकाकू इसे चाइनीज में कहते हैं, डायू इसको सेनकाकू इसको जापानीज लोग इसे सेनकाकू कहते हैं, चाइनीज लोग इसे डायू कहते हैं। अभी ये जापान के कंट्रोल में है आइलैंड। तो जापान, साउथ कोरिया, यहाँ पर आपका ताइवान, तो दो आइलैंड का नाम सेनकाकू डायू एक ही नाम है, एक जगह के दो नाम है, और एक योनागुनी आइलैंड जो अभी जापानीज आइलैंड है, पर क्योंकि ताइवान के साथ जो विवाद बढ़ रहा है चाइना का, मिलिटराइजेशन जो यहाँ बढ़ रही है, उससे जापान को लग रहा है कहीं ये लोग इसके ऊपर हमला करने की कोशिश ना कर रहे हैं। ये भी थोड़ा आपको क्लियर हो रहा है आइडिया। अब आते हैं साउथ चाइना सी में। ताइवान है, यहाँ पर कौन सा आइलैंड था? योनागुनी आइलैंड। कौन, क्या नाम बताया था मैंने आपको, तो वो मुझे बताइए। चलिए खैर अभी आगे बढ़ते हैं और कौन सा, तो यहाँ जब आप कॉन्फ्लिक्ट की बात करें in South China Sea, in South China Sea, मैं क्लियरली बोल रहा हूँ in South China Sea, South China Sea में नाम याद रखिए Paracel island, Spratly island, Paracel island, Thitu island, ठीक है, ठीक है। पहले साउथ चाइना सी में आ जाते हैं, तो पैरासेल, स्पार्टली, प्रैटस, थॉमस और रिसेंटली थीटू आइलैंड भी न्यूज़ में था। थीटू आइलैंड अभी भी फिलीपींस के कब्जे में है, जिसके ऊपर लगातार मिलिटराइजेशन बढ़ रही है। तो यहाँ पर विवाद था थीटू के ऊपर, तो स्पार्टली, थीसी और स्कारबोग शोल है। फिर अगेन स्कारबोग शोल, ये सारे के सारे कहाँ हैं? साउथ चाइना सी में।
मैकल्सफील्ड बैंक। इन ये सारे के सारे साथ के साथ साउथ चाइना सी में जहाँ विवाद है, ईस्ट चाइना सी का विवाद है वो है Senkaku Diaoyu island, East China Sea. Taiwan के अगर आप ऊपर की तरफ चले जाओ तो यहाँ आता है आपका साउथ ईस्ट चाइना सी, इधर आ जाओ तो यह है साउथ चाइना सी, ठीक है। तो ये हमने देख लिया भाई यहाँ विवाद लगातार चल रहे हैं। इसको अगर आप देखो तो ये चाइना का नाइन डैश लाइन है जिसको क्लेम करता है। ये हनान प्रोविंस है चाइना का, यहाँ पर टॉनकिन, गल्फ ऑफ टॉनकिन है जहाँ वियतनाम और चाइना का विवाद बढ़ा है हाल में, ठीक। ये आपका ताइवान है, ठीक। तो ये आपको स्पार्टली और पैरासेल आइलैंड, स्कारबोरो शोल कहाँ पर है, क्या विवाद है, ये आपसे यहाँ से दिख जाता है, ठीक। तो इस जगह में ये जो रीजन है साउथ चाइना सी के आसपास का, आपसे पूछा जाए डिस्प्यूटेड आइलैंड्स कौन कौन से हैं, कहाँ किसकी लोकेशन है ये आपको पता है, कौन सी लैंडलॉक कंट्री है, ठीक है, इंडिया कहाँ टेरिटोरियल हाईवे बना रहा है, ठीक है। और मेजरली क्या है ना, ये जितनी कंट्रीज हैं साउथ ईस्ट एशिया की जो आपको दिख रही हैं इस मैप में, ये सब एक ग्रुप का पार्ट है, उसका नाम है आसियान। आसियान के दस मेंबर हैं। दस मेंबर याद करने का सिंपल फॉर्मूला है C L M V T, Cambodia, Laos, Myanmar, Vietnam, Thailand, जो हमने देखा ये इधर वाली कंट्रीज हैं सारी की सारी। दूसरा हिस्सा बचता है आपका पांच और, वो है सिंगापुर, इंडोनेशिया, मलेशिया, फिलीपींस और ब्रूनी, S I M P B, ये नीचे वाली कंट्रीज है जो आइलैंड के थ्रू बनती है। तो इस तरह आप चीज़ों को याद रख सकते हैं कि भाई कहाँ कहाँ पर कौन सा एरिया है, क्या रेलेवेंस है और क्यों न्यूज़ में लगातार बना हुआ था, ठीक है। साउथ चाइना सी में लगातार विवाद आपको पता ही है, चाइना यहाँ कहता है ये पूरा का पूरा हमारा सी है, तो वो पूरे इलाके के ऊपर क्लेम करता है, तो उनके विवाद यहाँ पर बने हुए हैं, ठीक। अब सवाल ये भी है कि इनके ऊपर अमेरिका हमला करके पूरा का पूरा कब्जा ही क्यों नहीं कर लेता, इतना क्लेम कर रहा है, क्योंकि वहाँ पे अमेरिका की बहुत सारी प्रेजेंस है। कैसे? तो अमेरिका ने यहाँ पर लगातार अपनी मिलिट्री प्रेजेंस बढ़ा रखी है, जिसको हम कहते हैं the first island chain of America, the second island chain of America. तो उसमें देखिए तो पहली आइलैंड चेन इस तरह से कहा जाती है कि जापान से अब लेके फिलीपींस पे आ जाओ, इस पूरी रीजन में उनकी प्रेजेंस बहुत ज़्यादा है, तो इसलिए वो अमेरिका चाइना के किसी भी फॉरवर्ड मूवमेंट को रोक सकते हैं। दूसरा गुआम हो, माइक्रोनेशिया हो, पलाऊ हो, यहाँ पर भी उनकी मिलिट्री प्रेजेंस है, तो उसे सेकेंड आइलैंड चेन में कहते हैं, जो डिफेंस देता है किसी भी केस में अगर कोई अटैक चाइना से होता है तो उसके ऊपर। अब यहाँ पर आपको पता है ताइवान है, ताइवान से जुड़ी हुई एक और चीज़ जो लगातार न्यूज़ में थी वो थी पॉर्क्यूपाइन स्ट्रेटजी। पॉर्क्यूपाइन स्ट्रेटजी का मतलब किसी भी प्रकार से अगर कोई अटैक इनके ऊपर होता है ताइवान के ऊपर, तो बाहर उसने पहले यहाँ अपनी नेवल प्रेजेंस बहुत बढ़ा रखी है, फिर अपने बॉर्डर्स पे सेना बहुत सारी खड़ी रखी है, फिर अगर चाइना कभी अंदर आता है तो उसको अंदर बहुत भयंकर गोरिल्ला वॉरफेयर करना पड़ेगा। इस तरह लगातार लड़ने के लिए ताइवान ने बहुत सारे तरीके अपनाए हुए हैं, तो ये पॉर्क्यूपाइन स्ट्रेटजी ताइवान से रिलेटेड है। First island chain, second island chain का मतलब है ये वो इलाके हैं जहाँ पर अमेरिका की बहुत ज़्यादा प्रेजेंस है, जो चाइना को यहाँ पर दबाव बढ़ाने में रोक, रोकते हैं, ठीक है। अब एक बार इस ब्लैंक मैप को आप देख लो, यहाँ से ना बहुत सिंपल है चीज़ों को समझना। ये तो इंडिया है, ये कौन सी कंट्री है? ये है म्यांमार। आप मुझे बताइए ये कौन सी कंट्री है, ये वाली?
थाईलैंड, ठीक है। अब यहाँ देखो, यहाँ जो कंट्रीज की बॉर्डर यहाँ पर खत्म हो रही है, यानी एक लैंडलॉक कंट्री है, तो ये कौन सी कंट्री होगी? यह है लाओस। यहाँ इसका रास्ता यहाँ इस समुद्र की ओर खुल रहा है, तो ये कौन सा कौन सी कंट्री है? तो कंबोडिया, ठीक है। ये नीचे वाली कौन सी कंट्री है? वियतनाम लिखा ही हुआ है। तो C L M V T हमारी मिल गई हमें। अब यहाँ जो यहाँ मलेशिया है, यहाँ इंडोनेशिया, इधर सिंगापुर है। तो यहीं पर इंडिया ने एक चांगी पोर्ट की बात भी की हुई है जो इंडिया सिंगापुर के साथ ऑपरेट करता है। इंडोनेशिया, मलेशिया, फिलीपींस, इधर आपका आ गया ब्रूनी, ठीक है। तो ये आप समझ गए भाई ये इलाका यहाँ से है, ऊपर फिलीपींस आ गया, S I M P B, sorry. तो यहाँ से भी आप उस पूरे दस के दस कंट्रीज को पहचान सकते हो कहाँ पे कौन सी लोकेटेड है, ठीक। मुझे बताइए जरा सिंगापुर कहाँ, इन इन कंट्रीज में कौन सा ग्रुप सिंगापुर का? तो ये बिल्कुल ना यहाँ एंड पे देखते हो ये सिंगापुर है, ये आपका मलेशिया हो गया, बिल्कुल इसके टिप पे है ये सिंगापुर, ठीक है। सिंगापुर बिल्कुल मलेशिया के टिप पर आपको सिंगापुर देखने को मिलेगा। नीचे तो आपका मलेशिया, इंडोनेशिया आपको पता लगेगा कहाँ पर क्या लोकेटेड है। तो स्ट्रिंग ऑफ जो आपका मलक्का का स्ट्रेट है उसके बिल्कुल माउथ पे यहाँ सिंगापुर बैठा हुआ है। तो इससे आप चीज़ें याद कर सकते हैं। भाई हमें साउथ ईस्ट एशिया पता चल गया, साउथ एशिया में पता ही है भाई ये म्यांमार है, ये बांग्लादेश है, इंडिया है, उसके बाद पाकिस्तान है, ऊपर नेपाल, भूटान है, अफगानिस्तान है, ईरान है। तो यहाँ तक तो हमें पता लग गया कि भाई हमें चलो साउथ ईस्ट एशिया से मैं अगर आपको वर्ल्ड मैप पे लेके जाऊँ तो यहाँ से आपको चीज़ें आइडेंटिफाई करने में दिक्कत नहीं है। Iran, Afghanistan, Pakistan, India, Nepal, Bhutan, Myanmar, Thailand, Vietnam, ये कौन सा इलाका है जहाँ पर रियाम नेवल बेस है, Cambodia, Laos, Malaysia, Indonesia, Singapore, Philippines, Brunei, ठीक है, S I M P B, ये सारी की सारी हो गई। तो हमें साउथ ईस्ट एशिया की जो इंपॉर्टेंट लोकेशन है वो भी पता लग गई, कहाँ पर क्या आस्पेक्ट है वो भी पता लग गया। अब हम आते हैं वेस्ट एशिया की तरफ, जो बहुत ही विवादित जगहों में से एक है। और एक बार पहले यहाँ दोबारा देख लें भाई, सबांग, एके, ठीक है, थाईलैंड है तो यहाँ चांगी एयरबेस है हमारी, ये मलेशिया हो गया, इंडोनेशिया हो गया, ठीक है। यहाँ से आपको अब एक रफ इमेज भी पता लग रही है। अब आते हैं हम ज़रा एक ऐसे इलाके के ऊपर जो बहुत विवादित है, वो है वेस्ट एशिया वाला हिस्सा, यानी ये इलाका जहाँ पर इधर है क्या, रेड सी, यहाँ पर है पर्शियन गल्फ। तो दुनिया का सारा ऑयल का भंडार यहीं पर है, लगातार यहाँ कॉन्फ्लिक्ट बना हुआ है, तो यहाँ आपको लोकेशंस पूरी पता होनी चाहिए। तो जब हम बात करते हैं वेस्ट एशिया की, तो एक चीज़ हमें याद रखनी है, whenever you discuss West Asia, तो वेस्ट एशिया के कुछ इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, आप कहाँ से कहाँ उसको देख रहे हो। तो आप ईरान से लेके इजिप्ट तक का रीजन जो है वो पूरा का पूरा इसके अंदर कवर करते हो। तो इस पूरे रीजन में जो भी जगह न्यूज़ में है वो आपको पता होनी चाहिए। तो पहले आते हैं ईरान के ऊपर। अब ईरान में कुछ चीज़ें लगातार न्यूज़ में, ईरान की लोकेशन तो आई होप आपको पता ही है, ईरान में भी एक बलूचिस्तान का प्रोविंस है। तो यहाँ पर कुछ चीज़ें जो न्यूज़ में थी वो थी पहले इस्फहान, ये लगातार न्यूज़ में था। दूसरी लोकेशन जो ईरान की न्यूज़ में थी वो ये थी सिस्तिन बलूचिस्तान। ठीक, ये दो जगह लगातार आपको न्यूज़ में देखने को मिली। मुझे बताइए क्या वजह है, क्यों ये दोनों जगह न्यूज़ में थी? सिस्तिन बलूचिस्तान तो भाई पहले मुझे ये बता दो ये क्यों न्यूज़ में था इतना सारा। सिस्तिन बलूचिस्तान के न्यूज़ में रहने की वजह ये थी कि यहीं से जिसे आप कह सकते हो अटैक हुआ था ईरान के द्वारा, किसके ऊपर? पाकिस्तान के ऊपर, तो इसलिए ये न्यूज़ में थी। लेकिन केवल इतना ही नहीं, यहाँ कुछ चीज़ें ऐसी भी हैं जो भारत के लिए बहुत ज़्यादा रेलेवेंट है ईरान को लेकर। क्या? तो तीसरी, इस्फहान से अटैक ऑन इसराइल, यहाँ से इसराइल के ऊपर अटैक किया गया था। सिस्तिन बलूचिस्तान, ये पाक ईरान कॉन्फ्लिक्ट के टाइम में जब ईरान पे उन्होंने पाकिस्तान के ऊपर जब ईरान ने हमले किए तो वहाँ की बात आ जाती है। तीसरा चाबहार पोर्ट, चाबहार पोर्ट जो इंडिया को एक्सेस देता अफगानिस्तान का, वहाँ वाला आ गया। चौथा बंदर अब्बास, बंदर अब्बास एक और पोर्ट है जो बहुत रेलेवेंट है, ये भी हमें पता होना चाहिए। इनकी राजधानी क्या है? तेहरान। और इनके जो राष्ट्रपति हैं उनका एक्सीडेंट में उनके उनका देहांत हो गया, तो वो भी एक बड़ी न्यूज़ बनी थी। अब ये ईरान की बात हो गई, लेकिन ईरान इतनी ही वजह से कारण न्यूज़ में नहीं है। असल में ईरान एक ऐसा देश है जो पर्शियन गल्फ, कैस्पियन सी और गल्फ ऑफ ओमान तीनों जगह इनकी वाटर बॉडी से बाउंड्री इनकी टच होती है। कौन कौन सी जगहों पर? पहली पर्शियन गल्फ, ये कैसे कैसे होते हैं ये भी ध्यान रखेंगे। तो पर्शियन गल्फ तो आई आपको मैप से वो आइडिया होगा कहाँ पर है। दूसरा कैस्पियन सी, कैस्पियन सी, और तीसरा Gulf of Oman and Gulf of Oman. ये तीन जगह हैं जिनसे ईरान की बड़ी वाटर बॉडी जिनसे ईरान की सीमाएं लगती हैं। इसके अलावा हेलमंड नदी बहती है यहाँ से, वो इसको बहुत रेलेवेंट बनाती है। तो ये सारी ईरान की कहानी है। चलो ये हमें पता लग गई, लेकिन कहाँ पर है सिचुएटेड ईरान? तो आपको यहाँ दिखेगा ईरान, यानी पाकिस्तान से लेकर आप इराक और आप सीरिया तक के हिस्सों में जाओ तो यहाँ आपको देखने को मिलेगा ईरान। तो यहाँ आप देखो वाटर बॉडी ढेर सारी है। ये जो वाटर बॉडी है ये है पर्शियन गल्फ, नीचे जो दिख रही है, ठीक है। ये जो दिख रही है ये आपका कैस्पियन सी, जो मैंने बोला तीन वाटर बॉडीज हैं, ये आपका इधर आ गया गल्फ ऑफ ओमान। तो तीनों वाटर बॉडीज घेरे हुए हैं ईरान को, लेकिन यहाँ फिर भी पानी की बहुत भारी किल्लत है, ठीक है। अब यहीं पर आप देखो तो यहाँ वो जगह है इस्फहान, जहाँ से इन्होंने इसराइल के ऊपर फायरिंग करी थी। और यहाँ बलूचिस्तान के खास यहाँ नीचे के हिस्से में आपको मिलेगा, सॉरी इससे बेटर हम पिछली इमेज में देख, तो यहाँ आपको दिखता है कहीं जाकर इस रीजन में आपको दिखेगा चाबहार, और यहीं पास में आपको दिखेगा बंदर अब्बास। और जो मैं बात कर रहा था, बंदर अब्बास और चाबहार यहाँ नीचे के हिस्से में आपको देखने को मिलेंगे। ये हिस्सा आपका पूरा का पूरा ईरान का है। तो यहाँ से आपको दिखेगा कि भाई अच्छा ये कहानी, ये, ये हिस्से की कहानी कुछ इस तरह। यहाँ आपको नीचे के हिस्से में बंदर अब्बास और यहाँ आपको, अ, चाबहार का पोर्ट दिखेगा। यहाँ इस्फहान है और जस्ट जहाँ इनका पाकिस्तान से बॉर्डर लगता है, यानी इस इलाके में यहाँ कहीं ये रीजन था जहाँ पर था आपका सिस्तान बलूचिस्तान का प्रोविंस, जहाँ कॉन्फ्लिक्ट है बिटवीन पाकिस्तान एंड ईरान। ठीक, ये आई होप आपको पता लग गया होगा। ठीक है, अब इस रीजन की एक और कंट्री जो लगातार न्यूज़ में थोड़ा उसको देख लेते हैं, वो है सीरिया की। मैप पे हमें दिख रही है इसलिए। सीरिया को आप देखो तो सीरिया का बॉर्डर किससे लग रहा है, यहाँ है मेडिटेरेनियन सी, ये मेडिटेरेनियन सी है। ये हिस्सा किसका है, यहाँ पर इसराइल है, ग्रीस है क्या ये, मुझे बताइए कौन सा इलाका। और ये जो पूरा इलाका है ना ये वाला, इसको हम कहते हैं लेवांट, ये रीजन कहलाता है लेवांट के नाम से। ठीक, ये है सीरिया। अब सीरिया में कुछ चीज़ें न्यूज़ में थी। एक तो पहले इसकी कैपिटल का नाम क्या है, डमेस्कस, जिसके ऊपर हमला कौन कर रहा था, तो लगातार इसराइल ने इसके ऊपर बमबारी की है। इसका बॉर्डर टर्की से, इराक से, जॉर्डन से लगता है और कुछ हिस्सा इसका गोलन हाइट का है जो कब्जे में किसके है, तो अभी इसराइल के कब्जे में। यहाँ पर है गोलन हाइट्स, ठीक है, गोलन हाइट्स, गोलन हाइट्स जिसके ऊपर कब्जा करके बैठा हुआ है कौन, तो इसराइल। ठीक है, इनके कैपिटल है डमेस्कस, जिसके ऊपर बमबारी कर रहा था इसराइल। क्यों बमबारी कर रहा था कि ईरान की जो मिलिट्री है, ईरान का जो आईआरजीसी है, इनका एक लड़ने वाला ईरानी इस्लामिक रेवोल्यूशनरी गार्ड कॉप्स इनका एक हिस्सा है जो यहाँ जाकर इनको सपोर्ट करता था। तो ये जगह आपको न्यूज़ में पता होनी चाहिए कि भाई ये है, चलो भाई ये भी हमें पता लग गया कि क्या ये कहानी है डमेस्कस वाली, ये हमें पता लग गया, अच्छा चलो यहाँ पर है। अब जब आप देख रहे हो तो यहाँ एक और कंट्री आती है बीच में, सऊदी अरेबिया, और सीरिया के जस्ट बगल में यहाँ एक कंट्री है, इसका नाम है लेबनान। लेबनान क्यों न्यूज़ में है, तो लेबनान न्यूज़ में इसलिए है, लेबनान का न्यूज़ में रहने का कारण है कि लेबनान में ही ऑपरेट करता है आपका एक इंपॉर्टेंट ग्रुप लेबनान का, और उस ग्रुप का नाम क्या है, हिजबुल्लाह। ठीक, Hezbollah is related to Lebanon. Lebanon की राजधानी है बेरूत। ठीक है, तो जस्ट यहाँ at the top this is your Lebanon, then this is Syria, this is Israel. Syria से आप जाओगे इराक, इराक से ईरान, ईरान से पाकिस्तान, पाकिस्तान ईरान से पाकिस्तान, पाकिस्तान से इंडिया, ये रूट है। तो अगर मैं आपसे पूछूं आपको मेडिटेरेनियन से इंडिया आना है तो कैसे जाओगे, मेडिटेरेनियन से आप सीधा पहुंचोगे सीरिया या फिर लेबनान या फिर इसराइल भी जा सकते हो। अगर आप सबसे पहले पहुंचे सीरिया तो वहां से जाओगे इराक, इराक से जाओगे ईरान, ईरान से जाओगे पाकिस्तान, पाकिस्तान से जाओगे इंडिया। इसराइल घुसे अगर आप तो इसराइल से आपको पहले पार करके जाना पड़ेगा, यहाँ एक देश है इसका नाम है जॉर्डन। ठीक है, इसराइल से आप आओगे जॉर्डन, जॉर्डन से जाओगे सऊदी अरेबिया, सऊदी अरेबिया से जाओगे इराक, इराक से ईरान, ईरान से पाकिस्तान या अफगानिस्तान, और वहाँ से फिर आप इंडिया एंटर करोगे। तो ये जो रूट्स है अगर आपको इतना याद है, यहाँ जॉर्डन है, ये वाला हिस्सा जॉर्डन है, ये इसराइल है, ठीक है, ये आपका सिनाई पेनिनसुला है। असल में ये पूरा इजिप्ट का हिस्सा आता है, ये हम अलग से करेंगे जब हम डिस्कस करेंगे। तो ये इजिप्ट है, सऊदी अरेबिया, ये आपका यहाँ पर जो हिस्सा है इसे कहते हैं स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज, ये है sorry Strait of Hormuz, Persian Gulf और गल्फ ऑफ ओमान के बीच में आपका स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज है। ये है रेड सी, ठीक, ये है पर्शियन गल्फ। तो ऐसी कौन सी कंट्री जिसकी बाउंड्री पर्शियन गल्फ से भी लगती है और रेड सी से भी लगती है, तो वो आपको पता है, एक ही कंट्री अब आपको दिखेगी, वो है सऊदी अरेबिया, ठीक है। तो इस इमेज के थ्रू भी समझते हैं कि आपको यहाँ दिख ही रहा होगा, ये इसराइल है, ये सीरिया है, ये लेबनान है, ठीक है, इराक, सऊदी अरेबिया, ईरान, ठीक, यहाँ ओमान है, ठीक। और कौन सी कंट्री आसपास आपको दिख रही है? इधर आपको आ जाएगी ये कंट्री है टर्की, ठीक, फिर यहाँ आपको कुवैत, कतर, ये सारी कंट्रीज आ गई। तो इस तरह जो लोकेशंस है वो आपको यहाँ से पता लग रही है भाई ये जगह न्यूज़ में इसलिए आ रही है। जो कतर है जस्ट यहाँ, सॉरी यहाँ आपका यूएई आ गया और इधर आपका कतर आ गया। ये पूरा रीजन ही वैसे डिफाइन करता है। थोड़ा सा मैं इसको एक बार और अच्छे से एक्सप्लेन करता हूँ आपको कहाँ कौन सी कंट्री है। ये आपको बेहतर एक आउटलुक देगा देखने के लिए। ये सऊदी अरेबिया, ठीक है, ये रेड सी, ठीक, ये Persian Gulf, Strait of Hormuz, ये जो आइलैंड सा ऊपर उठता हुआ दिख रहा है आपको, थोड़ा टूटा हुआ सा हिस्सा, ये जो टूटा हुआ सा हिस्सा आपको दिख रहा है, ये कौन सा हिस्सा है ये ये मुझे बताइए ये क्या है? तो ये है क्या? ये कतर है, क्या है ये? तो असल में ये है कतर। तो कतर को याद करने का सिंपल तरीका है, इनको धमकी दी थी सऊदी अरब ने कि बहा देंगे पानी में, हमारे साथ बात करोगे। तो कतर ही असल में अल जजीरा न्यूज़ चैनल चलाता है। तो इनका कहना था अल जजीरा हमारे खिलाफ बहुत न्यूज़ चला रहा है, काट के हटा देंगे कतर को, समंदर में बहा देंगे। तो ये है कतर, जिस जो बिल्कुल एक डॉट की तरह इनके ऊपर है। ये आपका ओमान है और यहाँ सींग के ऊपर बैठा हुआ यहाँ है यूएई, ठीक है। तो यूएई, ओमान तो ये पूरा हिस्सा आ गया, तो गल्फ ऑफ ओमान यहाँ पर है, ठीक है। अब देखो, अब मेरा आपसे सवाल है कुवैत कहाँ पर हुआ ये मुझे बताइए। कुवैत एक छोटी सी कंट्री है, ये कहाँ पर है? बहरीन और कुवैत। तो सबसे पहले देखो बहरीन कहाँ पर है, तो कतर के पास ही यहाँ पर आपका छोटा सा बहरीन है। और ये ये जो डॉट आपको यहाँ दिखता है ये कौन सी कंट्री है मुझे बताइए। ये असल में है कुवैत। यहाँ जो आप देखते हैं ये है कुवैत। तो सिंपल है चीज़ों को याद करने का तरीका कि अगर आप देखो एक छोटा सा डॉट इराक के नीचे, ये है कुवैत, ठीक, ये है दोहा, दोहा यानी कतर, यहाँ पर है आपका यूएई, ये आपका ओमान है, ये यमन है, सऊदी अरेबिया, ये कौन सी कंट्री होगी, Jordan, Israel, Syria, Lebanon, तुर्की है, ठीक। ये आपका हो गया वेस्ट एशिया। अब यहाँ जो चीज़ें न्यूज़ में है वो कौन कौन सी, ज़रा ये देख लो। लोकेशन तो पता लगी गई, ईरान से लेकर यहाँ तक कि ईरान का तो हमने ऑलरेडी कर ही रखा है। पहले बात करते हैं कि कौन सी country Persian Gulf, Gulf of Oman और कैस्पियन सी तीनों से जिसकी सीमा लगती है वो कौन सा देश है, तो वो है ईरान। यहाँ आपको दिख ही रहा होगा ईरान, ठीक। ये है कैस्पियन सी, इसका नाम है कैस्पियन सी। सांप की तरह दिखने वाली एक वाटर बॉडी है, it is called as Caspian Sea. Caspian Sea के लिए आप सिंपल देखो कि कौन कौन सी कंट्रीज की सीमाएं कैस्पियन सी से लगती हैं, तो बहुत सिंपल है। जहाँ आप फंसोगे क्या उज्बेकिस्तान की बाउंड्री लगती है कैस्पियन सी से, तो नहीं लगती है। तो इसका सिंपल है, ईरान की लगेगी बाउंड्री, तुर्कमेनिस्तान की लगेगी, कजाकिस्तान की लगेगी, रशिया की लगेगी, और यहाँ कौन सा हिस्सा है ये, ये है अजरबैजान, ठीक है। Azerbaijan, Iran, Turkmenistan, Kazakhstan, Russia, इनकी बाउंड्री आपकी लगती है कैस्पियन सी से। आ, क्या आर्मेनिया की बाउंड्री लगती है कैस्पियन सी से? नहीं। तो हमें सिंपल याद रखना है, ये जो वाटर बॉडी है Caspian Sea, it is Caspian Sea मतलब सी फाइव, पांच कंट्रीज हैं। कौन कौन सी? कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, ईरान, अजरबैजान और रशिया, ठीक है। तो आप इसको इस तरह से पांच देशों का नाम है ऐसे आप याद कर सकते हो, यानी तारिक, इसको ये भी कहा जाता है कि तारिक से आपको याद हो सकता है, Turkmenistan, Azerbaijan, Russia, Iran and Kazakhstan. तारिक से आप याद कर सकते हो, सी फाइव कंट्रीज और तारिक कंट्रीज जिनकी बाउंड्री लगती है किससे? कैस्पियन सी से, ठीक है। अब ये भी पता लग गया बैरेट कहाँ पर है, लेबनान में है, कहाँ है? लेबनान मेडिटेरेनियन सी के पास है। इसी जो कोस्ट है इसको हम कहते हैं Levant, this coast is called as Levant, ठीक। यहाँ जो जगह न्यूज़ में थी वो भी हमने कर ली। बहरीन कहाँ पर है ये भी पता लग गया आपको, ठीक है। अब इंडिया ने रिसेंटली जो एक कंट्रीज के साथ इंडिया का प्रिजनर एक्सचेंज हुआ था, किस देश के साथ हुआ था प्रिजनर एक्सचेंज, मुझे बताइए? कतर के साथ हुआ था। तो कतर के साथ हुआ था या कुवैत के साथ हुआ था, मुझे बताइए। वो आपके लिए मैं छोड़ रहा हूँ। किस देश के साथ इंडिया का अभी रिसेंटली एक प्रिजनर एक्सचेंज किया गया था, जो प्रिजनर एक्सचेंज नहीं, जो भारत ये लोगों को कुछ पकड़ लिया था नेवल ऑफिसर्स को, उनको भारत में, पाकिस्तान में भारत में काटेंगे, यहाँ बुलाया गया था, तो वो आपको पता होना चाहिए। तो ये हमने वेस्ट एशिया कर लिया, साउथ ईस्ट एशिया कर लिया, जो लोकेशन हमने देख ली। कैस्पियन सी के आसपास बाउंड्री किसकी लगती है वो हमने देख ली। यहाँ एक और वाटर बॉडी है, इसका नाम है एरल सी, ठीक है, एरल सी। तो एरल सी की बाउंड्री किस किस देश से लगती है? तो दो देशों से लगती है, यूके इसकी सिंपल तरीका यूके, उज्बेकिस्तान एंड कजाकिस्तान, ठीक है। Tariq is for Caspian Sea, UK is for Aral Sea. तो यहाँ से आपको चीज़ें याद हो जाएंगी, ठीक, ये आपने समझ लिया। अब जब हमने वेस्ट एशिया को देख लिया है तो वेस्ट एशिया के बाद इस रीजन की एक मेजर जो कॉन्फ्लिक्ट है, जब आप ईरान आपने कर ही लिया, इराक में कौन से इंपॉर्टेंट शहर है? मोसुल, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए, जहाँ बहुत लगातार आतंकवादी गतिविधियाँ हुई थी, जो आपका आईसिस वगैरह एक्टिव था। और मोसुल के अलावा इराक, इराक की राजधानी क्या है मुझे अब ये बताइए। ईरान की तेहरान तो पता ही होगा आपको। और इसी रीजन में इंडिया एक और पोर्ट बिल्ड कर रहा है, दुकम पोर्ट। तो कहाँ बिल्ड कर रहा है इंडिया? तो इंडिया दुकम पोर्ट बिल्ड कर रहा है ओमान में। ओमान कहाँ है? यहाँ पर है। तो यहाँ इंडिया दुकम पोर्ट भी बिल्ड कर रहा है इंडियन ओमान। तो दो चीज़ें हमें यहाँ देखनी पड़ेंगी कि भाई दुकम पोर्ट कहाँ पर बिल्ड हो रहा है, ये हो रहा है ओमान में, ठीक है। क्लैरिटी है इसके बारे में आपको, ठीक। अब अगला मेरा एक इंपॉर्टेंट रोल होगा कि रेड सी को जब आप देखते हो तो रेड सी से किस किस देश की बाउंड्री लगती है ये भी पता होना चाहिए। तो रेड सी में अभी बहुत विवाद है, खासतौर पे यमन नाम के देश के आसपास। तो क्या चीज़ें हैं, क्या कॉन्फ्लिक्ट है, वो भी ज़रा देखिए। ये आप मैप को रफ मैप इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि वैसे तो आपको लगा आपको सब कुछ पता है, या कंफ्यूजिंग मैप जब आएगा तब क्लैरिटी होती है कितना आपको पता है कितना नहीं पता। तो पहली बात, यहाँ जो सींग है, यहाँ टॉप पे क्या है? टॉप पे ओमान है, ठीक है, इधर थोड़ा सा यूएई है और बाकी तो ये पूरा का पूरा ओमान है ही है, ठीक है, ये यूएई है ही है, ठीक। नीचे ओमान आ गया। ओमान में यहाँ पर है आपका दुकम पोर्ट, ठीक, दुकम पोर्ट। ओमान की सीमा एक देश से लगती है जिसका नाम है यमन, ठीक है। यमन में यहाँ के इलाकों में एक्टिव है कौन? तो हाउती रिबल्स, ठीक है, यहाँ हाउतीज है। यहीं पर सना नाम का शहर है जो उनकी राजधानी है। ये यहाँ से लगातार रेड सी के ऊपर हमला करते रहते हैं। रेड सी असल में जोड़ता है मेडिटेरेनियन सी से इंडियन ओशन को। मेडिटेरेनियन सी अगर आपको जाना है तो आपको यही रूट लेना पड़ेगा। ये है रेड सी, यहाँ है आपका गल्फ ऑफ स्वेज, ठीक है, यहाँ है गल्फ ऑफ अकाबा, ठीक। तो मान लो ना अगर आप ये रेड सी है, ठीक, तो रेड सी से अगर आप निकलना चाहोगे एक तरफ बाहर की तरफ मेडिटेरेनियन, तो आपको जाना होगा पहले गल्फ ऑफ स्वेज में, उससे आप स्वेज कनाल से फिर आप मेडिटेरेनियन में चले जाओगे। दूसरा, अगर आपको इसराइल घुस जाना है तो वो आपको यहाँ पर गल्फ ऑफ अकाबा है, गल्फ ऑफ अकाबा, ठीक, ये वहाँ वाली कहानी है। अगर आप इधर आते हो ना तो ये जो एशियन साइड है इसका जो बिल्कुल कॉर्नर में बैठा है वो यमन, और यमन में बैठे हैं आपके रेबल्स जो कि हौती रेबल्स हैं, ठीक, ये आपको समझ आ गया। अब यहाँ जो ये स्ट्रेट है इसे कहते हैं बाबल मंदेब, बाबल मंदेब, ठीक।
Yemen, Oman, Saudi Arabia, Bab el Mandeb, Red Sea, Gulf of Suez, Gulf of Aqaba. Clear है? ठीक है। अभी हम बस एशिया की साइड चलें, ठीक है, इतना पता है काफ़ी। तो अब हम दोबारा एक बार ना देख लेते हैं कौन कौन सा एरिया कहाँ पर है। ये है ओमान, ठीक है, यहीं पर आपका द्वकम पोर्ट है जो इंडिया जिसके ऊपर काम कर रहा है। यहाँ आपका कौन सा शहर है? यमन। यमन में कौन ऑपरेट कर रहे हैं? हाउतीज, ठीक है। यह है सऊदी अरेबिया। सऊदी अरेबिया के ठीक ऊपर अगर आप जाओ तो यहाँ आपका पड़ता है इसराइल, ठीक। इधर अगर आप आ जाओ तो ये है ईरान, ठीक, ये है इराक, ठीक, ये जो हिस्सा है ये है जॉर्डन। जॉर्डन के ऊपर यहाँ पर आपका सीरिया, ठीक, Jordan, Syria, Iraq, Iran, Saudi Arabia, Yemen, Oman, UAE, ठीक है, कतर, बहरीन, कुवैत, सॉरी ये आपको पता है। ये रेड सी है पूरा का पूरा। ये कौन सा इलाका है? ये है बाब अल मंदेब, ये है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज, ये है पर्शियन गल्फ, ठीक। यहीं से अगर आप एंटर आते हो ये है गल्फ ऑफ स्वेज, यहाँ जो हल्का वाइट सा देख रहे हो गल्फ ऑफ अकाबा। तो आपको ऐसे मैप में जब आप आइडेंटिफाई कर लोगे ना चीज़ों को तो आपकी चीज़ें आसान हो जाएंगी फिर, ठीक है। तो मैं एक बार इसको क्लियर कर लेता हूँ। तो यहाँ अगर आप देखो तो ये सारे रीजन्स मैं आपको बता रहा हूँ कहाँ, तो हाउतीज़ कहाँ पर है, ठीक है, और आपके हिजबुल्लाह कहाँ पर है, ठीक, सिनाई पेनिनसुला कहाँ पर है, प्लस गोलन हाइट कहाँ पर है, ठीक, गाज़ा कहाँ पर है, रेड सी कहाँ पर है, गल्फ ऑफ अकाबा कहाँ पर है, बाबल मंदेब कहाँ पर है, पर्शियन गल्फ कहाँ पर है, ये सब आपको पता होना चाहिए। हौती रिबल्स यहाँ यमन में बैठे हुए हैं, यहाँ हमले कर रहे हैं। हिजबुल्लाह ऊपर आपका लेबनान में है, इसराइल के ठीक ऊपर, ठीक है, यहाँ पर। गोलन हाइट्स ये सीरिया का हिस्सा जो इसराइल ने कब्जा करके रखा हुआ है। गाज़ा पैलेस्टाइन के पास इस मैप पे दिखने रहा, हम देखेंगे ये रेड सी है, ये आपका पर्शियन गल्फ है। यहाँ पर ये जो रिश्ता है ये है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज, ये है बाबल मंदेब, यहाँ पर हौतीज बैठे हुए हैं। ये सोमालिया है, ठीक है, ये असल में कहते हैं Horn of Africa. Horn of Africa की कंट्रीज को कहते हैं सीड कंट्रीज। चार देश हैं, सोमालिया, इरिशिया, इथोपिया और जिबूटी। ये चार countries Horn of African countries कहलाती हैं, जहाँ बहुत सारी चोरी चकारी और ये लूटपाट यहाँ पे मचती है। तो ये सीड आइलैंड्स हैं, ये हम समझ गए। तो यहाँ आपको समझ आ रहा है कहाँ पे कौन सी कंट्री है। वेस्ट एशिया की आपको पता लग गया है, हाउती, हिजबुल्लाह, सेनाई, गोलन कहाँ कहाँ पर क्या है ये पता लग गया। इस्फहान कहाँ पर है, ठीक है, सिस्टन बलूचिस्तान कहाँ पर है, दोकम पोर्ट कहाँ पर है, ये सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई। यही एक रेलेवेंट एस्पेक्ट है जो आपको पता यहाँ पर होना चाहिए, ठीक। अब जो रेड सी है यहाँ पर लगातार हमले कर रहे हैं कौन? हौतीज। इसी की वजह से यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा विवाद की स्थिति बनी हुई है। आप समझ गए। अब आते हैं एक और कॉन्फ्लिक्ट के ऊपर, जैसे मैंने बताया यहाँ पर ये देश है कौन सा जो जोड़ता है इसको, ये है तुर्की है, ठीक है। कैस्पियन सी की कंट्रीज क्या है? तारिक, पांच कंट्रीज, ठीक। आरएलसी की कंट्रीज कितनी है? यूके दो, ठीक। ये भी याद रख, याद करा लिया आपको मैंने। अब आते हैं एक और कॉन्फ्लिक्ट जहां पर है अजरबैजान और इनका विवाद आर्मीनिया के साथ, जहां पर बात आती है किस चीज़ की, तो बात आती है कॉन्क्लेव्स की और विवाद की। देखिए असल में ना कुछ इस तरह से दिखता है जो आपका पूरा इलाका है कॉकस का। देखिए अगर आपको ना यूरोप पता करना हो यूरोप कहाँ से कहाँ तक है, तो यूरोप और एशिया की बाउंड्री कैसे डिसाइड होती है? उरल से लेके कॉकस तक का जो भी रीजन है उसे आप यूरोप कहते हैं। उरल माउंटेन से लेकर कॉकस माउंटेन्स का रीजन, कॉकस माउंटेन्स के पास ही आपके ये हिस्से आते हैं जिनकी हम बात कर रहे हैं, यानी अजरबैजान और आर्मेनिया। तो देखिए असल में यहाँ तीन देश हैं इस हिस्से में, ऊपर रशिया है, यहाँ जॉर्जिया है, आर्मेनिया, अजरबैजान। अजरबैजान की सीमा लगती है यहाँ पर आपका आ गया कैस्पियन सी। तो अजरबैजान और आर्मेनिया के बीच में बाउंड्रीज कुछ ऐसी हैं जहाँ इनक्लेव्स बने हुए हैं। तो ये आर्मेनिया है, आर्मेनिया के अंदर ही, ठीक है, आर्मेनिया के अंदर ही यहाँ पर एक जगह है नक्चिवान। ये नक्चिवान असल में आपको दिख रहा होगा कि आर्मेनिया के अंदर ही है, पर ये असल में अजरबैजान का हिस्सा है, ठीक। और अजरबैजान के अंदर ये हिस्सा जो आपको दिख रहा है ये है नगार्नो काराबाग। ये आर्मेनिया का था क्योंकि यहाँ पर आर्मेनियन क्रिश्चियंस रहा करते थे। तो ये जो कॉन्फ्लिक्ट है ना, ये समझना बड़ा ज़रूरी है कि नक्चीवन किसका हिस्सा है, तो अजरबैजान का, ठीक है। नगार्नो काराबाग पहले किसका हुआ करता था? आर्मेनिया का। अब इसके ऊपर हमला करके इसको जीत लिया किसने? अजरबैजान ने। तो यहाँ कुछ चीज़ें न्यूज़ में ध्यान रखिए क्या, देखिए अगर आपको आर्मेनिया से ना, आर्मेनिया से नगार्नो काराबाग में घुसना होता तो यहाँ पर एक कॉरिडोर था, एक रास्ता था जिसके थ्रू आप पहले आर्मेनिया से जाते, अजरबैजान में एंटर करते, फिर वो रास्ता पकड़ के आप पहुँचते कहाँ, तो नगार्नो काराबाग में। उसका नाम था लाचिन कॉरिडोर, ठीक। उसी प्रकार से आर्मेनिया के अंदर एक कॉरिडोर है जिसमें पहुंचने के लिए आपको अजरबैजान को एक रूट चाहिए ताकि वो आर्मेनिया से होते हुए घुस पाए अपने हिस्से में नविचा नविचा नक्चीवान जो उनका रीजन है वहां पहुंचने के लिए। तो उसके लिए जो उनको रूट चाहिए उसका नाम है मग, मगरी कॉरिडोर। तो मगरी कॉरिडोर, लाचिन कॉरिडोर, लाचिन कॉरिडोर जोड़ता है आर्मेनिया को नगार्नो काराबाग से, मेगरी कॉरिडोर कॉरिडोर जोड़ता है अजरबैजान को नख्चिवान से, तो कहाँ पर क्या है ये आपको पता होना चाहिए। फिर अब स्टीफन कॉट और अगदम रोड, ये भी न्यूज़ में। अगदम रोड वो हिस्सा है जिसके थ्रू जो अजरबैजान है वो नगार्नो काराबाख में अपना सप्लाई पहुंचाता है। तो Aghdam road, Lachin corridor, Meghri corridor, Navichan, ये कहाँ पर ये पता होना चाहिए। ऊपर आपका आता है इसके बगल में पड़ोसी इनका जॉर्जिया, और ऊपर आपका है पूरा का पूरा रशिया। इधर तो रशिया रशिया ही आ गया। अब इसको एक मैप के थ्रू देखते हैं। अब देखिए ये पूरा रशिया आ गया, यहाँ आपका जॉर्जिया है, ये अर्मीनिया है, अर्मीनिया के ठीक नीचे, अर्मीनिया के अंदर का हिस्सा यहाँ नक्चिवन है, नक्शिवन या नक्शिवन इसे कह सकते हैं, ये हिस्सा है अजरबैजान का। तो यहाँ पहुँचने के लिए जो कॉरिडोर है उसका क्या नाम है, महरीब कॉरिडोर जो यहाँ से आता है, और यहाँ तक पहुँचने के लिए यहाँ एक रोड है, इसका नाम है लाचिन कॉरिडोर। ठीक, तो ये आपको पता होना चाहिए। ये देखिए ये अजरबैजान का शहर है बाकू, यहीं आपकी फिर आपका INSTC corridor, international north south transport corridor यहाँ से जा रहा है, जिसका पार्ट इंडिया भी है, ईरान भी है, अजरबैजान भी है। तो ये जोड़ता है इन सभी इलाकों को। तो ये हमने देख लिया मेनली जो हिस्से हैं आपके कॉकस वाले, यहाँ जो न्यूज़ बना रही है, ठीक है, वो समझ आ गया आपको। ठीक, अब ज़रा इससे आगे बढ़ते हैं और थोड़ा आगे चलते हैं और एक और देश की बात करते हैं जो सेंट्रल एशिया की कंट्रीज़ हैं उनकी। तो ये कंट्रीज़ असल में कैस्पियन सी एक तरफ इनके हैं, दूसरी तरफ चाइना है, ऊपर रशिया इनके बीच में फंसे हुए हैं। कितने देश हैं ये? तो ये भी आपको पांच कंट्रीज़ हैं, ठीक है, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान और तुर्कमेनिस्तान। तो ये पांच कंट्रीज़ हैं। यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट है आपके लिए वो है पहले ताजिकिस्तान, जहाँ पर इंडिया के दो बेसेस हैं, एक है फारखोर और एक है आईनी। ये इंडिया के दो मिलिट्री एयरफोर्स के एयर बेसेस हैं। एयर बेसेस इंडिया के कहाँ पर है? इकलौते इंडिया से बाहर कहीं है तो इंडिया के ताजिकिस्तान में है। फारखोर और आईनी दो हैं। उसके बाद आते हैं किर्गिस्तान। किर्गिस्तान और इन सब के साथ मिलकर इंडिया पार्ट है किसका? तो शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का, ठीक। फिर यह है अरल सी, यह है कैस्पियन सी। इंडिया ने तुर्कमेनिस्तान के साथ तापी गैस पाइपलाइन की बात करी थी, तुर्कमेनिस्तान, पाक, Afghanistan, Pakistan, India gas pipeline, ठीक। फारखोर आईनी पता ही आपको क्या है, एयर बेसिस इंडिया के कहाँ पे, ताजिकिस्तान में। एस सी और तापी आपको यहाँ से इस हिसाब से पता लग ही रहा है। तो सेंट्रल एशिया में बहुत रेलेवेंट ये चीज़ें हैं जो हमें पता होनी चाहिए कहाँ पर क्या लोकेटेड है। अब उज़्बेकिस्तान में यहाँ पर एक और जगह है जिसका नाम है करपलस्तान। तो करपकलस्तान जो है उज़्बेकिस्तान में लगातार डिमांड कर रहा था अपनी आज़ादी की, तो ये देश भी रेलेवेंट है काफ़ी ज़्यादा, हमें पता होना चाहिए। आपको पता कैसे चलेगा कहाँ पर कौन है? इंडिया से ठीक ऊपर ताजिकिस्तान, उसके ऊपर किर्गिस्तान, एक तरफ Uzbekistan, Turkmenistan, Kazakhstan. Caspian sea के ईरान के ठीक ऊपर तुर्कमेनिस्तान है, उसके ऊपर उज़्बेकिस्तान है, फिर कजाकिस्तान है। आप इसको ऐसे याद कर सकते हो। अब ये जब आपने कर दिया तो अब एक और कॉन्फ्लिक्ट जोन है। अब यहाँ देखिए, यहाँ अजरबैजान है, इसके बाद अर्मेनिया होगा, नगार्नो काराबाख, लाचिन काराबाख कॉरिडोर, तो कौन कौन से एरियाज है वहाँ से आपको पता लग गए। अब एक जो वेस्ट एशिया का सबसे बड़ा कॉन्फ्लिक्ट जोन है वो तो हमने ढंग से किया नहीं है, तो वहाँ हमें देखना पड़ेगा क्या कहानी है, वो है इसराइल की। तो देखिए इसराइल में ना पहले तो कुछ एयर बेसेस न्यूज़ में थे, जैसे नेवातिम एयरबेस, रामोन एयरबेस, यहाँ से अटैक किया गया था ईरान के ऊपर, ठीक है। और इनका एक माउंट हॉर्मन एयरबेस है जो गोलन हाइट्स में। गोलन हाइट्स किसका है असल में? ये पार्ट असल में सीरिया का है, लेकिन कब्जा किसने कर रखा है इसके ऊपर? इसराइल ने। अब देखो जो इसराइल है असल में दिखता कैसा है, ये गोलन हाइट्स है, यहाँ पर है सिनाई पेनिनसुला, जो 1967 के वॉर के बाद इन्होंने सिनाई पेनिनसुला, पूरा वेस्ट बैंक, गोलन हाइट्स सब पे कब्जा कर लिया था। तो बाद में जब इसराइल इजिप्ट के साथ इनके संबंध नॉर्मलाइज हुए तो इन्होंने इनको सिनाई पेनिनसुला वापस कर दिया था। तो अभी जब आप देखो इसराइल को और इस पूरी ज्योग्राफी को, तो यहाँ है गाज़ा स्ट्रिप, ठीक है, गाज़ा। गाज़ा में जो ग्रुप एक्टिव है उसका नाम है हमास, ठीक। वेस्ट बैंक में जो ग्रुप एक्टिव है उसका नाम है फाता, जो यहाँ पर एक तरह से चुनी हुई सरकार लेके आते हैं। हमास का तो कब्जा है गाज़ा के ऊपर। पहले ये भी इलेक्शन लड़े थे एक बार, ये जीत गए, फाता ने मानने से इनकार कर दिया, तो फिर उन्होंने इस एरिया के ऊपर कब्जा ही कर लिया। यहाँ है गाज़ा, यहाँ है वेस्ट बैंक। अब देखो ये एक चीज़ थोड़ी समझ लो, गाज़ा, वेस्ट बैंक, यहाँ पर जेरूसलम है। वेस्ट बैंक की अभी राजधानी कहाँ पर है? तो है रमल्ला, ठीक। और इसराइल की राजधानी कहाँ पर है? तल अवीव। यहाँ पर एक पोर्ट सिटी है हाइफा, जिसको अदानी ग्रुप को जिसका डेवलपमेंट का काम भी मिला हुआ है, और इंडिया जो India Middle East Europe economic corridor बना रहा था उसके लिए एक इंपॉर्टेंट लोकेशन ये भी थी। अब देखो अभी रिसेंटली जो न्यूज़ में है ये है कि भाई यहाँ से कुछ लोग एंटर हुए और इसराइल से कुछ लोगों को अगवा करके ले गए। उसके बाद इसराइल ने लगातार यहाँ हमले करने स्टार्ट कर, जिससे जो स्थिति अभी है वो हमें देखने को मिल रही है। तो यहाँ कुछ चीज़ें हमें समझनी पड़ेंगी। पहले ये गाज़ा स्ट्रिप है, एक तरफ मेडिटेरेनियन सी है, लेकिन इनका जितना भी रूट है वो सारा रूट बंद हो रखा है, क्योंकि यहाँ पर इसराइली नेवी खड़ी रहती है जो यहाँ से किसी की भी एंट्री नहीं करने देती। तो बेचारों को या तो यहाँ से एंट्री कर सकते हैं वो, तो यहाँ पर एक इनकी एंट्री पॉइंट है जिसका नाम है, काफ़ी न्यूज़ में था, राफा क्रॉसिंग। राफा, यहाँ आपको दिख भी रहा होगा, ये रहा राफा क्रॉसिंग। ये असल में इजिप्ट बंद करके रखता है इसराइल के डर से। तो रिसेंटली इन्होंने बोला था भाई खोल देंगे कुछ टाइम के लिए। गाज़ा सिटी यहाँ बिल्कुल इधर है, ये गाज़ा सिटी, यहाँ पर है खान यूनिस। ये चीज़ें न्यूज़ में थी, Khan Younis, Erez crossing. Erez crossing वो क्रॉसिंग है गाज़ा की जिसका रास्ता खुलता है इसराइल से। राफा क्रॉसिंग का रास्ता खुलता है कहाँ से? इजिप्ट से। लेकिन इसको अक्सर इसराइल बंद करके रखता है, तो इसलिए कहा जाता है कि ये पूरा का पूरा इलाका इट्स एन ओपन प्रिजन, क्योंकि आप कहीं आ नहीं सकते, कहीं जा नहीं सकते। तो उन्होंने अटैक कैसे किया था? यहाँ से बहुत सारी टनल्स बना के इसमें एंटर किए थे, तभी उन्होंने उनके ऊपर हमला करना स्टार्ट किया था। तो कहाँ लोकेटेड है पहली बात ये समझ लो, गाज़ा मेडिटेरेनियन के साइड में है, हमास का कब्जा है। यहाँ जो इंपॉर्टेंट चीज़ है गाज़ा सिटी, खान यूनिस पूछा जाए आपसे, एरेज क्रॉसिंग पूछी जाए कहाँ पर है, राफा क्रॉसिंग पूछी जाए कहाँ पर है, Nevatim airbase, Ramon airbase, Mount Hermon airbase कहाँ पर है, तो वो इसराइल में है। यहीं पर इनका नागेव डेजर्ट भी है, नेगेव डेजर्ट, नेगेव डेजर्ट। और यहाँ आपको वाटर बॉडी एक एंटर करती हुई दिख रही है, यही असल में है गल्फ ऑफ अकाबा, ठीक, ये यहाँ से आपको आइडिया लग गया भाई इसराइल की इंपॉर्टेंट जगह यहाँ पर है। अब देखिए ये जब आप पढ़ रहे हैं ना, तो यहाँ पर आपके मेडिटेरेनियन सी के आसपास दो वाटर बॉडीज़ हैं। ये कौन सी है? ये है डेड सी, ठीक है, और यहाँ है ऊपर सी ऑफ गैलीली। अब अगर दोबारा देखें इस हिस्से में तो ये हिस्सा आपका लेवांट कहलाता है, ठीक है। इसमें सीरिया, लेबनान, इसराइल और आपका जॉर्डन और यहाँ साइप्रस आता है, ठीक है। ऊपर टर्की है, टर्की जिसे हम कहते हैं। तो ये वो हिस्से हैं मेजरली जो हमने डिस्कस किए कि भाई कहाँ पे क्या देश लोकेटेड है टिल वेस्ट एशिया। अगला जो हिस्सा हम डिस्कस करेंगे वो है अफ्रीका का, जो बहुत रेलेवेंट है, तो बड़ा आराम से करते हैं इसको। अब अफ्रीका की बात करते हैं। देखिए नॉर्मली ना अफ्रीका कॉन्टिनेंट कुछ इस तरह देख, यहाँ कुछ इंपॉर्टेंट वाटर बॉडीज़ भी बहती हैं। तो अगर मैं पहले पहले आपसे पूछूं कि कौन कौन सी इंपॉर्टेंट वाटर बॉडीज़ हैं, रेड सी के आसपास कौन कौन सी कंट्रीज लगती है, तो कैसे डिफाइन करोगे? अब यहाँ देखिए हमने मैप हमने किया है कि कंट्री को, अब देखते हैं कितना आपको याद है। रेड सी है, ये कौन सा देश है? यमन, सऊदी अरेबिया, सोमालिया, ठीक है, जिबूटी, ठीक। मुझे बताइए ये कौन सा देश है? इजिप्ट। अब मुझे बताइए ये कौन सी कंट्री है? जब इतना कर ही लिया, मुझे बताइए इजिप्ट के नीचे ये कौन सा देश है जो बहुत ज़्यादा न्यूज़ में भी था लगातार और हमारे लिए बहुत ज़्यादा रेलेवेंट भी है। यहाँ एक लैंडलॉक कंट्री है, इट इज़ इथियोपिया। अब देखिए यहाँ इस कंट्री को ना पहचानने का आसान तरीका अगर आपको नहीं पता तो बता दूँ। देखिए यहाँ पर डॉट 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 बने हुए हैं, तो डॉट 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 मतलब इसके नीचे एक और कंट्री है। तो मैं ये है साउथ सूडान, ठीक, और ये कंट्री है Sudan, Sudan, South Sudan, Djibouti, Ethiopia, Somalia, Egypt. तो अगर मैं आपसे पूछूं रेड सी के आसपास कौन कौन सी कंट्री है, तो आप इमेजिन करो कि रेड सी बह रहा है। सबसे पहले आपको मिलेगा सींग, यानी आप शुरू करो तो आपको सोमालिया से अगर हम स्टार्ट करें, या नीचे देखो तो सोमालिया, जिबूटी, जिबूटी के ऊपर सूडान, सूडान के ऊपर इजिप्ट मिल गया यहाँ पर हमें, ठीक है। और अगर दूसरी साइड देखें तो आपको दिखेगा सिंपल एशिया की साइड से सऊदी अरेबिया, यमन, यहाँ तो सिंपल है। अब सऊदी अरेबिया से ऊपर अगर मैं ऊपर की तरफ जाऊँ तो रेड सी के बाहर के हिस्से में आ जाता हूँ। रेड सी के ऊपर मैं जाऊँ तो सऊदी अरब से ऊपर मुझे क्या मिलेगा? जॉर्डन। जॉर्डन से साइड में क्या मिलेगा? इसराइल। इसराइल के ऊपर क्या है? लेबनान। इसराइल के एक साइड ऊपर लेबनान है, एक साइड क्या है इसके? सीरिया। सीरिया के इधर क्या है? इराक। इराक के बाद क्या है? ईरान। ईरान के बाद पाकिस्तान, पाकिस्तान के बाद इंडिया। तो हमें इस तरह से जो बाउंड्री याद होगी। रेड सी के आसपास कौन सी कंट्री है मुझे यहाँ से पूछ दो अगर मैं आपसे कि भाई क्या तुर्की है रेड सी से लगती है बाउंड्री, क्या इसराइल की बाउंड्री रेड सी से लगती है, तो नहीं, इसराइल की बाउंड्री गल्फ ऑफ अकाबा से लगती है, ठीक है। तो इस तरह से हमने देख लिया भाई कौन कौन सी कंट्री कहाँ पर सिचुएटेड है। लेकिन इसी प्रकार से हमें ये भी जरूरी है जानना कि अफ्रीका में मेजरली कंट्रीज है कौन कौन सी। तो अफ्रीका में ना जो ऊपर ना सबसे पहले देखो यहाँ जो क्लाइमेट है, क्लाइमेट के हिसाब से अफ्रीका को बांटा जाता है, क्लाइमेटिक डिवीजन।
तो अगर मैं डिवीजन की बात करूँ, there is climate division over Africa. जैसे आपको पता है, ज्योग्राफी में पता होगा, कहीं भी अगर आ, समुद्री इलाका है तो वहाँ का टेम्परेचर काफ़ी मॉडरेट रहता है। तो एक मेडिटेरेनियन इलाका है सबसे ऊपर, जहाँ का क्लाइमेट मेडिटेरेनियन सा रहता है, ऊपरी हिस्सा मोरक्को का, कुछ कुछ ट्यूनीशिया का हिस्सा इधर रहता है। उसके बाद आता है सहारा डेजर्ट, फिर आपका तीसरा आता है सहेल का रीजन, यानी जो एक ट्रांजिशन जोन है सहारा और आपके जो सहेल के नीचे, यानी ये जो अफ्रीका का यहाँ का रीजन है, यहाँ सवाना के जो इलाके हैं इनके बीच का रीजन। तो क्लाइमेटिक डिवीजन आप देखो अफ्रीका का कुछ इस तरह है, मेडिटेरेनियन, सहारा, सहेल और सवाना। इसको मैप के थ्रू समझ, ये मोरक्को, ट्यूनीशिया, अल्जीरिया का, लीबिया का कुछ हिस्सा जो है, ये ऊपर वाला जो है ये है मेडिटेरेनियन, ठीक है। यहाँ सहारा डेजर्ट है, फिर ये सहेल है और नीचे वाला हिस्सा आपका जहाँ सवाना के एरियाज है। तो अब इनके मैप को कैसे याद करें, ये सवाल आना चाहिए कि कंट्रीज कैसे पता होंगी हमें। तो सबसे पहले हम वो हिस्सा पकड़ेंगे जो हमें पता है, यानी रेड सी। अब ये सींग जो है हमें पता है कि भाई ये सींग जो है ये क्या है, तो ये सोमालिया है, ठीक है, सोमालिया है। ये ऊपर वाला जिबूटी है, ये सूडान है, ये इजिप्ट है। यहाँ तक तो क्लियर है। अब यहाँ आ जाओ तो यहाँ कौन सी कंट्री होगी, मोरक्को, ठीक। इजिप्ट के बाद कौन सी कंट्री आती है, अगेन एक ऐसी कंट्री जहाँ बहुत विवाद होते हैं, यानी लीबिया। तो इजिप्ट के बाद लीबिया आती है। इजिप्ट और लीबिया के बाद यहाँ एक बड़ी सी कंट्री है विच इज़ अल्जीरिया, ठीक है। और यहाँ छोटी सी कंट्री इट इज़ ट्यूनीशिया. अगेन यहाँ भी बहुत सारे विवाद होते हैं। तो हमें ये बहुत आसान है याद करना, क्योंकि हमें पता है कि भाई चलो यहाँ सूडान है, यहाँ जिबूटी है, तो यहाँ हमें पता है इजिप्ट, तो हमें पता है इजिप्ट के बाद लीबिया, लीबिया के बाद अल्जीरिया, अल्जीरिया के बाद मोरक्को। तो ये हमें यहाँ से इस तरह से पता लग जाता है, अच्छा ये हिस्से में कौन कौन सी कंट्रीज हैं, चलो इस तरह से हमने इसको याद कर लिया। लेकिन इज़ इट इनफ कि आपको बाकी चीज़ें पता होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए, वो भी पता होनी चाहिए। तो एक कंट्री और आती है, अगर मैं उसकी बात करूँ तो मॉरिशाना उसका नाम है, मुझे आपको बताइए वो कहाँ पर है। तो मैं एक बार इसको मिटाता हूँ ताकि आपको, अब मिटा दिया मैंने तो आपको खुद से थोड़ा समझने में आसानी होगी। हमें पता है सोमालिया क्या सींग वाली कंट्री, रेफरेंस पॉइंट हमारा। अब सबसे ऊपर पहले बताओ ये कौन सी कंट्री है, तो ये है मोरक्को। मोरक्को को याद करने का सिंपल तरीका ये है कि अगर आपको यूरोप के अंदर एंटर करना है, मेडिटेरेनियन सी के अंदर एंटर करना है, तो आपको यहाँ मिलता है स्पेन, पोर्टुगल और अफ्रीका में पहली कंट्री जो मिलती है मोरक्को मिलती है। मोरक्को के बाद एक बड़ी कंट्री है विच इज़ अल्जीरिया, यहाँ है छोटा सा ट्यूनीशिया, ये है आपका लीबिया और इजिप्ट, ठीक है। इन्हें मगरिब की कंट्री भी कहते हैं क्योंकि असल में ये मीना कंट्रीज भी कहलाती हैं, मिडिल ईस्ट और नॉर्थ अफ्रीकन कंट्रीज, क्योंकि सारे यहाँ पर अरबिक इस्लाम फॉलो किया जाता है। मोरक्को से स्टार्ट करते हैं। मोरक्को से नीचे देखो ना, एक कटी हुई सी कंट्री दिखेगी आपको, बिल्कुल छोटी सी। इसको कई जगह वेस्टर्न सहारा कहा जाता है।
ये नीचे का हिस्सा जो है इट इज़ वेस्टर्न सहारा, ठीक। अब ये इसके नीचे एक और ट्रायंगल सा बना हुआ देश है, इट इज़ मॉरिशियाना, ठीक है, मॉरिशियाना। मैं उसको मिटा देता हूँ, दिस इज़ मॉरिशियाना। हमने मॉरिशस पता है तो वहाँ मॉरिशियाना से ऐसे आ जाओ। तो देखो ये कंट्रीज ना इधर आपको करना थोड़ा सा, ऊपर वाला तो ईजी है, Morocco, Algeria, Tunisia, Libya, Egypt. यहाँ हमें पता है ये कंट्री कौन सी है, सूडान है, ठीक। अब देखो बहुत सिंपल है, सूडान के बाद एक कंट्री का नाम आता है जो याद रखना बहुत सबसे ईजी मुझे लगता है, वो है चैड। चैड एक बहुत रेलेवेंट कंट्री है हमें समझने के लिए। तो यहाँ चैड है, चैड एक डिवीजन की तरह काम करेगा भविष्य में, तो चैड याद रखो बीच में है यहाँ लीबिया के ठीक नीचे। यहाँ पर है नाइगर, ठीक है, नाइगर, यहाँ पर है नाइगर का माली, माली के साइड में माली का मॉरिशाना, मॉरिशाना के ऊपर वेस्टर्न सहारा, उसके ऊपर मोरक्को। अब देखो माली के साइड में बहुत सारी छोटी छोटी कंट्री हैं। यहाँ है सेनेगल, ठीक, सेनेगल, और सेनेगल के नीचे आपका गिनी है, सीरा लियोन है, और आपका इसी में आपका गिनी बिसाओ भी है। तो सबसे पहले आ जाओ एक बड़ी कंट्री के ऊपर, जैसे हमने देखा मॉरिशाना यहाँ पे एक बड़ी कंट्री है, मॉरिशाना के नीचे यहाँ कंट्री कौन सी है, सेनेगल। सेनेगल के ठीक नीचे यहाँ जो एक दांत सा निकला हुआ है, it is called as Guinea Bissau. और गिनी बिसाओ इसलिए भी इम्पॉर्टेंट है क्योंकि यहीं पर आपका, सॉरी ये वाला नहीं, ये जो हिस्सा आप देख रहे हो ये, this is Guinea Bissau, this is Guinea Bissau. यहाँ का सारा का सारा काजू जो है ना वो इंडिया आ जाता है। तो गिनी बिसाओ बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिए गिनी बिसाओ। तो यहाँ गिनी बिसाओ है, ये छोटा सा हिस्सा जो है गिनी बिसाओ के ठीक ऊपर अगर आप देखो तो गाम्बिया है और सेनेगल है। ये वाला पूरा सेनेगल है, ठीक, ये सेनेगल है, ये गाम्बिया है, ये आपका फिर गिनी बिसाओ है। और गिनी बिसाओ के नीचे यहाँ पर है गिनी, ऊपर गिनी बिसाओ है, नीचे गिनी है, ठीक। सॉरी, क्या इतनी चीज़ें क्लियर है? मैं मिटा के देखता हूँ, मैं आपको कितना याद है। अब बता दो इसमें गिनी बिसाओ कहाँ पर है, गिनी कहाँ पर है, चैड कहाँ पर है। सबसे इजी मैंने कहा था पहचानना है सोमालिया। सोमालिया के पास के ऊपर जाओगे तो यहाँ जिबूटी है, जिबूटी के पास क्या है यहाँ सूडान, ठीक है। यहाँ है चैड, चैड भाई साहब के बाद कौन सी कंट्री आती है, नाइगर, नाइगर के बाद नाइगर का माली, माली के बाद माली का मॉरिशाना, मॉरिशाना के ठीक नीचे है सेनेगल, ठीक है। सेनेगल के अंदर ही आता है आपका गाम्बिया, गाम्बिया के बाद यहाँ जो हिस्सा ना ये है, ये है गिनी बिसाओ, ये है गिनी बिसाओ जिसने अपना काजू सारा का सारा भारत एक्सपोर्ट कर दिया। गिनी बिसाओ के बाद आएगा गिनी, ये है गिनी। गिनी के बाद एक कंट्री आती है सीरा लियोन, सीरा लियोन, सनी देओल से आप इसको याद रख सकते हो। फिर आती है लाइबेरिया। बिल्कुल लाइबेरिया एक ऐसी कंट्री है जिसका झंडा बिल्कुल अमेरिका की तरह दिखता है। असल में जो अमेरिका के ब्लैक्स थे, जिनको पहले दास यानी स्लेव बनाया गया था, वो वापस उनको भेजा गया था, उनका एक देश बना कि भाई जाओ आपका अलग देश बना दिया जहाँ पे आप बिल्कुल स्लेव से मुक्ति रहोगे, कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन हुआ ये कि जो लोग वहाँ आए, जिन स्लेव्स को वहाँ भेजा गया कि आप यहाँ सेटल हो जाओ, उन्होंने यहाँ अपने गुलाम बनाने खड़े कर दिए। तो ये दुखदाई कहानी है, लेकिन ये लाइबेरिया की कहानी है। तो अफ्रीका कॉन्टिनेंट बिल्कुल कट पे जो कंट्री वो लाइबेरिया लाइबेरिया है। लाइबेरिया के ऊपर सीरा लियोन, सीरा सीरा लियोन के ऊपर आपका गिनी, गिनी के ऊपर गिनी बिसाओ, काजू वाला गिनी बिसाओ, गिनी बिसाओ के ऊपर गाम्बिया, सेनेगल, मॉरिशियाना, माली, ठीक है, मोरक्को। ये कौन सी कंट्री है? ऊपर मोरक्को है, ये कौन सी कंट्री है? वेस्टर्न सहारा, ठीक। ये कौन सी कंट्री है? अल्जीरिया, लीबिया, इजिप्ट। तो आई होप ये चीज़ें तो याद रहेंगी आपको। अभी हमने कहा था कि ये कंट्रीज़ को हमने कर लिया लाइबेरिया तक। लाइबेरिया बिल्कुल लटकी हुई कंट्री है, लाइबेरिया है। लाइबेरिया के बाद वो कंट्री आती है जो बहुत क्रिकेट विकेट में बहुत होशियार है, घाना। तो घाना असल में यहाँ है घाना। घाना के पास एक और कंट्री है which is your Cote d'Ivoire, ये भी काफ़ी न्यूज़ में रहती है। तो घाना, घाना के साइड में आपके फिर टोगो है और नाइजीरिया है। तो ये कंट्री याद रखियो, ये एक नाइजीरिया कंट्री है। नाइजीरिया के साथ इंडिया बहुत सारा व्यापार भी कर रहा है, ठीक। यहाँ आपका आता है फिर कैमरून, ठीक है, जेम्स कैमरून की बात कर सकते हो, अवतार फिल्म बनाई जेम्स कैमरून ने। यह हमारा चैड है, चैड के नीचे कंट्री है सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक, CR के नीचे है D D R C, Democratic Republic of Congo, Congo के नीचे आपको मिलती है जाम्बिया, जाम्बिया के नीचे आता है यहाँ पे जिम्बाब्वे, क्रिकेट भी खेलती थी ये कंट्री। ये कंट्री है बॉट्सवाना, बॉट्सवाना के नीचे आपका साउथ अफ्रीका। अब यहाँ एक बड़ी कंट्री है जो आपको याद होनी चाहिए, वो है युगांडा। लेकिन युगांडा याद करने की तकनीक ये है, Sudan, South Sudan, South Sudan के बाद के नीचे जो कंट्री आती है दैट इज़ योर युगांडा. यहाँ आपको लेक विक्टोरिया दिख रही है, white sea body, this is, ये सब युगांडा से बह के निकलती है, दिस इज़ युगांडा. युगांडा के नीचे आ जाओ तो यहाँ है तंजानिया, तंजानिया के नीचे मालावी, मालावी यहाँ पर आ गया आपका, ये आपका आ गया मोजाम्बिक, ये मेडागास्कर, तो और ये आपका एंगोला, एंगोला के नीचे नामीबिया, ठीक, नामीबिया के साइड में बॉट्सवाना। अब देखो हर कंट्री याद करना संभव नहीं है, इंपॉर्टेंट कंट्री कौन कौन सी है ये हमें पता नहीं है, सीधी सीधी बात बता रहा हूँ। तो आप हमेशा एक रेफरेंस पॉइंट पकड़ो जब भी आप अफ्रीका को देख रहे हो, ठीक है। मैं एक और मैप पे लेके चलता हूँ। यहाँ मैप पे आप देखो ना तो बहुत सिंपल है आपके लिए, पहले पहचाना मेडिटेरेनियन वाली कंट्री, ये आपको पता है सोमालिया है, मैंने बोला था चैड याद रखो। ये कौन सी कंट्री है? This is Sudan, this is South Sudan. अब सूडान के साइड में यहाँ पर चैड है, चैड के बहुत चैड के नीचे है आपका सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक सी ए आर, ठीक है। अब सी ए आर के नीचे कौन सी कंट्रीज है मुझे बताइए। हमने देखा था एक वाइट बॉडी वाली कंट्री, ये क्या है? युगांडा, ठीक है। सिंपल सिंपल चीज़ें देखो, जो आपका कंट्री है उसको डिफाइन करना सीखो कि भाई कहाँ से मैं पहचानूँ कंट्री को। इथोपिया से पहचानना आसान है। ये कौन सी कंट्री है बड़ी सी? ये है D R C, Republic Democratic Republic of Congo, ठीक। यहाँ है तंजानिया, ठीक है। अब ये जो कंट्री है ये है कीनिया, ये आपकी युगांडा। तो वाइट बॉडी, सॉरी अगेन, जो वाटर बॉडी है ये तीन देशों में मिलके बनती है। एक आपका तंजानिया, तंजानिया, एक आपका कीनिया, ठीक है। तो देखो ये सोमालिया के जस्ट नीचे आती है कीनिया, ठीक है, कीनिया, ये कंट्री है तंजानिया, और यहाँ है Uganda. Uganda is a land lock country sort of, ठीक है। तो युगांडा से ही आपकी ना नाइल रिवर निकलती है, ये ऐसे जाती है, ये ऐसे ऐसे करके यहाँ पहुँच जाती है, रिवर नीचे से ऊपर की तरफ जाती है। एक आपकी ब्लू वाइट ब्लू जो आपकी वाइट नाइल है, यहाँ से ब्लू नाइल दोनों निकलती है और ये ऊपर की तरफ जाती है। तो जो आप क्रिकेट खेलने वाली कंट्री से पहचान लो, सबसे ईजी रहता है। मुझे याद है यहाँ पर नामीबिया इंडिया के साथ क्रिकेट खेलती थी, यहाँ पर नामीबिया है। जिम्बाब्वे याद करो इस तरह कहाँ पर है, साउथ अफ्रीका के ठीक ऊपर यहाँ पर जिम्बाब्वे है, ये साउथ अफ्रीका है, ये बॉट्सवाना है। यहाँ जो कंट्री है ये आपकी आगे मोज़म्बिक, काफ़ी सिंपल है इसको याद करना। ये आपका मेडागास्कर, कीनिया पता ही है, युगांडा पता ही है, ये सूडान पता ही है हमें, ये साउथ सूडान हो गया, सी ए आर हो गया, चैड हो गया, ठीक है, ये डी आर सी है, अंगोला। अब जिम्बाब्वे के ऊपर जाम्बिया है। तो इस तरह से आप देशों को याद करोगे तो आपके लिए कंपैरेटिवली चीज़ें पढ़ना समझना अफ्रीका को आसान हो जाएगा। एक रेफरेंस पॉइंट उठाओ, उसके हिसाब से याद करो। अब अफ्रीका की इंपॉर्टेंट चीज़ें क्या क्या हैं पहले वो जानते हैं। सहेल का रीजन क्या है ये आपको पता है, सहेल की कंट्रीज़ कौन कौन सी हैं। तो मैं अगर आपको लेके चलूँ तो ये जो हिस्सा है आपका मॉरिशियाना से लेके इरिशिया तक, मॉरिशियाना के इरिशिया यह है सहेल रीजन। तो इट्स ए ट्रैपिक जिस क्लाइमेटिक जोन है, ठीक। तो अगर मैं आपसे पूछूँ सहेल में कौन सी कंट्रीज़ हैं तो आप स्टार्ट करोगे Burkina Faso, Cameroon, Chad, Gambia, Guinea, Mauritania, Mali, Niger, Nigeria, Senegal. ये ट्रांजिशन जोन है। दूसरा जो कंट्री न्यूज़ में थी वो थी तंजानिया। तंजानिया इसलिए है न्यूज़ में, तंजानिया में आईआईटी मद्रास ने अपना कैंपस स्टैब्लिश किया। अब तंजानिया कहाँ है, आईआईटी मद्रास कहाँ मिलेगा मुझे अगर एडमिशन लेना है तो? कीनिया के ठीक नीचे यहाँ पर तंजानिया है, जहाँ पर लेक विक्टोरिया की बाउंड्री भी लगती है, तो यहाँ पर आईआईटी मद्रास का कैंपस है। यूएई में किसने खोला है? आईआईटी Delhi ने, ठीक है। ये कंट्री इसलिए न्यूज़ में तंजानिया। फिर एक कंट्री है सेनेगल। सेनेगल में हाल में विवाद हुए थे, सेनेगल बिल्कुल सेनेगल का विवाद विवाद हुआ था मॉरिशाना के साथ, जहाँ पे डकार प्रोविंस भी है। तो सेनेगल मॉरिशाना के ठीक नीचे है, ये मॉरिशाना है, यहाँ पर सेनेगल है, तो यहाँ इन पे बीच में विवाद हुआ था। फिर मैंने आपको कंट्री बताई थी गिनी बिसाओ, ये ना यहाँ पर गिनी बिसाओ है, ये काजू को लेकर न्यूज़ में थी, ठीक है। गिनी बिसाओ के नीचे गिनी है। अब एक कंट्री है कॉमरोस। कॉमरोस ने, कॉमरोस में एक पोर्ट है, पोर्ट अंजुआन, वहाँ पर इंडियन नेवी पहुँची थी। तो कॉमरोस कहाँ पर है? तो कॉमरोस मेडागास्कर के ठीक ऊपर यहाँ पर कॉमरोस है, कॉमरोस, ठीक। इथोपिया में लगातार कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है। इथोपिया में असल में ढेर सारे कॉन्फ्लिक्ट है, इसको भी समझेंगे हम डिटेल में। तो इथोपिया कहाँ है? सोमालिया के साइड में यहाँ इथोपिया है। नाइजीरिया में लगातार इंडिया वहाँ से ऑयल खरीदता है, वो लगातार न्यूज़ में है और इसे जाइंट ऑफ अफ्रीका भी कहते हैं। बहुत तेज़ी से डेवलप करती हुई कंट्री है, ये रहा नाइजीरिया, ठीक है। तो इस तरह से आप कंट्रीज़ को जो जो याद करोगे तभी बेहतर हो पाएगा। फिर एक कंट्री और जो न्यूज़ में लगातार रहती है वह मोजाम्बिक, जहाँ पर इंडिया जहाँ से बहुत सारी दालें खरीदता है। ओ एन जी सी विदेश ने यहाँ पर स्टेक्स खरीदे हैं इनके गैस फील्ड में, which is Cabo Delgado gas field, Cabo Delgado gas field, Cabo Delgado gas field, it's in Mozambique, जो ओ एन जी सी ने खरीदा। फिर यहाँ से हम और बहुत सारा दाल खरीदते हैं। फिर बात आती है सूडान वगैरह में, जहाँ लगातार कॉन्फ्लिक्ट बढ़ रहे हैं खार्तूम के आसपास। अब देखो एक चीज़ है नाइल रिवर, ठीक है, जो आपकी लेक विक्टोरिया से चलती है, जो कि कहाँ है, मतलब सूडान से, युगांडा से आप कह सकते हो कि स्टार्ट हो रही है, विक्टोरिया से होकर ही ऊपर की तरफ जाती है, जो ये रास्ता है इसका। फिर इथोपिया से आपकी एक और इसका एक ट्रिब्यूटरी आके इसमें मिलती है, जहाँ पर इथोपिया में Ethiopia great Ethiopian Renaissance dam बना रहा है, जिसको लेकर विवाद है लगातार। ये विवाद है इथोपिया और इजिप्ट के बीच में, ठीक। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ से याद रखनी है। फिर मालावी की पार्लियामेंट्री डेलीगेशन इंडिया आई थी। लीबिया में तो पता ही है तबाही होती होती है। ये चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। बाकी कुछ यहाँ पर ग्रुप है जो ग्रुप बहुत इंपॉर्टेंटली बढ़ रहे हैं। ग्रुप क्यों इंपॉर्टेंटली बढ़ रहे हैं? अफ्रीका का पहले पूरे अफ्रीका खुद का एक अफ्रीकन यूनियन है जिसमें पचपन देश हैं, अफ्रीकन यूनियन। अब अफ्रीकन यूनियन ने जी ट्वेंटी को ज्वाइन किया जब इंडिया में प्रेसिडेंसी में ये शुरू हुई, तो जी ट्वेंटी का मेंबर बन गया कौन? अफ्रीकन यूनियन, पूरी की पूरी सारी कंट्रीज। लेकिन अफ्रीकन यूनियन में दो देश, दो ग्रुप्स बहुत न्यूज़ में है। एक है इकोवॉस। इकोवॉस पंद्रह मेंबर्स का एक ग्रुप है फ्रॉम वेस्टर्न अफ्रीका, इन कंट्रीज का ग्रुप है एक। तो यहाँ क्या है कहानी, तो यहाँ एक चीज़ और समझ लीजिए कि भाई अफ्रीका मैंने कर लिया, मुझे पता है इकोवॉस की पंद्रह मेंबर कंट्रीज़ हैं और इकोवॉस की कंट्रीज़ में चार कंट्रीज़ अपना खुद का एक ग्रुप बना रखा है। तो उसको समझने के लिए यहाँ थोड़ा मैप पे आ जाओ। देखो मैंने कहा था आपको कि आप चैड को अपना रेफरेंस पॉइंट लेके चलो। क्यों चैड को रेफरेंस पॉइंट लेके? क्योंकि चैड के इधर वाली कंट्रीज़ जो है ना वो सारी, वो आपका हॉर्न ऑफ अफ्रीका वाली कंट्रीज़ के आसपास पहुंच जाती हैं और इधर वाली कंट्रीज़ जो है ये सारी इकोवास वाली कंट्रीज़ बन जाती हैं, ठीक है। अब सवाल ये है कि इकोवास में कौन कौन सी कंट्री है? तो इकोवास की कंट्रीज आती हैं आपकी माली, नाइगर, बर्किनो फासो और आपकी काउंटर डिवेर, Ghana, Nigeria, Togo, Liberia, Sierra Leone. यानी आप ऊपर स्टार्ट करो तो सेनेगल में स्टार्ट करो, मॉरिटानिया के ठीक नीचे सेनेगल से लेके यहाँ आप नाइजीरिया तक आ जाओ और ऊपर आप नाइगर माली तक आ जाओ। सारी की सारी कंट्रीज इकोवास की मेंबर थी, लेकिन इकोवास ने क्या किया, बर्किनो फासो, माली, नाइगर और गिनी को, माली, नाइगर, गिनी और बर्किनो फासो, इन चारों को क्या किया, सस्पेंड कर दिया। तो इन चारों ने अपना साहिल अलायंस बना लिया है, ठीक है। तो साहिल अलायंस में कौन कौन सी कंट्री ये आपको पता होना चाहिए। इकोवास में कितनी कंट्रीज है, पंद्रह। साहिल अलायंस उन्होंने अलग एक बना लिया है चार कंट्रीज ने, ठीक है, ये भी आपको याद रखना ज़रूरी है। साहिल अलायंस में कितनी कंट्रीज है, four countries in Sahel Alliance, you have four countries. Which are those four countries? असल में फोर, फोर को तो इन्होंने पहले रस्टिकेट किया था, यानी हटाया था। तो पहले तीन कंट्रीज साथ में आई, Burkina Faso, Mali and Niger. इन्हें कहते हैं new alliance of you can say West African countries, ठीक है। तो ये सितंबर में बन के पहले आ गया था कि भाई इनको लग रहा था कि आ, हमें हटा दिया गया तो हम लोग साथ आ जाएंगे। तो इन तीन कंट्रीज ने साथ आके पहले यहाँ पे कहानी स्टार्ट कर दी। दो हज़ार तेईस में नाइजीरिया में क्राइसिस हुई थी और इकोवास ने बोला था कि हम यहाँ पर मिलिट्री लेके आ जाएंगे। तो उसके बाद इन लोगों ने अपना एक अलग ग्रुप बना लिया और कहा हम अलग हैं, मतलब Burkina Faso, sorry Burkina Faso, Mali और नाइगर ने अपना अलग बना लिया और कहा हम अपना खुद का देख लेंगे, आप बाहर रहो। तो इसी को कहते हैं चार्टर ऑफ लिप्ताको गोर्मा चार्टर, इस जो बना था ये ना, सॉरी वैसे डिटेल में मैंने अब वीडियो डाला ही है, आपने देखा ही होगा, पूरा detail video only assistant channel पे ऑलरेडी उपलब्ध है। इसके अलावा अगर आपको और भी देखनी तो वहाँ क्लासेस भी हैं, पूरी दो क्लासेस जहाँ डिटेल में इसको डिस्कस किया था मैंने। तो जिसके तहत ये साहिल अलायंस बना है ना, इसमें स्टेट कौन कौन से हैं साहिल अलायंस में, पहले तो ये याद कर लो। अभी वर्तमान में बर्किनो फासो, माली और नाइगर, यानी सॉरी बर्किनो फासो, माली और नाइगर, ये तीन देश हैं। यानी इन तीनों ने बना लिया अपना एक ट्रायंगल और कहा कि वी आर साहिल अलायंस. और जिस चार्टर के थ्रू बना ये, उस चार्टर का नाम था लिप्ताको गोर्मा, लिप्ताको गोर्मा। इसके तहत ये इन्होंने अपना साहिल अलायंस बना लिया। अब देखिए यहाँ पर कुछ कॉन्फ्लिक्ट अलग है पूरे पूरे अफ्रीका में, कॉन्फ्लिक्ट कहाँ कहाँ पर है वो भी हम डिस्कस करते हैं अभी थोड़ा सा। तो असल में जो कॉन्फ्लिक्ट है ना वो इन इलाकों में ज़्यादा है। यहाँ पर सोमालिया है और यहाँ क्या हो रहा है कि यहाँ पर डिमांड एक अलग देश की बन रही है विच इज़ सोमाली लैंड, ठीक है। एक डिमांड है सोमाली लैंड की, दूसरा यहाँ पंट लैंड की डिमांड है। ये दोनों सोमालिया में है। पंटलैंड, सोमालीलैंड, ठीक है। पंटलैंड के थ्रू इथोपिया को समुद्र का एक्सेस भी दे रहे हैं लोग, तो इसलिए यहाँ पर अलग विवाद है। तो सोमालीलैंड, पंटलैंड का विवाद यहाँ सोमालिया के आसपास है। इथोपिया के आसपास ढेर सारे विवाद हैं। यहाँ जो कंट्री है इसका नाम है इरीशिया, ठीक है। तो याद रखना इथोपिया का विवाद ढेर सारा है। यूरोपिया, इथोपिया का एक डिवाइड है यहाँ पर अफार, ठीक है, अफार, ठीक है, एक है अम्हारा, ठीक, अफार, अम्हारा, ये इनके प्रोमिनेंट कॉन्फ्लिक्ट हैं। इसके अलावा एक मेजर कॉन्फ्लिक्ट और है, वो है गुमुज कॉन्फ्लिक्ट। तो कहाँ कहाँ पर क्या कॉन्फ्लिक्ट है ये जानना बड़ा रेलेवेंट है कि इसको आप याद कैसे करोगे। तो पहले आप जाओगे हॉर्न ऑफ अफ्रीका में, कहाँ पर horn of Africa? Somalia. Somalia के पास कौन कौन से विवाद हैं? तो सोमाली लैंड का विवाद है, ठीक, पंटलैंड का विवाद है। मैं आपसे पूछूं पंटलैंड का कॉन्फ्लिक्ट कहाँ पर है, तो आपको सीधा सीधा मुझे बता देना पंटलैंड का कॉन्फ्लिक्ट कहाँ पर है, which is in, which is in where? Somalia, which is in the Horn of Africa in a way, ठीक। अगर मैं आपसे पूछूं उसके बाद पंटलैंड के बाद दूसरा विवाद कहाँ पर है, अफार ट्रायंगल का, या फिर मैं आपको पूछूं अम्हारा कॉन्फ्लिक्ट कहाँ पर है, टिग्री रीजन कहाँ पर है, तो आप मुझे क्या जवाब दोगे? तो देखिए वो सारी की सारी कहानी अभी क्लियर होंगी, वो सब का सब कहाँ है, तो वो इथोपिया में ही है। तो पहले मैं एक ब्रॉड मैप से बनाता हूँ। ये इरीशिया है, ये हिस्सा अफार का हो गया, ठीक है, यहाँ इधर है टिग्रे, टिग्रे, ये है टिग्रे, ये अफार, और ये पूरा हिस्सा अम्हारा का है, ठीक है, ठीक, अम्हारा, अफार, टिग्रे, ये तीनों कॉन्फ्लिक्ट इथोपिया, सूडान और इरीशिया के बीच में ही है, यहीं पर है सारा का सारा। मैं इसको मिटाता हूँ फिर से। तो अगर मैं आपको इथोपिया से बोलूँ कि भाई इथोपिया इरीशिया के बीच में कौन कौन सा विवाद है, तो एक तो अफार रीजन में कॉन्फ्लिक्ट है, ठीक, दूसरा अफार के नीचे अम्हारा आता है, और इसके साइड में टिग्रे रीजन है जहाँ लगातार एक तरह की सिविल वॉर से छिड़ी हुई है, विच इज़ इन इथोपिया, ठीक है। ये सारा बॉर्डर कहाँ लग रहा है? इरीशिया और सूडान के पास में। अब सूडान के पास यहाँ कौन सा इलाका था, मैंने बोला था रेफरेंस पॉइंट हमारा चैड। चैड के साथ बाउंड्री है जहाँ पर एक अलग विवाद चल रहा है, which is called as your Darfur का रीजन। दारफुर का conflict zone is between Sudan and Chad. उस उस तरफ दारफुर है, इस तरफ अम्हारा, टिग्रे, अफार और गुमुज एक और रीजन है जहाँ पर अलग कॉन्फ्लिक्ट है इसी रीजन में। तो ये सारे नाम अगर देखो तो वो कहाँ पर है? इथोपिया सूडान के बॉर्डर पर, इथोपिया इरिशिया के बॉर्डर पर, और अगर सूडान चैड के बॉर्डर पर जाओ तो वहाँ दारफुर का रीजन है, ठीक, ये क्लियर है। अब यहाँ देखो नीचे युगांडा है, ठीक। अब यहाँ में यहाँ पर एक और कॉन्फ्लिक्ट है which is Ituri and Kivu. अब इतुरी और कीवू का कॉन्फ्लिक्ट कहाँ है ये भी हमें जानना पड़ेगा। युगांडा है यहाँ, ठीक है। युगांडा के ठीक नीचे छोटी सी कंट्री देख रहे हो यहाँ, ये है रवांडा, ठीक। और रवांडा के ठीक नीचे अगर आप देखो तो वो है बुरुंडी, ठीक। और यहाँ है Democratic Republic of Congo DRC. अब देखो यहीं पर सारा कॉन्फ्लिक्ट का जड़ यहीं से स्टार्ट होता है कि यहाँ जो है ना युगांडा और डीआरसी के बीच में एक रीजन है जहाँ पर बहुत सारा कॉन्फ्लिक्ट है, इसे कहते हैं इतुरी। यहाँ पर है इतुरी, ठीक। फिर आपके दो रीजन आते हैं, नॉर्थ कीवू, इसके नीचे आता है यहाँ पर साउथ कीवू। तो नॉर्थ कीवू कहाँ है? रवांडा और डीआरसी के बीच में, थोड़ा बहुत बुरुंडी भी लगता है इसमें। तो बुरुंडी, रवांडा और साउथ और डीआरसी का है कीवू कॉन्फ्लिक्ट, युगांडा और डीआरसी का है इतुरी, ठीक है। तो कीवू और इतुरी ये आपको यहाँ से पता लग गए, ठीक। ये ज़रूरी है। इतुरी का कॉन्फ्लिक्ट के पार्टी कौन कौन है? इतुरी में आपका युगांडा प्लस आपका डीआरसी आ जाएगा, ठीक है। कीवू की अगर मैं बात करूँ तो इसमें आपके प्लेयर्स हैं Uganda plus DRC plus Rwanda and plus Burundi, ठीक है। ये आप यहाँ से इसको ऐसे कर सकते हैं। अब मैं जैसे मैंने बोला था रिवर को लेके बात हो रही है, तो एक होती है ब्लू नाइल और एक है रेड नाइल, तो white Nile, sorry blue and white Nile. तो एक जो है आपकी टाना से बह के निकलती है इथोपिया से, और एक चलती है आपकी विक्टोरिया से, लेक विक्टोरिया से। तो मेरा पहला सवाल है कि आपकी वाइट नाइल कहाँ से चलती है और ग्रीन नाइल कहाँ से, ब्लू नाइल कहाँ से चलती है? तो जो ब्लू नाइल है वो असल में टाना लेक है इथोपिया में, वहाँ से चलती है, यानी इथोपिया में वो ओरिजिनेट करती है, फिर वो ऊपर की तरफ जाती है। तो यहाँ कॉन्फ्लिक्ट है क्योंकि इसके ऊपर ही ग्रेट इथोपियन रेनेसां डैम बना रहे हैं, जिसको लेकर सूडान, इथोपिया, इजिप्ट के बीच में लगातार कॉन्फ्लिक्ट है। एक जगह है जहाँ ब्लू और वाइट नाइल मिलती हैं, ये भी आपको याद रखना है। तो ये मैप वाइज हमने यहाँ से देख लिया। अब अगर इस मैप पे आऊँ मैं तो आई होप आपको थोड़ी क्लैरिटी मिलेगी कहाँ पर क्या है। गिनी बिसाऊ कहाँ पर है, तो यहाँ गिनी बिसाऊ है कि ये हमारे साथ काजू वाली कहानी हो गई। मोजाम्बिक में हमने गैस फील्ड के ऊपर काम किया हुआ है, दाल इंपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है। तंजानिया में कैंपस खुला है आईआईटी मद्रास का। कीनिया की पोर्ट के साथ हमारा काम है। नाइजीरिया के साथ हम डेवलपमेंट कर रहे हैं, ठीक है। फिर अगर आप देख लो ये ट्रायंगल किसका किसका है, बर्किना फासो, नाइगर और माली का। इन्होंने कहा भाई हम लोग अपना साहिल अलायंस बनाएंगे, ये तीनों यहाँ आ गए, ठीक। तो फिर मेरी ट्रेन कौन सी कौन सी है, सहेल कंट्री कौन सी है, आपका सहारा कंट्री कहाँ कौन कौन सी है, तो वो यहाँ से आप इस मैप को देख के आराम से समझ सकते हो, ठीक है। ओके, नाउ आगे बढ़ते।
अब मेरा आपसे सवाल है कि अगर आप इस मैप को देखो तो यहाँ आपको अमेरिका के कॉन्टिनेंट दिख रहे हैं, नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका। ये नॉर्थ अमेरिका है और ये साउथ अमेरिका है, इतना तो हमें पता है। लेकिन मेरा आपसे सवाल है, साउथ अमेरिका और लैटिन अमेरिका में क्या अंतर है? कौन सी कंट्रीज लैटिन अमेरिका में काउंट होंगी? यहाँ जो कुछ आइलैंड ग्रुप्स हैं जिन्हें हम कैरेबियन आइलैंड्स के नाम से जानते हैं, इनमें अभी रिसेंटली एक आइलैंड में एक गैंग वॉर हुई जहां इंडिया से लोगों को, इंडिया के लोगों को वहां से इवैक्यूएट करना पड़ा, यानी वहां उसको निकालना पड़ा वहां से बचा के। तो ये क्या कहानी है, क्या माजरा है, जरा इसको डिस्कस करते हैं। सबसे पहले मेरा जो फोकस होगा वो ये होगा कि आप ये जानिए कि अगर आप नॉर्थ अमेरिका को देखो तो मुख्य रूप से दो ही कंट्रीज होती हैं यहाँ पर। ऊपर ये है कनाडा, नीचे है USA, United States of America. यहाँ का रीजन जो अलास्का वाला है ये भी असल में यूएसए का ही पार्ट है, जो यूएसए ने रशिया से खरीदा था। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि क्या रिसेंटली न्यूज में थी जगह, तो हम पहले फोकस करेंगे साउथ अमेरिका के ऊपर। साउथ अमेरिका को डिस्कस करें इससे पहले एक चीज और समझिए कि साउथ और नॉर्थ अमेरिका क्या आपस में जुड़े हुए हैं या इनको जोड़ने के लिए कोई नहर बनाई गई है। जैसे हमें पता है कि अगर आपको मेडिटेरेनियन सी से इंडियन ओशन में एंटर करना है या फिर आपको यूरोप से इंडिया की तरफ आना है तो उसके लिए स्वेज कनाल बनाई गई थी जो मेडिटेरेनियन सी को रेड सी से जोड़ती है। उसी तरह से यहाँ पर कोई नेचुरल कनाल नहीं थी, तो अगर यूएसए को अपना कोई सामान इस एरिया से इस एरिया तक भेजना है तो उसको लैंड का सहारा लेना पड़ता या फिर उसको पूरी तरह से घूम के साउथ अमेरिका के नीचे से आना पड़ता। तो इसीलिए यूएसए ने पुश किया और बनी पैनामा कनाल। तो पैनामा कनाल असल में कहाँ स्थित है? तो पैनामा कनाल यहाँ है जो अटलांटिक को जोड़ती है पैसिफिक ओशन से। और पैनामा इज एन इस्थमस, असल में एक इस्थमस था जो इनको जोड़ता था। इस्थमस मतलब जमीन की एक पतली सी पट्टी जो दो ओशंस को डिवाइड करती है, तो इनको काट के यहाँ पे पैनामा कनाल बनाया गया। अब रिसेंट न्यूज ये थी कि एक तो इंडिया ने पैनामा जो एक कंट्री है उसके साथ एमओयू साइन किया कि वहां पे जो भी इलेक्शन होते हैं, इलेक्टोरल प्रोसेस है, उसके ऊपर इंडिया काम करेगा। दूसरा ये पता होना चाहिए आपको कि जो पैनामा कनाल है ये असल में इसमें कुछ इंपॉर्टेंट लॉक्स होते हैं और कुछ लेक्स हैं। यानी अगर आप पैनामा कनाल की बात करें तो पैनामा कनाल कुछ इस तरह ऑपरेट करती है कि आपने दो ओशंस को जोड़ा है तो पानी की लेवल दोनों जगह अलग-अलग होते हैं, तो यहाँ से बड़े शिप्स गुजरते हैं। सवाल यह है जब आप इतने बड़े शिप्स को वहां से निकालोगे तो वो शिप्स निकलेंगे कैसे? उसके लिए आपको अल्टीमेटली इवेंचुअली खुद से एक सिस्टम क्रिएट करना पड़ता है जिसके तहत वहां पर पानी का फ्लो बराबरी से होता रहे। तो उसके लिए यहाँ पर कई सारी इंपॉर्टेंट नहरों का पानी निकालकर पानी की लेयर को मेंटेन किया जा रहा था कि बड़े-बड़े शिप्स यहाँ से गुजर सकें। और यहाँ ना एक इंपॉर्टेंट कहानी भी है कि अगर आप रिसेंट न्यूज़ के बारे में जानो तो पैनामा कनाल एक तरह से ब्लॉक हो गई थी क्योंकि यहाँ पर काफ़ी पानी नहीं था कि जो फ्लो है उसको मेंटेन किया जा सके। तो अगर आपको अटलांटिक ओशन से पैसिफिक ओशन तक आना है, इस रूट को क्रॉस करना है, तो आपको असल में कई लॉक से गुजरना पड़ता है। तो अगर आपसे पूछा जाए गैटन लॉक, गैटन लॉक आपसे पूछा जाए कैलबेरा कट, या फिर आपसे पूछा जाए मीरा फ्लोर लेक या Miraflor floor lock, Miraflores lock या फिर लेक, तो इस लेक का ही पानी निकाल के यहाँ पे लॉक क्रिएट किया जाता था ताकि पानी का लेवल इस नहर से, इस कनाल से बराबर रहे, ताकि वो अटलांटिक से पैसिफिक तक आ सके। इसके अलावा एक और यहाँ पर जो लॉक होता है, जो एक लेक है, उसका नाम है Pedro Miguel, sorry fourth is Pedro Miguel. तो ये सब रिलेटेड है किससे? पनामा कनाल से और उसके आसपास जो लेक्स हैं उसके। अब देखो हुआ ये था कि जब ये लेक बनी थी तो इस लेक के बनने के बाद, सॉरी लेक, इस कनाल के बनने के बाद, जो पनामा कनाल बनी उसके बाद लगभग 5200 नॉटिकल माइल्स में अमेरिका के शहर जुड़, जुड़ गए। 52 नॉटिकल माइल, ये जो रूट है ये केवल 52 नॉटिकल माइल्स का है, और अगर वो पूरा रूट लेके आते तो लगभग 13,000 नॉटिकल माइल्स का ये एरिया होता। तो बहुत बड़ी बचत थी ये अमेरिका की। और क्योंकि अमेरिका सबसे बड़ा गुंडा है यहाँ का, तो उन्होंने एक तरह से पुश करके ये कनाल बनाई ली और इसने इस रीजन में ट्रेड को बहुत बढ़ावा दिया है। तो गैटन लेक या फिर Calabera cut, Miraflor lake, Pedro Miguel lake कहाँ पर है? तो ये पैसिफिक में है, जो पनामा कनाल जहाँ पे सूखी की वजह से, पानी की कमी की वजह से यहाँ ऑपरेशन नहीं हो पा रही थी, शिप्स अब हो गए हैं। तो ये एक चीज़ है जो इसकी जगह के बारे में हमें पता होनी चाहिए थी, चलो ये हमें पता लग गई। अब दूसरी, पनामा एक देश का नाम भी है जिसके साथ इंडिया का एक इलेक्टोरल क्या हुआ था, इलेक्टोरल एग्रीमेंट हुआ था, ठीक है। अब अगली चीज़ ये है कि यहीं पर अगर आप देखो तो हम फोकस अभी करते हैं पहले नॉर्थ अमेरिका की जगह साउथ अमेरिका का। साउथ अमेरिका मतलब ये वाला region, South America is a geographic term, लेकिन अगर आप गौर करो ना तो मैक्सिको से लेके नीचे आपका चिले तक जो पूरा रीजन है, इस पूरे रीजन की कंट्रीज वो हैं जहां पर स्पेनिश या पोर्टुगीज या फिर लैटिन ओरिजिन की लैंग्वेज बोली जाती है, इसलिए इन्हें लैटिन अमेरिका कहते हैं, क्योंकि इनका कल्चर है, तो वो कल्चरल टर्म है। जब हम लैटिन अमेरिका की बात करें तो उसमें मैक्सिको भी आएगा और सेंट्रल अमेरिकन कंट्रीज भी आएंगी, लेकिन जब हम साउथ अमेरिका की बात करें तो वेनेजुएला से शुरू होके, वेनेजुएला जो यहाँ पर है, यहाँ से लेके आप चिले तक आते हो। ये डिफरेंस आप समझ गए। अब बात आती है डिफाइन करने की कंट्रीज कौन कौन सी है। तो याद रखिए सबसे ऊपर यहाँ कौन सा सी है, पहले तो यहाँ कैरेबियन सी है। जब हम साउथ अमेरिका की बात करेंगे तो यहाँ पर एक कंट्री है जिसका नाम है वेनेजुएला। ये एक ऐसी कंट्री है जिसके ऊपर अमेरिका ने अभी काटसा लगाया हुआ था और सबसे बड़ा ऑयल रिजर्व दुनिया का कहीं है तो वेनेजुएला में भी है। और वेनेजुएला के जस्ट करीब यहाँ पर एक छोटी सी कंट्री है, उसका नाम है गयाना। और अभी इनके बीच में, वेनेजुएला और गयाना के बीच में एक बड़ा कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है एक रिवर को लेकर और उसकी बाउंड्री को लेकर। जो कॉन्फ्लिक्ट है वो असल में एक रिवर को लेकर है, जहां एक रिवर बहती है, रिवर का नाम क्या है? एसेक्विबो।
तो मैं इसको साइड में लिखता हूँ यहाँ, एसेक्विबो। तो असल में एक एसेक्विबो नाम की रिवर है जो गयाना के बीचों बीच बहती है। अब वेनेजुएला क्या कह रहा है कि ये पूरा का पूरा इलाका जो एसेक्विबो तक है, ये पूरा का पूरा इलाका हमारा है, और ये वो कब्जा इसलिए करना चाहते हैं ताकि इस रीजन में उनका कंट्रोल हो जाए और उनको आगे मिल जाए एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन जो यहाँ आगे समुद्री इलाके में फैला हुआ है। इसका लक्ष्य यह था कि यहाँ पर वो लीजा फील्ड और स्टार ब्रोक ब्लॉक है, स्टार ब्रोक जो यहाँ का ब्लॉक है जहाँ बहुत सारा ऑयल और बहुत सारे नेचुरल रिसोर्सेज हैं, उस पर कब्जा करने के लिए वो चाहते हैं कि गयाना के इस एरिया पर भी वेनेजुएला कब्जा कर ले। तो ये कॉन्फ्लिक्ट है यहाँ पर एसेक्विबो रिवर के ऊपर। कहाँ कॉन्फ्लिक्ट है? बिटवीन वेनेजुएला वर्सेस गयाना। ठीक है, तो ये हमें समझा साउथ अमेरिका का पहला कॉन्फ्लिक्ट हमें पता चला कि ये बीच में है किसके किसके, गयाना एस्क्वी एसेक्विबो रीजन जो है वो कौन क्लेम कर रहा है, वेनेजुएला। और ये पूरी कहानी किस चीज़ के ऊपर है, ताकि वो टेरिटोरियल वाटर्स और उसके आसपास के एरिया पे कब्जा कर पाए। गयाना और गयाना के जस्ट पास एक और कंट्री है, इसका नाम है सुरीनाम। गयाना और सुरीनाम की खास बात यह है कि गयाना और सुरीनाम में बहुत ज़्यादा मात्रा में इंडियन ओरिजिन के लोग रहते हैं, जो इंडिया के लोग कई सारे वहाँ रहने गए थे। और इनमें से जैसे, जैसे गयाना है तो ये वेस्ट इंडीज़ का पार्ट भी है। वेस्ट इंडीज़ कंट्री जो क्रिकेट भी खेलती है, तो कई द्वीपों का, कई देशों का एक ग्रुप है वेस्ट इंडीज़, तो उसमें एक ये भी है, इसलिए ये हमारे लिए और इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो river Essequibo, conflict between Venezuela and Guyana, और बीच में क्या है, Stabroek block oil area, उसको कंट्रोल करने की पूरी की पूरी जद्दोजहद है। अब देखो, जब आप ना साउथ अमेरिका को देखो, साउथ अमेरिका में आपको याद करना पड़ेगा एक चीज़ कि साउथ अमेरिका का पूरा रीजन असल में कुछ ही देशों से बना हुआ है। तो अगर मैं साउथ अमेरिका पे आऊँ तो यहाँ कंट्रीज को आइडेंटिफाई करना बहुत ईजी है। ये जो आगे निकला हुआ थोड़ा सा पुश वाला एरिया, ये कौन सा है? सबसे सिंपल ब्राजील। ब्राजील के ठीक नीचे जो उसका सबसे बड़ा कॉम्पिटिटर है वो अर्जेंटीना है। लेकिन यहाँ पर एक कंट्री है जिसका नाम है उरुग्वे। यहाँ पर दिस इज उरुग्वे। अब याद रखिए Uruguay is not landlocked. Uruguay, ये उरुग्वे है। उरुग्वे के बाद आपका यहाँ अर्जेंटीना का रीजन आता है पूरा का पूरा, जिसको कह सकते हो जो पूरा इधर चिले आ गया, इधर ये आपका पूरा का पूरा अर्जेंटीना है। This is your Argentina. These are two of the largest state of South America. एक आपका रोनाल्डो वाला ओरिजिनल रोनाल्डो, और ये अर्जेंटीना मेसी के नाम से आपको पता ही है। यहाँ उरुग्वे है और उरुग्वे के ऊपर यहाँ पर कहीं आपका इस रीजन में पैराग्वे आता है। पैराग्वे के ऊपर यहाँ है बोलिविया, और बोलिविया को काटते हुए चिली जा रहा है, तो चिली बोलिविया को समुद्र तक पहुंचने नहीं देता। और पेरू के, पेरू इसके ठीक ऊपर है, चिली के ऊपर यहाँ आपका पेरू आ गया, this is Peru, and then here is your Ecuador.
इक्वाडोर। इक्वाडोर से ऊपर आपका कोलंबिया, कोलंबिया के ऊपर यहाँ पर आपका आ गया जिसके बारे में हमने पढ़ा वेनेजुएला, वेनेजुएला के साइड में गयाना, गयाना के साइड में सुरीनाम, और सुरीनाम और गयाना के इधर एक और आएगा फ्रेंच गिना, फ्रेंच गुयाना, और ये पूरा का पूरा आपका इधर वाला ब्राजील हो गया। तो ये बेसिक डिवीजन है साउथ अमेरिका में, यही बेसिक कहानी है। अब देखो यहाँ कहानी है कि यहाँ पर एक रीजन है जिसे हम कहते हैं द लिथियम ट्रायंगल। तो लिथियम ट्रायंगल में तीन देश आते हैं, पेरू, बोलिविया और Argentina. Sorry, Bolivia, Chile and Argentina, ABC, ये चिले है। तो ABC is about which, which resource? ABC is about lithium. तो एबीसी कंट्रीज में दुनिया का मैक्सिमम आप लिथियम रिजर्व कह सकते हो है अभी तक। एबीसी में Argentina, not Brazil, it's Bolivia and third is Chile. इन तीन कंट्रीज का ग्रुप है। और इंडिया ने रिसेंटली ही बात ये करी कि वो अर्जेंटीना से कुछ, जो उनके ब्लॉक्स हैं जहां से लिथियम इंडिया खरीदने वाला है और एक्सप्लोर करने वाला है, वो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ बनाता है। अब देखिए साउथ अमेरिका में एक तो हमें पता है कि Argentina, Bolivia, Chile are like this, you can say ABC of lithium. लेकिन केवल इतना ही नहीं, लिथियम को व्हाइट गोल्ड भी कहते हैं। सो व्हाइट गोल्ड का सर्वाधिक आपको स्रोत यहाँ पर मिलता है। इसके अलावा रीजन ये भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ में रहा क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखें तो जो एक रीजन है जहाँ पेरू, जहाँ पर लगातार, यहाँ पेरू है, इसके ऊपर लगातार लीमा पोर्ट है, यहाँ पर प्रेजेंस बढ़ती जा रही है चाइना की। तो इस रीजन में ये प्रॉब्लम बहुत सारी है। यहाँ पर दो प्रमुख आपके ग्रुप्स हैं, यानी दो प्रमुख ट्रेड ग्रुप्स हैं। एक है आपका साउथ अमेरिका में जो काम करता है, एक है आपका पैसिफिक अलायंस और दूसरा है मर्कोसुर। तो मर्कोसुर को याद करना सिंपल है, इसमें चार देश हैं, Brazil, Argentina, Uruguay and Paraguay. जबकि पैसिफिक अलायंस में आपकी कंट्रीज हैं Mexico, Colombia, Peru and Chile. और एक तीसरा है A L B A. A L B A, A L B A के अंदर आपकी कंट्रीज हैं जो बच गई वो सारी, यानी Nicaragua, Venezuela, Nicaragua, Venezuela, Ecuador and Bolivia. ये ऐसी कंट्रीज जिनको किसी का साथ सपोर्ट मिलता नहीं, तो उन्होंने अपना खुद का अलग ग्रुप बना लिया और इसका नाम रख दिया ए एल बी ए। मर्कोसुर का तो हमें पता लग गया कौन कौन सी कंट्रीज हैं, चार। पैसिफिक अलायंस में मैक्सिको, और बताइए Mexico, Colombia, Peru and Chile, यहाँ भी चार है, Mexico, Colombia, Peru and Chile.
एएलबीए में बाकी चार आपके हो गए Nicaragua, Venezuela, Ecuador and Bolivia. तो यहाँ से ये आपको पता लग गया सर तीन इंपॉर्टेंट ग्रुप्स हैं जो यहाँ रेलेवेंट है। अब मेरा आपसे सवाल है कि चलो भाई हमने ये समझ लिया, यहाँ पर एक देश और जो न्यूज में था विच वाज सुरीनाम। सुरीनाम इसलिए भी न्यूज में था क्योंकि इंडियन प्रेसिडेंट को वहां पर वहां का सबसे बड़ा हाईएस्ट सिविलियन ऑर्डर मिला था, grand order of the chain of yellow star. इसके अलावा इंडियन जो वहां पर फार्मास्यूटिकल कंपनी से वहां ऑपरेट करने लग गई, तो वो कहाँ है, गयाना के जस्ट करीब सुरीनाम है, ठीक, ये हम समझ गए। लेकिन इसके अलावा एक चीज़ और जो न्यूज़ में आई वो थी रिसेंट इस रीजन में पड़ने वाला आपका जो कैरेबियन का आइलैंड का ग्रुप है वो। तो कैरेबियन आइलैंड ग्रुप क्यों इंपॉर्टेंट है? देखिए पनामा और साउथ अमेरिका के बीच का रीजन होता है जिसे हम कहते हैं normally this is your region of Caribbean island. Caribbean islands में अगर आप नॉर्थ और साउथ अमेरिका के बीच में आते हो तो ये वो रीजन है जहां आपकी सेंट्रल अमेरिकन कंट्रीज के साइड में आपकी कैरेबियन की कंट्रीज आती हैं। कैरेबियन में कौन कौन सी कंट्रीज हैं पहले हम ये देखते हैं। कैरेबियन यहाँ पर कंट्रीज आएंगी आपकी। कैरेबियन से प्रोमिनेंट कंपनीज है बहामास, क्यूबा, जमैका। लेकिन जो एक कंट्री न्यूज में थी उसको याद रखिए, वो थी हेती, जहां पर रिसेंट एक तरह की सिविल वॉर सी हुई, और डोमिनिक रिपब्लिक। अब डोमिनिकन रिपब्लिक जो कंट्री है यही खासतौर पे न्यूज में थी क्योंकि यहाँ पे इंडिया ने रिसेंटली ही अपने एक पिछले साल अपने एम्बेसी को स्थापित किया, तो इसी बार जो इंडिया के लोग वहाँ फंस गए थे उनको वहाँ से निकाल के पहले लाया गया, हेती से निकाले कहाँ लाया गया, डोमिनिकन रिपब्लिक में, और फिर उनको इवैक्यूएट किया गया। तो एक इंपॉर्टेंट रीजन है जो हमें पता होना चाहिए। और सबसे पहले जो आपके वास्को डिगामा है, तो सॉरी कोलंबस, जो अमेरिका खोजने गए थे, कोलंबस भी पहले यहीं पहुंचे थे। और असल में जो हेती और डोमिनिकन रिपब्लिक है ये असल में एक ही आइलैंड ग्रुप का हिस्सा है। तो अगर आप देखो तो इस तरह का यहाँ आइलैंड ग्रुप है, रफ सी ड्राइंग बना रहा हूँ ना, आई होप। तो इधर हेती है और इधर डोमिनिकन रिपब्लिक है। ये जो आइलैंड है यहाँ पर स्थित है, छोटा सा आइलैंड, ठीक है। तो हेती असल में बहुत बुरी स्थिति में है और Dominican Republic is far better. लेकिन असल में कहानी ये कि रेन रेन शेडो जोन में भी आता है हेती, और हेती में बिल्कुल विकास नहीं हुआ, तो वहां पर बहुत ज़्यादा दंगा हुआ था जिसकी वजह से भी एरिया न्यूज़ में था। तो हेती में एक जो इंपॉर्टेंट एरिया जिसके बारे में हमको पता होना चाहिए वो है Port au Prince, Port au Prince, Port au Prince. जबकि मैं डोमिनिकन रिपब्लिक की बात करूं तो सेंट डोमिनागो आपको यहाँ पता होना चाहिए। तो ये चीज़ें रेलेवेंट थी साउथ अमेरिका के इंपॉर्टेंट लोकेशंस के बारे में हमने थोड़ी बहुत देखी। तो डोमिनिकन रिपब्लिक के बारे में पता लग गया हमें, हमें पता लग गया कि कौन कौन सी कंट्री है पैसिफिक अलायंस में, कौन है मरकूसर में, एएलबीए क्या है, ठीक है।
एस्क्वीबो कहाँ है, लीमा में क्या हो रहा है, पैनामा कनाल के इंपॉर्टेंट कनाल्स कौन कौन से हैं, अर्जेंटीना के साथ जो डील हो रही है पांच लिथियम ब्लॉक्स की, कैटेओ और कोल्टाडेरा नाम की जो है उसके साथ काबिल भारत की जो खनिज विदेश लिमिटेड है उनकी डील है ये। अब मेरा आपसे सवाल है कि यहाँ पर अमेजॉन बेसिन भी है, एंडिस माउंटेन भी, तो ये पूरा पेरू वाला जो रीजन है यहीं पर आपका एंडिस माउंटेन का भी रीजन आता है। ऊपर यहाँ आपका फिर कॉर्डिलियरा रीजन आएगा, यहाँ पर आपका अमेजॉन बेसिन इस रीजन में आएगा। यहाँ आपका ब्राजीलियन हाईलैंड है, नीचे पंपास है, पैटागोनिया डेजर्ट नीचे पड़ेगा आपका, रेन शेडो जोन आता है पूरा का पूरा चिलो पेरू, चिली और, और पेरू का, तो ये आपको याद रखना चाहिए। तो ये रेलेवेंस है इस रीजन की। तो साउथ अमेरिका में बेसिकली अगर हम देखें तो हमें ज़्यादा चीज़ें न्यूज़ में अक्सर अक्सर देखने को नहीं मिलती, तो हम यहीं पे रोकेंगे इसको। ऊपर आते हैं नॉर्थ अमेरिका की तरफ। तो नॉर्थ अमेरिका में पहले अगर आप आओ तो यहाँ आपको पहले इंपॉर्टेंट क्या आइडेंटिफाई करना है, कौन कौन से जोग्राफिकल रीजन है। ये हमें पता है ग्रीनलैंड है, Greenland is part of Iceland या डेनमार्क। अब तो सवाल है मेरा, ग्रीनलैंड किसका पार्ट है, आइसलैंड का या डेनमार्क का? ठीक है, ये ग्रीनलैंड है। यहाँ जो आपको रीजन दिख रहा है ये हडसन बे है, हडसन बे, तो यू शुड रिमेंबर यहाँ हडसन बे है। ये आपका कनाडा है, यहाँ अलास्का है, ठीक, यहाँ आपका बेरिंग सी है, और बेरिंग सी के उस तरफ आपका इलाका पड़ेगा किसका, साइबेरिया का, ठीक। अब कनाडा के ठीक नीचे यूएसए है, उसके नीचे मैक्सिको है, ठीक। ये है Gulf of California, Gulf of California. यहाँ पर ग्रेट लेक्स का रीजन आता है, इस रीजन में ग्रेट लेक्स, ग्रेट लेक्स, ठीक है। अब ये हमने समझा कि चलो भाई ये बेसिक डेफिनेशन हो गई, ये हमें पता लग गया। यहीं आगे इधर बरमूडा ट्रायंगल भी साइड पड़ता है। अब चलो ये हमने देख लिया कि भाई यहाँ पर ये कहानी है। अब सबसे पहली बात आती है कि इस रीजन में ग्रेट लेक्स हैं, तो ग्रेट लेक्स कौन कौन सी हैं। और रिसेंटली एक आइलैंड न्यूज़ में था, वो था मार्शल आइलैंड, जो ऑस्ट्रेलिया के ठीक ऊपर है। क्यों था, अमेरिका के साथ क्या गतिविधियां रही, आई होप आपको पता है, नहीं पता तो कोई बात नहीं, अभी पता लग जाएगा। तो यहाँ कौन से माउंटेन्स हैं इधर के रीजन में आपके हैं, कौन से mountains? This this region we have, this region we have, just go through it once. This region we have which mountains? We have Rocky, यहाँ एपलेचियन, ठीक है, और यहाँ सीरा माद्रे का रीजन आता है मैक्सिको में, ठीक। नीचे रॉकी होंगे, एंडीज होंगे, कौन से आइलैंड यहाँ पर आपके होंगे आपके जो माउंटेन रेंज है, मुझे बताइए, मैंने एक बार जिक्र भी किया। अब उसके बाद आते हैं ना ग्रेट लेक्स के ऊपर। तो यहाँ ग्रेट लेक्स में पहले आते हैं, ग्रेट लेक्स में अगर आप देखें तो जो इंपॉर्टेंट ग्रेट लेक्स आएंगे वो होगा पहले लेक सुपीरियर, फिर आपका लेक मिशिगन, ठीक, लेक ह्यूरॉन, Lake Ontario and Lake Erie, Ontario and Erie. ये पांच ग्रेट लेक्स हैं यूएस और कनाडा के बीच में, मोस्टली बॉर्डर्ड है, तो ये भी आपको इसलिए इंपॉर्टेंट है आपके लिए जानना। जो यूएस की इंपॉर्टेंट सिटीज़ हैं अब उतना तो हम कवर नहीं करेंगे, पर फिर भी San Francisco is on this coast, यहाँ सैन फ्रांसिस्को है, यहाँ पर न्यूयॉर्क है, तो ये आपको एक पता चलेगा यहाँ पर डेथ वैली हो गई इस रीजन में। तो एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग के लिए ये जो है ये है गल्फ ऑफ मैक्सिको, और गल्फ ऑफ मैक्सिको के साइड में यहाँ पर है क्यूबा, और क्यूबा के साथ हुआ था बवाल अमेरिका का, क्योंकि वहाँ पर कभी जो अपने, अ, मिसाइल लेके पहुँच रहा था यूएसएसआर, क्योंकि क्यूबा के ऊपर कौन शासन करता है, कम्युनिस्ट गवर्नमेंट है। फिदेल कास्ट्रो यहाँ पर थे पहले, उनकी डेथ हो चुकी है अब, उससे पहले चा-, चे गुवेरा वगैरह यहीं पे, यहीं से प्रचलित थे। इसके पास में ही आपको जो साउथ से जब आप नॉ-, मैक्सिको क्रॉस करते हैं तो यहाँ कुछ देश हैं, Guatemala, Guatemala, El Salvador, El Salvador इसी रीजन में है सारे के सारे, होंडुरास, निकारागुआ। अब ये सारी कंट्रीज लिए न्यूज़ में है, क्यों? क्योंकि कहा जाता है कि इस रीजन में डंकी रूट है। डंकी रूट यानी अगर आपको अमेरिका घुसना है तो आपको वीज़ा नहीं मिलेगा। तो लोग क्या करते हैं, लोग जाते हैं निकारागुआ, होंडुरास या एल सल्वाडोर, यहाँ से वो घुस गए, यहाँ का वीज़ा लेके आए और यहाँ के थ्रू किसी तरह मैक्सिको का बॉर्डर क्रॉस करके अमेर-, अमेरिका में एंटर कर गए। उसके थ्रू बाद में अमेरिका कनाडा घुसने का एक ईजी रूट ये बनता जा रहा था, इसलिए कहते थे हम डंकी रूट, ठीक है। तो ये डंकी रूट इसलिए भी न्यूज़ में था। तो ये हो गई आपकी नॉर्थ और साउथ अमेरिका की बेसिक अंडरस्टैंडिंग जो हमने बिल्ड कर ली। चलिए
अब एक बार इस ब्लैंक मैप पे आते हैं और आपको आइडेंटिफाई करना है कौन सा कौन सा देश है। ये कौन सा देश है? Is it, it is Brazil, right. This is सबसे simple, again Argentina, this is Uruguay, right, this is Chile, this is Peru. और ये किसको रोक रहा है यहाँ? बोलिविया को। बोलिविया, ये है Paraguay. So you have two landlocked countries, Paraguay and Bolivia right here, ठीक है। अब अगर आप ऊपर आओ पेरू के ऊपर, यहाँ छोटा सा देश है, इट इज इक्वाडोर, ठीक। इक्वाडोर के ऊपर कौन सी कंट्री है? कोलंबिया, कॉफी के लिए प्रचलित। कोलंबिया के साइड में वेनेजुएला, वेनेजुएला के साइड में गयाना, जहाँ एसेक्विबो का इशू है, सुरीनाम, ठीक, sorry, this is this is your Guyana, then there is Suriname, then there is French Guinea, French Guiana. तो ये आपकी हो गई सारी की सारी साउथ अमेरिकन कंट्रीज। ऊपर आप जाओ तो Mexico, Honduras, El Salvador, Costa Rica, Guatemala, ये वहां से आपको पता लग जाएगा। फिर मैक्सिको, यूएसए और कनाडा, ये आपकी बेसिक डेफिनेशन हो गई। ग्रीनलैंड किसका पार्ट है, फिर से पूछ रहा हूं मैं, डेनमार्क का या आइसलैंड का? तो वो डेनमार्क का पार्ट है। और इनके ऊपर कौन सा इलाका आएगा साउथ अमेरिका के ऊपर अगर हम जाए तो वहां पहुंच जाएंगे हम आर्कटिक में, नीचे आ जाएंगे एंटार्क्टिका में। ऊपर कौन से बे हैं? Hudson Bay, Hudson Bay, you have Baffin Bay, and James Bay. ये तीनों के तीनों कहाँ हैं? ये तीनों के तीनों हैं इज इन नॉर्थ अमेरिका। तो नॉर्थ अमेरिका की एक ट्रेड एग्रीमेंट भी है NAFTA between USA and Mexico और इट्स अलाइज, ठीक है, ये यहाँ से हमें पता लग गया। अब यहाँ मैं अगर आपसे कुछ बोलूँ कुछ बेसिक चीज़ें जैसे मैक्सिको, तो मैक्सिको को लेकर एक न्यूज़ थी कि यहाँ पर अबॉर्शन को इलीगल बना दिया था, ठीक है। कुछ छोटी मोटी न्यूज़ इस तरह से आती रहती है। मैक्सिको की बात कर लें या हम बाकी रीजन्स की बात करें तो वो लगातार हमें न्यूज़ में जैसे, अ, कुछ और कंट्रीज़ हैं जिनके साथ यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट इंडिया का ग्रुप है IBSA, which is India, Brazil and South Africa, ठीक है। Basic Brazil, South Africa, India and China. Then there is also your BRICS. BRICS originally Brazil, Russia, India, China थे, बाद में इसमें साउथ अफ्रीका ऐड हो गया था। तो ये यहाँ की इंपॉर्टेंट कंट्रीज की बात हो गई। एक दो जो छोटी मोटी न्यूज़ और थी वो इक्वाडोर के बारे में थी, जहाँ पर इमरजेंसी आया था। वहाँ पर इक्वाडोर में you had emergency. Why you had emergency? Emergency to assassination हो गया था इनके लीडर का, लीडर का असैसिनेशन हो गया था कहाँ पर? इक्वाडोर में, ठीक है। और मैक्सिको में क्या हुआ, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अगर स्टेट ऐसे लॉज बनाता है कि अबॉर्शन इलीगल है तो वो गलत है। फिर इंडिया ने ट्रिनिडाड और टोबैगो के साथ एक, अ, एमओयू साइन किया था ताकि डिजिटल पब्लिक गुड्स का आसान से आदान प्रदान हो पाए। तो ये बेसिक सी कहानी हो गई। और एक चीज़ और जो यहाँ देश है वेनेजुला, कौन सी कंट्री है वेनेजुला इन दोनों में? तो ये वेनेजुला है। वेनेजुला के ऊपर काटसा लगा हुआ था, लेकिन रिसेंटली इंडिया को थोड़ी छूट दी गई और इंडिया ने ऑयल इंपोर्ट करना स्टार्ट किया है वेनेजुला से। क्यों आखिर ऐसा हो रहा होगा? इसलिए हो रहा है क्योंकि अमेरिका ने इनके ऊपर काटसा लगाया था। अब अमेरिका के लिए बड़ा दुश्मन कौन है, वेनेजुला या रशिया? तो रशिया ज़्यादा बड़ा दुश्मन है, तो वो चाहते हैं इंडिया रशिया से ऑयल कम खरीदे और वेनेजुला से ज़्यादा खरीदे। इसलिए लगभग तीन साल के बाद इंडिया ने इन, इनके ऊपर सैंक्शन हटा तो इंडिया ने इनसे ऑयल खरीदना स्टार्ट किया था, ठीक है। ये बेसिक सी कहानी है, ये हमें समझ आ गई। अच्छा, ये सब यहाँ से हो रहा है। अब ये हमने समझ लिया। अब हम घुसेंगे एक बड़े रीजन में विच इज अमेरिका का closest ally which is Europe. अब यूरोप को देखो तो यूरोप एशिया से डिफाइन कैसे होता है अलग अलग, तो सिंपल सी कहानी है। जो कोर डेफिनेशन है, इधर उरल माउंटेन्स है और यहाँ आप देखो तो कॉकस माउंटेन का रीजन है, तो इसके इधर जो भी है वो सब आपका यूरोप का पार्ट माना जाता है। तो इधर Russia, European Russia till Ural mountains. इसी में देखो सबसे पहले अगर यूरोप को देखो तो आप सबसे ऊपर पहुंचो, सबसे पहले सबसे ऊपर अगर आप रीजन में जाओगे तो बैरेंट्स सी आएगा। बैरेंट्स सी के बाद आपकी आती है स्कैंडिनेवियन कंट्रीज, आर्कटिक सर्कल के अंतर्गत नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड। इनको पहचानना बहुत आसान है। ये और आपकी आइसलैंड, और आप इस पूरे रीजन को देख लो तो ये कहलाएंगे क्या, कौन सी countries, these are called as, जहां पर थोर वगैरह की कहानियां प्रचलित हैं, इन्हें कॉमनली किस नाम से जाना जाता है। एक तो स्कैंडिनेवियन हो गई यहाँ की कंट्रीज। ओवरऑल इस रीजन में हम कहते हैं जहां पर वाइकिंग्स बहुत ज़्यादा प्रचलित है, नॉर्डिक कंट्रीज।
नॉर्डिक कंट्रीज। ओवरऑल उनको हम मिलके नॉर्डिक कहते हैं, ठीक है। तो ये नॉर्डिक कंट्रीज हो गई। तो नॉर्डिक कंट्रीज में असल में डेनमार्क, नॉर्डिक में कौन आएगा? डेनमार्क, यानी डेनमार्क का एक ग्रीनलैंड है, याद रखिए। फिनलैंड, आइसलैंड, नॉर्वे और स्वीडन, इसे हम कहते हैं भाई ये नॉर्डिक कंट्रीज हैं, ठीक। स्कैंडिनेवियन में कौन सी कंट्रीज आती हैं? स्कैंडिनेवियन में जनरली जो है आप सबको नहीं जोड़ते हो। स्कैंडिनेवियंस आर ये दोनों, डेनमार्क, नॉर्वे एंड स्वीडन। ये आपका डेनमार्क आ गया, डेनमार्क, नॉर्वे एंड स्वीडन, ये होते हैं आपकी स्कैंडिनेवियन आइलैंड। अगर आप केवल स्कैंडिनेवियन पेनिनसुला की बात करो तो नॉर्वे, स्वीडन वगैरह आ जाएगा, लेकिन स्कैंडिनेवियन कंट्रीज में हम तीन को जोड़ते हैं, नॉर्वे, स्वीडन एंड डेनमार्क। अगर मैं बोलूँ विच आर नॉर्डिक कंट्रीज, तो Norway, Sweden, Denmark, Finland and Iceland, ये सारे के सारे इसमें गिने जाते हैं। अब ये रीजन न्यूज़ में भी है, क्यों न्यूज़ में है? क्योंकि इन लोगों ने ज्वाइन कर लिया है क्या, सॉरी, एक ऐसा ग्रुप जो रशिया के खिलाफ है, क्या नाम है उसका? That is called as NATO, North Atlantic Treaty Organization. NATO expansion में अब कितनी कंट्रीज हो गई हैं? नेटो के रीसेंट एडिशन में हालांकि Ukraine ने भी बोला है कि वो नेटो ज्वाइन करने वाला है, लेकिन रिसेंटली जब स्वीडन नेटो ज्वाइन करने वाला था तो, तो बहुत तबाही मचने वाली थी। लेकिन अब क्योंकि रिसेंटली स्वीडन के ऊपर भी जो प्रॉब्लम थी कि टर्की कह रहा था कि हम मेंबर नहीं बनने देंगे, लेकिन अब उन्होंने बोला कि नहीं, हम उसको मेंबर बनने दे देंगे, जो विवाद था वो ख़त्म हो गया है। So officially now you can say कि नेटो में एक्सपेंशन हुआ है और रिसेंट कंट्रीज जिन्होंने इसको ज्वाइन, वो है फिनलैंड और स्वीडन, क्योंकि नॉर्वे पहले से ही इसमें था, तो स्वीडन, फिनलैंड, नॉर्वे ये सारे के सारे अब नेटो के मेंबर बन चुके हैं, ठीक है। स्वीडन को लेकर पहले विवाद था, अब उनको भी क्लैरिटी मिल गई है, क्योंकि नेटो में भी थर्टी मेंबर्स हैं और नेटो ज्वाइन करने के लिए आपको पहले यूरोपियन कंट्री होनी चाहिए, दूसरी आपको किसी भी कंट्री को जिसके मेंबर ऑलरेडी हैं उसको विवाद इसके ऊपर नहीं होना चाहिए। सो उस तरह से इसके पार्ट वो बन चुके हैं। अब हमने देखा स्कैंडिनेवियन कंट्रीज कौन सी हैं, ठीक है, नॉर्डिक कंट्रीज कौन सी हैं, और इसके अलावा यहाँ है बाल्टिक सी। बाल्टिक सी के पास आपकी बाल्टिक कंट्रीज होती हैं, जिसमें तीन बाल्टिक कंट्रीज कही जाती हैं, एस्टोनिया, लैटविया एंड लुधियानिया, ये तीनों बाल्टिक कंट्रीज हैं। और इसके ठीक नीचे है बेलारूस। अभी याद कैसे रहेगा, देखो ये तीनों तो याद करना आसान है, नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड, ये तीनों बाल्टिक कंट्रीज जिसके साइड में है, एस्टोनिया, लैटविया, लिथुआनिया, नीचे है बेलारूस। यानी विवाद की जड़ अभी कहाँ है? Ukraine. Ukraine के ठीक ऊपर बेलारूस है और बेलारूस के ऊपर ये तीन छोटी छोटी कंट्रियां लुधियानिया, लैटविया और एस्टोनिया हैं, जिन्हें हम कहते हैं बाल्टिक कंट्रीज। बाल्टिक कंट्रीज के ऊपर कौन सा देश है? तो रशिया, और यहाँ पर आता है White Sea. White Sea, Russia, Estonia, Latvia, Lithuania, नीचे बेलारूस, और यहाँ भी रशिया आपको दिखेगा, ये रशिया का ही पार्ट है पोलैंड के ठीक ऊपर। तो बेलारूस के बाद यहाँ पर पोलैंड है, then you have Ukraine, ठीक है। ये ऊपर वाला हिस्सा हम समझ चुके हैं। अब हमको इस तरह याद नहीं करेंगे, हम नीचे की तरफ जाएंगे। हमें पता है कि विवाद कहाँ चल रहा है अभी, Ukraine में। Ukraine के आसपास कौन सी कंट्रीज है? ऊपर बेलारूस है, एक तरफ रशिया है, यहाँ मॉल्डोवा है, मॉल्डोवा का रास्ता समुद्र तक नहीं जाता, तो इसलिए ये बहुत सारा ग्रेन वगैरह, ब्लैक ग्रेन डील हुई थी जिसके तहत रशिया ने कहा था कि जो ग्रेन्स, अ, Ukraine से यूरोप की तरफ जाएंगे उन्हें वो नहीं रोकेंगे, लेकिन उन्होंने उस ग्रेन उसको तोड़ दिया, कहा कि नहीं हम हमले करेंगे और ऐसे शिप्स को भी नहीं जाने देंगे। तो यहाँ के शिप्स उन्होंने सोचा क्यों ना अंदर ही अंदर Ukraine के थ्रू ये रोमानिया होते हुए यहाँ पर डोनेबी रिवर के सहारे सुलीना चैनल है यहाँ पर, उसके थ्रू ये अंदर ही अंदर यूरोप पहुंच जाए, तो उसके लिए रोमानिया न्यूज़ में आ गया था। तो Ukraine की बाउंड्री लगती है किससे किससे? मॉल्डोवा से, रोमानिया से, रशिया से, और यहाँ पर है ब्लैक सी। ये जो हिस्सा है ये क्रीमिया है, इसके ऊपर पहले ही रशिया कब्जा कर चुका है 2014 में, यह है सी ऑफ अजोव। तो ये हमने समझा। अब यहाँ रशिया की बाउंड्री जॉर्जिया से लग रही है। जॉर्जिया के नीचे हमने पढ़ा था आर्मेनिया और अजरबैजान है, जहाँ हमने लाचन कॉरिडोर और जो कॉन्फ्लिक्ट जोन है नगार्नो काराबाख का, उसके बारे में पढ़ा था। तो हमने Ukraine के आसपास देख लिया कौन कौन सी कंट्री बाउंड्री लगा रही है, Belarus, Poland, Slovakia, Hungary, Romania, Moldova and Russia. ठीक है, अब यहाँ से हमें पता लग गया कि चलो भाई बाल्टिक कर लिया, स्कैंडिनेवियन कंट्री, Ukraine के आसपास की कंट्री कर ली, अब इसको भूल जाओ। ठीक है, अब आ जाओ सबसे पहले कैसे एंटर करोगे आप यूरोप में, अगर आपको एंटर करना है तो यूरोप में एंटर करने के लिए आपको कैनरी आइलैंड को पार करके पहले इस आइलैंड पे पहुंचना पड़ेगा जिसे हम कहते हैं आइबेरियन पेनिनसुला। आइबेरियन पेनिनसुला, इसके अंदर दो कंट्रीज आती हैं, स्पेन एंड पोर्टुगल। यहाँ पर एक है स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर, ठीक है, यहाँ पर है जिब्राल्टर आइलैंड जिसके ऊपर यूके का कब्जा है। इससे आप एंटर करते हो मेडिटेरेनियन सी में। लेकिन मेडिटेरेनियन सी में एंटर करने से पहले हम ऊपर ऊपर देखते हैं पहले कि भाई स्पेन आगे, स्पेन के ऊपर आता है France, then you have Belgium, Germany, ऊपर नीदरलैंड्स, डेनमार्क। तो यहाँ से स्पेन, फ्रांस, जर्मनी, पोलैंड और ऊपर छोटा सा डेनमार्क है, यहाँ आपका नीदरलैंड है, बेल्जियम है। इस तरह आप इसको याद कर सकते हो। बीच की कंट्रीज आज check Republic, Slovakia, Austria, Croatia, Slovenia. अब देखो ये जो रीजन की कंट्रीज हैं ये कहलाएंगी कौन सी? These are your Balkans, sorry these are your Balkans, ये बाल्कन कंट्रीज कहलाएंगी ग्रीस के ऊपर तक, यानी आपकी Croatia, Slovenia, Serbia, Bosnia Herzegovina, Montenegro, Albania, these are your Balkan countries. ये पहले यूगोस्लाविया सारी की सारी कंट्री हुआ करती। नीचे आता है ग्रीस, माफ कीजिए थोड़ी सी गड़बड़ हो रही है, यहाँ आता है ग्रीस, ग्रीस के ऊपर इज योर बाल्कन, और बाल्कन के बाद यहाँ आपका इटली आता है। ठीक है, इटली में Montenegro, Sardinia, Sicily, Vatican, San Marino अलग देश है यहाँ पर ऊपर सा छोटा सा, कॉर्सिका ये फ्रांस का पार्ट है, then there is Balearic Islands. तो ये आपकी हो गई countries which are a part of Europe. आपको याद होगा हमने ऑलरेडी डिस्कस किया था जो अफ्रीकन कंट्रीज जिनकी जो बाउंड्रीज लगती हैं towards Mediterranean, these are European countries जिनकी बाउंड्री लगती है टुवर्ड्स मेडिटेरेनियन सी। तो मेडिटेरेनियन सी के आसपास कौन कौन सी अफ्रीकन, कौन कौन सी यूरोपियन कंट्रीज हैं, ये आपको पता होना ही चाहिए। अब एक बार देख लेते हैं कि भाई जो मैं अगर आपको पूछूं कि भाई मेडिटेरेनियन सी के आसपास कौन सी कंट्री लग रही है, कौन कौन सी कंट्रीज़ की बाउंड्री शेयर कर रही है, वो हमें पता है। तो पहले यहाँ आते हैं कि भाई अभी विवाद कहाँ है Ukraine का। Ukraine का विवाद is above the Black Sea, ठीक है। ये है क्रीमिया। क्रीमिया से आप ब्लैक सी में एंटर करोगे। ब्लैक सी से अगर आपको मान लो अटलांटिक में घुसना है, अटलांटिक ओशन में, तो आप कैसे पकड़ोगे? Ukraine की लड़ाई हो रही है, वहाँ से भाग रहे हो, Ukraine की लड़ाई से भागे, ठीक है, भाग के बहुत आग धुएं से निकले तो मुंह काला हो गया, ब्लैक सी में घुस गए। ब्लैक सी से जैसे निकले तो आपको मिला एक बॉस। बॉस ने कहा भाई जाना है तो हमें टैक्स देना पड़ेगा। That boss was your Bosphorus Strait. Bosphorus Strait में जब आप पहुंचे बॉस के पास, तो बॉस ने थोड़ा मारा पीटा भी आपको, तो आपको बहुत मार पड़ी और आपकी हालत मरे हुए सी हो गई। तो आप पहुंच गए कहाँ? You have reached Sea of Marmara. जब सी ऑफ मरमरा पहुंच गए, पर जिंदा तो बच गए, लेकिन दर्द बहुत हो रहा था, तो मरमरा से आप दर्द के थ्रू निकले, which is your strait of Dardanelles. दर्द इसको करते हुए यहाँ से आप निकले और पहुंच गए एगन सी में। Aegean Sea is between Turkey and Greece, और यहाँ विवाद की जड़ भी इन दोनों के बीच में यही रहती है। ग्रीस रोमन एम्पायर उससे जुड़ा हुआ था, तो यहाँ आप दर्द को झेलते हुए पहुंचे थे एगन सी। एगन सी से जैसे ही निकले, पहले आपने कहा नहीं भाई हमें यूरोप नहीं जाना, हमें एशिया भागना है जो पास में है। तो वहाँ आपको दिखी मिली है Creta, Sea of Creta. Creta में चढ़े और सीधा भागे आप स्वेज कनाल की तरफ। तो यहाँ सी ऑफ क्रेटा में आए, क्रेटा से होते हुए पहुंच गए आप यहाँ स्वेज कनाल और पहुंच गए आप रेड सी में, और वहां से निकल जाओगे, पहुंच जाओगे एशिया। लेकिन जब सी ऑफ क्रेटा में पहुंचे फिर कहा नहीं यार हमें जाना है, बहुत सारा माल कमाना है और हमें जाना है यूरोप की तरफ। तो आप पहुंचे पहले माल्टा की तरफ, जो यहाँ पर एक माल्टा छोटी सी कंट्री है। तो सी ऑफ क्रेटे में क्रेटा लेके आप उधर जाने की बजाय माल्टा की तरफ आए। माल्टा क्रॉस करके आप पहुंचे टायरेनियन सी। टायरेनियन सी को क्रॉस करते ही सरदानिया, यानी सर में दर्द होने वाला आइलैंड, वहाँ पहुंचे। वहाँ से पहुंचे बेलेरिक सी, जहाँ है बेलेरिक आइलैंड, और यहाँ से एल्बरोन सी पास करते हुए आपको मिला जिब्राल्टर। जिब्राल्टर को पार करके आप पहुंच जाओगे कहाँ? अटलांटिक ओशन में। तो अगर आपको Ukraine से निकल के भागना है अटलांटिक ओशन की तरफ, तो कैसे निकलोगे? पहले क्या मिलेगा? Boss, which is Bosphorus Strait. बहुत दर्द होगा, मरने लगोगे तो सी ऑफ मरमरा। फिर वहाँ दर्द हुआ था तो दर्दनेलिस, वहाँ से निकले, पहुंचे कहाँ? एगन सी में। भाई यहाँ कुछ गनमन मिल जाए। एगन सी से पहुंचे क्रेटा सी में, वहाँ से पहुंचे माल्टा, माल्टा से पहुंचे आप सीधा टायरियन सी में। टायरियन सी ऊपर लिंगुरियन सी है, लेकिन आप उधर जाने के बजाय सरडानिया गए, सरडानिया से बेलेरिक सी, अल्बोरोन सी, अल्बोरोन सी से बाहर सीधा योर जिब्राल्टर को पार करते हुए अटलांटिक ओशन में। तो these are your regions in the seas around Mediterranean, ये आपको पता होना ही होना चाहिए। अब यहाँ ये भी चीज़ है कि कौन सी कंट्रीज बॉर्डर करती हैं मेडिटेरेनियन सी को। तो क्या पोर्टुगाल बॉर्डर करती है मेडिटेरेनियन को? तो नहीं, Portugal does not border the Mediterranean Sea, क्योंकि ये बाहर की तरफ है। यहाँ है स्पेन, तो स्पेन, मोनाको, Italy, Slovenia, Croatia, Bosnia Herzegovina, Montenegro, Albania, Greece and Turkey. So ये आपकी वो कंट्रीज हैं जिनकी बाउंड्री शेयर होती है विद मेडिटेरेनियन सी मेजरली, जिसमें ऊपर एड्रियाटिक सी आ गया। अगर आप नॉर्मल सीज को भी जोड़ लो इस तरह से आप इसको कह सकते हो, इन सब की बाउंड्री आपकी लगती है मेडिटेरेनियन सी से, और खासतौर पे नाइल रिवर जो है वो आके आपके मेडिटेरेनियन सी में ही ड्रेन करती है। तो मैं अगर आपको शुरू से पूछूँ कौन कौन सी कंट्री है तो आप पोर्टुगल को छोड़ोगे, Spain, France, Italy, Slovenia, Croatia, Bosnia Herzegovina, Montenegro, Albania, Greece, Turkey, Syria, Lebanon, Israel, Egypt, Libya, Tunisia, Algeria, Morocco. Overall 21 countries हैं जो अपनी बाउंड्री शेयर करती हैं मेडिटेरेनियन सी के साथ। और इस रीजन को हम कहते हैं लेवांत, जो हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। तो ब्लैक सी के आसपास कौन सी कंट्री है ये भी आपको पता ही होगा। पर मैं अगर आपसे पूछूँ एड्रियाटिक सी के आसपास कौन सी कंट्रीज हैं, तो Italy, Slovenia, Croatia, Bosnia Herzegovina, Montenegro, Albania. These are your countries sub, sub surrounding. Tell Albania is your country surrounding Adriatic Sea. इसके बाद ये आयनियन सी है जो ग्रीस और इटली के बीच में आ जाएगा, ठीक है। So this is few things which you have to remember, बार बार देखेंगे तभी आपको याद रहे, पर इतना ही काफ़ी नहीं है, हमें और भी कुछ करना है। तो ब्लैक सी का देख लेते हैं। When you look at Black Sea, तो ब्लैक सी के आसपास यू हैव एक तरफ तो रशिया है, सबको पता है विवाद की जड़, दूसरा इज Ukraine जहां विवाद हो रखा है। हमें पता है Ukraine के ठीक नीचे मॉल्डोवा है, लेकिन उसकी बाउंड्री लगती नहीं, तो किसकी लगती है? जहां से सुलीना चैनल की बात आ रही है, यानी रोमानिया। रोमानिया के ठीक नीचे है बल्गेरिया। बल्गेरिया से जब आप पार करोगे तो पहुंचोगे टर्की, क्योंकि ग्रीस इधर नहीं है, ग्रीस एजियन सी के पास में है। तो टर्की पहुंचे और टर्की से आगे फिर आपका रशिया ही मिल जाएगा आपको। तो ये रशिया के बाद, रशिया से पहले एक कंट्री और बच जाएगी, जॉर्जिया, ठीक है। These are the countries surrounding your Black Sea. अब इसमें सी ऑफ अजॉव कहाँ पर है, कौन सी रिवर बहती है? नीप्रो। इंपॉर्टेंट जो पोर्ट्स हैं ओडेसा, बेंद्रियांग्स, याल्टा, ये सब आपको याद रहनी चाहिए क्योंकि ये रेलेवेंट है आपकी लोकेशन के लिए। तो आई होप आपको ब्लैक सी के आसपास कौन सी कंट्रीज हैं, मेडिटेरेनियन सी के आसपास कौन सी कंट्रीज हैं याद हो गई। अब ज़रा देख लेते हैं कैस्पियन सी के आसपास कौन सी कंट्रीज हैं। तो हमने कैस्पियन का क्या सीखा था? तारिक, टर्की, टर्की है बताइए? नहीं। तो क्या है T for? This is Turkmenistan. A for Azerbaijan, R for Russia, I for Iran, K for Kazakhstan. So these are Tariq countries. Aral Sea है यहाँ, Aral Sea is UK, Uzbekistan and कजाकिस्तान। रेड सी हम पहले डिस्कस कर चुके हैं कौन कौन सी कंट्रीज हैं। अब एक डेड सी बचा, डेड सी आता है किसके किसके बीच में? वेस्ट बैंक, जॉर्डन, इसराइल, ठीक है। ऊपर सी ऑफ गैलीली है, अभी तो उसको तीनों तरफ से, चारों तरफ से रशिया नहीं घेर रखा है, लेकिन वैसे ये सीरिया और, सॉरी, सीरिया और इसराइल के बीच में थी। अभी चारों तरफ से इसके ऊपर कब्जा इसराइल का ही है, क्योंकि ये जो इलाका है ये है Golan Heights, which was originally of Syria, लेकिन अभी किसके कब्जे में है? इसराइल के कब्जे में है। तो जो पूरा सी ऑफ गैलीली है इसके ऊपर कंट्रोल है इसराइल का, और इसराइल ने यहाँ बहुत एग्रीकल्चर भी किया, इसलिए गोलन हाइट्स उनके लिए बहुत रेलेवेंट है। ये लेवांट का रीजन है, सामने मेडिटेरेनियन सी है। तो जब आप लोकेशन की बात करें तो आपको ध्यान में रखना है यहाँ कौन सी कंट्रीज रेलेवेंट है, क्या है नहीं। अब एक कंट्री है माल्टा, ये न्यूज़ में इसलिए थी क्योंकि यहीं पर रिसेंटली एक शिप चोरी हुआ था, हाईजैक हो रहा था, जिसको इंडियन नेवी ने बचाया था, तो इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। पर यहाँ कुछ ना चीज़ें बड़ी न्यूज़ में थी, वो ज़रा देखते हैं। पहले एक है ऑर्कने आइलैंड, ये देख रहे हो, ये है यूएस यूके, बिल्कुल अलग सा, ये है इंग्लिश चैनल, ये यूके है। यहाँ जो ऊपर छोटा सा आइलैंड देख रहे हो, इट इज़ ऑर्कने आइलैंड. और ये भाई साहब क्या कह रहे हैं, ये कह रहे हैं आइलैंड वाले कि हमें भाई यूके से आज़ादी दे दो, हमें जाना है किसके पास, नॉर्वे के पास, लेकिन इनको देने को कोई तैयार तो होगा नहीं। तो ये ऑर्कने आइलैंड कहाँ पर है? It's part of Britain, British Islands, लेकिन they are trying to go towards Norway, क्योंकि थोड़ी और शांति और प्यार से उनको रखेंगे। माल्टा को इंडिया की नेवी ने सपोर्ट किया था, ठीक है। माल्टा, गोजो और कुइमोन और तीन है, पर माल्टा जो है वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अब मेडिटेरेनियन सी में पॉल्यूशन भी बहुत है, इसको रोकने के लिए एक रिसेंट कॉन्फ्रेंस हुई थी जो स्लोवेनिया में हुई थी। स्लोवेनिया कहाँ है मैप में, बहुत ईजी है पहचानना, tell me where it is. जब आप क्रोएशिया को पार करोगे तो आप पहुंचोगे स्लोवेनिया, जस्ट बिलो ऑस्ट्रिया। पहचानिए मैच में, मैप में कहाँ है। अब एन बी एट, ये भी न्यूज़ में था, नॉर्डिक बाल्टिक एट, ये आठ कंट्रीज़ के साथ भारत की एग्रीमेंट हुई थी कि भारत के साथ व्यापार बढ़ाना चाहता है। तो आप मुझे ही बताइए एन बी एट कौन सी कंट्रीज़ हैं, एन बी एट में कौन सी कंट्रीज़ हैं, क्या नाम है उन कंट्रीज़ का। एन बी एट मैंने मतलब आपको पता है तीन बाल्टिक कंट्री हैं, तो रेस्ट जो आपकी नॉर्डिक कंट्रीज़ हैं वो कौन कौन सी हैं, पहले बताइए एन बी एट में, नॉर्डिक बाल्टिक एट में कौन कौन सी कंट्रीज आएंगी। तो देखिए पहले तो हमारी तीन आ गई यहाँ पर, सिंपल, एस्टोनिया, लैटविया और लुधियानिया, ये आपकी तीन हो गई। इसके अलावा इसके अंदर आएंगी डेनमार्क, पेन थोड़ा चेंज कर देता हूँ ताकि आपको जब नोट्स में तो कंफ्यूजन ना हो। This is Denmark, Norway, Sweden, Finland, ठीक है, इस्टोनिया, लैटविया, लुधियानिया। तो एक बार फिर से लिख देते हैं इसको, ऐसे याद नहीं रहेगा। डेनमार्क आ गया, ठीक है, Estonia, Latvia, Lithuania, चार हो गए। अब चार बताइए कौन से हैं? नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड और एक कौन सा होगा? तो आइसलैंड। तो ये आठ कंट्रीज के साथ स्पेसिफिक इंडिया एग्रीमेंट कर रहा है N B eight Nordic Baltic cooperation. इसके साथ इंडिया का एक एग्रीमेंट हुआ था ताकि इंडिया फोकस करेगा ट्रस्ट एंड कोऑपरेशन के ऊपर, ठीक है। ये बात तो हो गई एन बी एट के बारे में। एन बी एट के अलावा एक और ग्रुप है जो एक्टिव था यहाँ, टेपा, जिसका भारत ने किया है। TEPA is trade and economic partnership, और कुछ कंट्रीज जो ईयू का पार्ट है उनके बाहर वाली कंट्रीज के साथ है। ये वो कंट्रीज हैं जो असल में यूरोपियन यूनियन का पार्ट नहीं है लेकिन शेंजन एरिया का पार्ट है। तो ये कंट्रीज हैं योर टेपा जिनके साथ भारत का हुआ है, which is your TEPA. TEPA हुआ है जिन कंट्रीज के साथ, उनका नाम है E F T A, European Free Trade Association. इसके अंदर चार देश आते हैं, which is E F T के अंदर स्विट्जरलैंड, यहाँ बीच में मिलेगा आपको स्विट्जरलैंड, लाइक्टेनस्टीन दो हो गए, नॉर्वे एंड आइसलैंड, नॉर्वे यहाँ, and there is one yours your Iceland जो आपको यहाँ मिलेगा। इन चारों के बीच में के साथ इनका एक है टी, इनके साथ इन्होंने टीईपी एग्रीमेंट साइन किया है, economic partnership agreement, trade and economic partnership agreement. ये वो चार कंट्रीज हैं, Norway, Liechtenstein, Switzerland and Iceland. ये चारों ईयू का पार्ट नहीं है, not part of EU, but they are part of Schengen area. यानी अगर आप शेंजन वीजा लोगे तो यूरोपियन यूनियन की सारी कंट्रीज में आप फ्री में घूम सकते हो, वैसे इनके देश में भी आप उसी वीजा पर ट्रैवल कर सकते हो। तो इसमें एक रीजन स्पेशल, ठीक है। तो ये आपको यहाँ से पता लग गया, चलो ये रेलेवेंस हो गई इस रीजन की, ठीक है। तो ये हमें यहाँ से पता लग गया। ऑर्कनी आइलैंड कहाँ पर है? Orkney Island is in UK, और वो यहाँ वहाँ से निकल के नॉर्वे का पार्ट बनने की बात कर रहे हैं। एक साइप्रस बिल्कुल आपका यहाँ पर है, इसका बहुत विवाद है इटली के, टर्की के साथ। तो इंडिया लगातार इनके साथ सपोर्ट और ट्रेड एग्रीमेंट भी कर रहा है, व्यापार की बातें भी कर रहा है। और ये कहाँ पर है? दिस इज इन मेडिटेरेनियन, ठीक है। तो ये यूरोप की आइलैंड की इंपॉर्टेंट कंट्रीज जो हमने देखी। अब जो विवादित भूमि है, विवादित, उसको भी देख लें। Ukraine में जो न्यूक्लियर पावर प्लांट्स हैं, चेरनोबिल, रिवनो, क्लेमेनिट्स्की, ज़ेपोजोर्निया, ये सारी न्यूज़ में लगातार है, इसलिए आपको बस के बारे में पता होना बहुत रेलेवेंट है, लगातार न्यूज़ में थे, नीड टू नो दिस। तो चलो ये भी हो गया। नाउ सुलीना चैनल की मैंने बात की, कहाँ से ये रहा सुलीना, यहीं से वो चैनल बनाया गया ताकि रिवर के सहारे ये बिल्कुल इनका सामान लेके ऊपर जाया जा सके। इट्स इन रोमानिया। यहाँ आसपास रेनी, गलाटी, बरेलिया, ये सब है, ठीक है।
अब ये आ गया रशिया। हमने देखा था कि यूरोप के हमने एक पार्ट को समझा क्योंकि वो उरल माउंटेन्स के साइड वाला, यहाँ पर एक बेलगोरोड का रीजन है जहाँ पर Ukraine ने बहुत फायरिंग करी थी। ये अगेन न्यूज़ में था Belgorod, it is part of Russia, लेकिन इसके ऊपर फायरिंग बहुत ज़्यादा Ukraine की साइड से हुई थी। Again it's an important part of the conflict zone, ठीक। तो अब आपको यहाँ से दिख रहा होगा कि भाई इनकी बाउंड्री लग रही है कजाकिस्तान से, मंगोलिया से, चाइना से, स्टान कंट्रीज है उनके साथ, आपकी नॉर्वे से क्या इनकी बाउंड्री लगेगी, स्वीडन से लगेगी, नॉर्वे से लगेगी या फिनलैंड से लगेगी? तो फिनलैंड से लगेगी, फिनलैंड से इनकी जंग भी हुई है। बाल्टिक कंट्रीज का इनकी बाउंड्री लगेगी। तो रशिया एक बहुत लार्ज विविड कंट्री है, इसकी बाउंड्रीज के बारे में हमें जानना चाहिए। तो ये रहा वो इलाका स्टारबरोक का, जो गयाना और वेनेजुएला के बीच में विवाद है, वो भी यहाँ पर इससे देख सकते हैं। और अब मैं अगर आपको इस ग्रुप पे दोबारा लेके आऊँ इस एरिया में, तो क्या आप कंट्रीज़ को आइडेंटिफाई कर सकते हैं? नहीं। ये कौन सी कंट्री है? पोर्टुगाल। ये कौन सी कंट्री है? स्पेन। क्या ये फ्रांस है? ठीक है। ये कौन सी कंट्री है? इटली। ठीक है। ये कौन सी कंट्री, क्या Ukraine है, मोल्डोवा है, कौन सी कौन सी कंट्री? एक रफ इमेज अगर आप बना लेंगे, ये तो यूके सबसे अच्छे है, और आइलैंड ऊपर है, हमें पता है। तो इस तरह से चीज़ें रिवाइज करनी आपके लिए कंपैरेटिवली आसान हो जाएंगी, एक ही मैप पे आप इसको लोकेट कर पाएंगे। अब जी इसराइल का ये है, तो यहाँ कौन सा है, ये कौन सा इलाका है, हमने भी डिस्कस किया था, which is this Sea of Galilee, what is this Dead Sea. तो कौन सी कंट्रीज के बीच में बाउंड्री शेयर कर रही है, ये कौन सा इलाका है मेडिटेरेनियन, ये कौन सी क्रॉसिंग है एरज, ये कौन सा है राफा। तो इस तरह से आप चीज़ों को याद कर सकते हैं, तो बेहतर तरीके से आप इसको अपने आंसर्स में यूज़ कर पाएंगे, अपने आंसर्स को आइडेंटिफाई करने में हेल्प होगी। मैं आपसे अगर ये पूछूं रफ इमेज, तो ये क्या है भाई, ये जापान है, ठीक है। ये क्या है, तो thirty eighth parallel between North Korea and South Korea. North Korea की बाउंड्री लगती है किससे किससे, चाइना से एंड रशिया से, ठीक है। तो यहाँ इंपॉर्टेंट जो कॉन्फ्लिक्ट जोन्स हैं वो कौन कौन से हैं, कहाँ पर विवाद हो रहा है, यानी East China Sea South China Sea का विवाद आप समझिए, वहाँ से आपको तो पता ही है, हमने ऑलरेडी डिस्कस किया डिटेल में। ये ईयू का मैप है कि भाई कौन कौन सी कंट्रीज ईयू का पार्ट है। तो यहाँ अगर आप देखो तो आपको मेडिटेरेनियन दिख रहा है, रेड सी दिख रहा है, सॉरी मेडिटेरेनियन दिख रहा है, ब्लैक सी दिख रहा है। तो उसके आसपास की जितनी कंट्रीज हैं उसको आपको याद करना पड़ेगा। That's a simple solution. And finally there are some countries in your Pacific, जिसको आपको थोड़ा पढ़ना पड़ेगा, भाई क्या पैसिफिक में कौन कौन सी कंट्रीज हैं, क्या विवाद है। फॉर एग्जाम्पल से मार्शल आइलैंड, इन्होंने सबके ऊपर केस ठोक दिया था कि भाई जिन भी देशों ने ब्लास्ट किए हैं न्यूक्लियर टेस्ट, उसकी वजह से हमें बहुत नुकसान हुआ, तो we want to take them to the court. हालांकि इनकी कुछ चली तो है नहीं, लेकिन इन्होंने कर ज़रूर दिया। तो ये बात हो गई एक बेसिक सी। लेकिन यहाँ कुछ एक दो देश हैं जो न्यूज़ में थे, थोड़ा सा उनके बारे में जान लीजिए। एक तो पहला है Cocos island. Cocos island India के बहुत करीब है, ठीक है। कोकोस आइलैंड न्यूज़ में क्यों था? क्योंकि असल में कोकोस आइलैंड किसकी एक्सटर्नल टेरिटरी है, तो यूएसए, ये सॉरी ऑस्ट्रेलिया की है। तो यहाँ पर इंडियन जो नेवी है गई थी, ये आपको इस रीजन के आसपास यहाँ पर कहीं कोकोस आइलैंड आप कह सकते हो यहाँ पर है, ठीक। दूसरा सोलोमन, Solomon Island was in news क्योंकि सोलोमन आइलैंड के साथ चाइना ने एक एग्रीमेंट किया कि वो वहाँ पर अपना और बेस बढ़ाने वाले हैं। Solomon Island is near Papua New Guinea. तो आप मुझे बताइए यहाँ पर पापुआ न्यू गिनी कहाँ पर है? Malaysia, Indonesia, where is Papua New Guinea? ये कौन सी कंट्री है? This is your Papua New Guinea. तो यहाँ पर आपका, यहाँ पर आपका ग्रुप है which is your sort of Solomon Islands, Vanuatu के ठीक ऊपर। और वनाताओ भी न्यूज़ में था रिसेंटली क्योंकि वहाँ पर भी चाइनीज़ प्रेजेंस बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। इसके अलावा Fiji, again Fiji is a very important country क्योंकि इंडिया के साथ इनके एग्रीमेंट बढ़ रहे हैं। फिजी में काफ़ी ज़्यादा इंडियन ओरिजिन के लोग भी हैं। ये आपके वनातु की जस्ट साइड में यहाँ पर फिजी है इधर, ठीक है, फिजी। फिर तिमोर लेस्ट जिसकी कैपिटल बिल्कुल Delhi है, इंडोनेशिया के ठीक नीचे यहाँ पर आपका आता है region which is your Timor Leste. तो वेस्ट तिमोर अभी भी जो है वो, अ, इंडोनेशिया का पार्ट है। East Timor is a specific country, Timor Leste से कहते हैं। इंडिया ने यहाँ पर अपनी एम्बेसी खोली है Delhi में रिसेंटली। तो Dili is the capital of East Timor, और Delhi तो हमें पता ही है, हमारी है Delhi. वनातु की भी बात है कि वनातु ने बोला है कि भाई क्लाइमेट चेंज की वजह से जो प्रभाव हो रहा है उसको रोकना चाहिए, तो वनातु भी इस रीजन में कंट्री है। तो बाकी ये बेसिक से जो इंपॉर्टेंट एरियाज हैं, हमने एक ब्रॉड जो आइडेंटिफिकेशन है वो कोशिश की कि भाई जो भी इंपॉर्टेंट एरियाज हैं, जो हमारी लोकेशंस इंपॉर्टेंट है, हम उसको मिस ना करें, वो सारी की सारी हम कवर कर लें। और हमने कोशिश की कि हर वो एरिया जो न्यूज़ में था रिसेंटली, से डोमिनिकन रिपब्लिक के साथ हमारा जेटको हुआ था, वो कौन सा आइलैंड है डोमिनिकन रिपब्लिक और, अ, हाइती वाला, उसे हम कहेंगे आइलैंड ऑफ हिस्पेनियोला। तो हिस्पेनियोला में सबसे पहले आपके पहुँचे थे कोलंबस, उन्हें लगा ये इंडिया है, नाम रख दिया इंडिया, वहाँ के लोग कहने लग गए इंडियंस। तो ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट सी रूट्स कहाँ है, बोल्गो रोड कहाँ पर है, आपका सुलिना चैनल कहाँ पर है, ये सारी लोकेशंस हमने आइडेंटिफाई की इस, इस, इस वीडियो में। अब एक चीज़ जो बच रही है ना वो भी देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट वाटर बॉडीज। तो ये लेक बाइकाल है, कहाँ पर क्या लोकेटेड है, ठीक है। अब सबसे पहले कैस्पियन सी के आसपास कौन सी कंट्रीज हैं, I hope you know what is the formula of countries surrounding Caspian Sea, ठीक है। बाइकाल कहाँ पर है मुझे बताओ। अगर नॉर्मली मैं आपको पूछूँ कहाँ पर है बाइकाल, तो रशिया में है या कहाँ पे लग रहा है, कहाँ पे दिख रहा है, कौन सी कंट्री है? Qinghai Lake is in obviously China, ठीक। डेड सी, लेक जेनेवा मुझे बताइए कहाँ पर है। Lake Geneva is located in which place? Lake Geneva is located in which place? यहाँ से आपको क्या लग रहा है, हमने डिस्कस किया है इस एरिया को कि भाई ये कौन कौन सी कंट्रीज हैं, कहाँ कहाँ पर लोकेटेड है। तो लेक जेनेवा क्या लगता है कहाँ पर होगा ये? हालांकि विस्कॉन्सिन में है ये, but let could you please tell me where is Lake Geneva? Geneva कहाँ पर लोकेटेड है? फ्रांस में, स्विट्जरलैंड में, कहाँ पर है ये? तो ये स्विट्जरलैंड में है लेक जेनेवा, ठीक है, बिल्कुल बीचों बीच। स्विट्जरलैंड किसका पार्ट था?
E F T A का, ठीक है, यूरोपियन फ्री ट्रेड एसोसिएशन, जिसके साथ इंडिया का टी ई पी ए हुआ है, लाइक लिechtenstein भी इसके साथ था। लेक चैड तो चैड में होगा, ठीक है। लेक विक्टोरिया आपको पता है, युगांडा और दो कंट्रीज की इनके साथ इनकी बाउंड्री लगती है, मुझे बताइए। ये हमने देख लिया Great Lakes of America, America या कनाडा हम कह सकते हैं। लेक टिटिकाका यहाँ पर है, फिर यहाँ लेक मारासियाबो यहाँ पर है। अब मेरा आपसे सवाल है, where is Tonle Sap and Lake Toba? Lake Tana भी बहुत इंपॉर्टेंट है, तो मुझे पता है लेक टाना कहाँ है, जहाँ से आपकी कौन सी लाइन निकलती है, हमने डिस्कस भी किया है। From Lake Tana where is it is located, on which your you can say Nile river originates from there. दो नाइल है, एक वाइट और एक यू कैन से ब्लू। तो कौन सी आपकी निकलती है लेक टाना से और कौन सी निकलती है लेक विक्टोरिया से, ठीक है, मुझे बताइए अपना आंसर। तब तक हम एक चीज़ और देख लेते हैं, लेक ईरी यहाँ पर भी है विच इज़ इन ऑस्ट्रेलिया, और Lake Erie is US and Canada which is E R E E, और Lake Eyre is in Australia. तो मेरा एक और सवाल था, वेयर इज लेक टोबा? तो लेक टोबा इज अराउंड, ये 100 किलोमीटर के आसपास है, इंडोनेशिया में है। न्यूज़ इसमें रहती थी कि भाई एक वॉल्केनो से कहा जाता है शायद वहीं से निकली थी ये, और बारिसन माउंटेन्स है वहाँ पर है। तो लेक टोबा कहाँ आ गया हमारा? ये रहा इंडोनेशिया में है। इंडोनेशिया में लगातार विस्फोट होते ही रहते हैं, कैल्डेरा लेक इसे कहते हैं, उस तरह की है ये। तो ये हमने देख लिया भाई, इंपॉर्टेंट जो आपके लेक है वो हमने कर लिए। अब एक लेक यहाँ पर हमने नहीं डिस्कस करी विच इज़ टोनले सैप। मेरा आपसे बेसिकली सवाल है कि अगर आप इस मैप को देख के बता सकते हो तो बताओ कौन सी जगह होगा ये। समुद्र के बस जस्ट पास है, यहाँ पर चाइना की नेवल बेस भी है रियाम, तो इट्स पार्ट ऑफ कंबोडिया, ठीक। तो we have done most of the जो लेक्स। लेक निकारागुआ ऑब्वियसली निकारागुआ में है, और एक लेक कौन बच रही है इसमें से, we have done Red Sea, तो आपको पता ही है। डेड सी कहाँ पर आपको पता ही है, ठीक है। लेक मारसा बियाओ कहाँ पर होगा ये बताइए। Lake Marsa Biao, where is Lake Marsa Biao? Hint, ऐसी जगह है जहां पर रिसेंटली काटसा हटा है, सो ऑब्वियसली वेनेजुएला। तो ये मेजर हमने वाटर बॉडीज इस तरह से देख ली जो है, और जो इंपॉर्टेंट लोकेशंस है कहाँ कहाँ पर है। सो आई होप ये सेशन आपके लिए फ्रूटफुल रहा। We have discussed at length. एक कंट्री जो मिस कर रहे थे उसको भी कर लेते हैं, विच इज़ योर म्यांमार। तो म्यांमार में ये कौन सा प्रोविंस है जहाँ जहाँ रोहिंग्याज रहते हैं, बताइए। ये इलाका कौन सा प्रोविंस है, इसे हम कहते हैं रखाइन प्रोविंस, ठीक है। ऊपर आप देखें तो शिन प्रोविंस इनका आता है। तो यहाँ इंपॉर्टेंट एथनिक ग्रुप्स हैं वो याद रखिए, बहुत सारा कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है। बामार, शान, कैरेन, रखाइन, काचिन, चिन, करेनी, मॉन, वा और कोकांग चाइनीज, ये मेजोरिटी कॉन्फ्लिक्ट एरियाज जो म्यांमार में है, ये आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। So this is our video on important locations. अगर आपको अच्छी लगे, आप चाहते हैं और भी सब्जेक्ट्स में ऐसी वीडियोस बनाएं तो प्लीज़ कमेंट और बताइए आपको क्या और हेल्प चाहिए। ये वीडियो आपके लिए देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Keep on watching PW I S only I S and have a nice day.